Good morning everyone. तो जैसा कि आप सभी लोग थंबनेल देख करके समझ गए होंगे कि आज का लेक्चर जो हम लोग को होने वाला है वो डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक का यहाँ पे देखेंगे। तो अगर यदि इससे पहले आप कहीं भी डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक का लेक्चर्स नहीं देखे हैं, मतलब ये चैप्टर्स को कभी नहीं पढ़े हैं, फिर भी आप इसको अच्छा तरीका से हैंडल कर सकते हैं और इससे जो हम लोग को पाँच नंबर का क्वेश्चन पूछता है वो हम लोग आसानी से यहाँ पे कवर कर सकते हैं, ठीक है। कभी चार नंबर, कभी पाँच नंबर, कभी छः नंबर तक भी पूछ देता है, ठीक है। तो इस तरह से तो आज जो हम लोग जनरली देखेंगे वो पाँच नंबर का ये चैप्टर्स होता है, तो पाँच नंबर हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे। और यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि कहाँ से हम लोग को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है, कहाँ से हम लोग को सब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है, और कौन कौन सा हम लोग को ऑब्जेक्टिव बन सकता है, कौन कौन सा हम लोग को सब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ पे बनेगा, वो सारा कुछ हम लोग आज के लेक्चर्स में यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो लेक्चर थोड़ा सा लंबा हो सकता है क्योंकि यहाँ पे हम लोग बेसिक से पूरा एडवांस तक बात करेंगे और यहाँ पे हम लोग वो भी चर्चा करेंगे कि कौन कौन सा क्वेश्चन इससे पूछेगा। जैसे कि आप लोग को पता होगा कि इससे पहले लेक्चर से पहले जो हम लोग थे तो एक क्वेश्चन वहाँ पे सेट कर दिया गया था टेस्ट सीरीज के जैसा, जो कि आपको टेलीग्राम में वहाँ पे अपलोड कर दिया गया था, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाने का जो वहाँ पे क्वेश्चन जो रहता है वो सारे क्वेश्चंस वहाँ पे अपलोड कर दिया गया था। तो आप वहाँ से देख लिए होंगे, उसका सॉल्यूशन भी ढूंढ रहे होंगे। तो आपको अलग से उसका सॉल्यूशन नहीं करवाया जाएगा, बल्कि वो सारे क्वेश्चंस का आंसर यही लेक्चर्स में सारा कुछ सबमिट हो जाएगा, ठीक है। तो जो वहाँ पे अलग से एक लेक्चर्स बना करके आप लोगों को समझाते हैं वो इसी में सारा कुछ बता देंगे कि कौन सा टॉपिक से कौन सा क्वेश्चन यहाँ पे बनता है और उसे क्वेश्चंस का जवाब आप कैसे लिखेंगे, ठीक है। तो इसी चलते आज थोड़ा सा हो सकता है लेक्चर्स लंबा हो जाए तो थोड़ा मैनेज कीजिएगा, हालांकि आपको समय का पता नहीं चलने देंगे, आपको अपने में इन्वॉल्व पूरा कर लेंगे, ठीक है। आपको पता नहीं चलेगा कि कितना ज़्यादा हम लोग को समय हो रहा है। बस आपसे रिक्वेस्ट इतना ही रहेगा कि आप थोड़ा सा पेशेंस के साथ बैठिए, हो सके तो आप थोड़ा सा एयरफोन इस सब का यूज कीजिए ताकि अगल बगल का जो इन्वायरमेंट होता है उससे आप बच सके, क्योंकि माहौल अभी कहीं डिस्टर्ब हो रहा होगा, कुछ भी हो सकता है। इसी चलते आपको थोड़ा सा शांति से इस वीडियो को देखना पड़ेगा ताकि आपको एक एक कंसेप्ट यहाँ पे समझ में आ सके, ठीक है। ऐसा कोई भी टॉपिक नहीं होगा जिस जो आप अच्छा तरीका से समझ नहीं पाएंगे। आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने में दिक्कत होता है, तुरंत आप सीख जाइएगा। क्या होता है ट्रांजिशन एलिमेंट, सब कुछ सीख जाइएगा। कोई किस कैसे पता चलेंगे कि वो ट्रांजिशन मेटल हम लोग को है कि नहीं है, ये सारे चीज़ समझ में आ जाएगा। फिर बहुत सारे यहाँ पे क्वेश्चन हम लोग को देखने वाले हैं, ठीक है। कैसे हम लोग यहाँ पे निकालेंगे, बहुत सारे चीज़ यहाँ पे क्वेश्चन बनेगा। तो धीरे धीरे हम लोग जैसे यहाँ पे बात करेंगे वो एक एक करके आपको यहाँ पे क्लियर होते जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले देखो यहाँ पे पढ़ने का तरीका, जैसे एक ऑब्जेक्टिव है तो ऑब्जेक्टिव डायरेक्टली क्वेश्चन हम लोग को पूछता है कुछ कंसेप्ट से। तो यहाँ पे जो पॉइंट लिखेंगे, पॉइंट को आप जरूर से जरूर यहाँ पे अच्छा से यहाँ पे पढ़ते जाइएगा। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं कि एक बोर्ड हम पहले से लिख करके आए हैं, जो कि यहाँ पे सब देख रहे हैं कि क्या है, ऑब्जेक्टिव टाइप से है, तो इसको आपको पढ़ना है क्योंकि यहाँ से डायरेक्टली आपका क्या होता है कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछते रहता है, ठीक है। तो इसी चलते यहाँ पे जितना भी अगर एक लाइन भी लिखा गया मतलब वो बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। वहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, यहाँ पे कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ नहीं बताया जा रहा है जो कि आपके बोर्ड एग्जाम का काम ना आवे, ठीक है। तो यहाँ पे जितना है सारा का सारा चीज़ आपको नॉलेज होना बहुत जरूरी है, हालांकि एक का कंसेप्ट यहाँ पे समझ में आ जाएगा, ठीक है। और लेक्चर के आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर अभी तक आप गूगल फॉर्म को नहीं भरे हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में एक लिंक दिया रहता है, वहाँ पे जाइए, वहाँ से आपका नाम, रोल नंबर, रोल कोड पूछा जाता है ताकि आप हमसे जुड़े हुए हैं तो आप भी इस यूट्यूब चैनल का एक मेंबर हैं। तो इससे पता चलना चाहिए लोगों को कि आप इस चैनल से पढ़े थे तो आपका रिजल्ट कितना बेहतर हुआ यहाँ पे, ठीक है। तो इसी वजह से वहाँ पे गूगल फॉर्म को भरवाया जा रहा है, तो आप जल्दी से जल्दी वहाँ पे जा करके उसको भर लीजिएगा, ठीक है। लगभग 50 से 55 स्टूडेंट यहाँ पे भर चुके हैं, तो आप भी वहाँ पे सबमिट कर लीजिएगा ताकि आपका भी रिजल्ट इस चैनल में शो किया जा सके। चलो, तो अब हम लोग बात करते हैं इसका कि डी और एफ ब्लॉक में हम लोग कैसे बात करेंगे। सबसे पहले हम लोग डी ब्लॉक का बात कर लेंगे, उसके बाद एफ ब्लॉक में जाएंगे कि एफ ब्लॉक से हम लोग को किस तरह का क्वेश्चन पूछता है। सबसे पहले देखो कि डी ब्लॉक में कि इसका पोजीशन आखिर होता क्या है। जैसे तुम लोग देखोगे पीरियोडिक टेबल में, तो पीरियोडिक टेबल का स्ट्रक्चर कुछ देखोगे तो इस तरह से तुम्हें दिखेगा, ठीक है। इधर एस ब्लॉक रहता है, फिर यहाँ से देखोगे तुम्हारा क्या रहता है, पी ब्लॉक, मतलब कि डी ब्लॉक रहता है, ठीक है। तो यहाँ से तुम्हारा क्या रहेगा, डी ब्लॉक। फिर यहाँ से देखोगे तो तुम्हारा क्या रहेगा, पी ब्लॉक रहेगा, क्या चीज रहेगा, पी ब्लॉक रहेगा। तो इसी तरह का तुम्हारा क्या रहता है, पीरियोडिक टेबल रहता है। और नीचे तुम्हारा क्या रहता है, एफ ब्लॉक का एलिमेंट यहाँ पे पड़े हुए रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो तीन कैटेगरी में, चार कैटेगरी में इसको बांटते हैं। इसको हम लोग बोलते हैं एस ब्लॉक, इसको बोलते हैं हम लोग पी ब्लॉक, ये जो बीच वाला रहता है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, डी ब्लॉक एलिमेंट बोलते हैं। और नीचे वाला जो एलिमेंट रहते हैं इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एफ ब्लॉक एलिमेंट बोलते हैं। तो इतना तो आपको भी नॉलेज होगा। तो आज जो हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं वो यहाँ जो एलिमेंट रहते हैं वो सिर्फ और सिर्फ वही एलिमेंट का हम लोग बात करने वाले हैं, ठीक है। तो ये इसमें देखेंगे कि कौन कौन सा एलिमेंट होता है और उसका क्या क्या यहाँ पे कैटेगरी जो होता है उसका क्या क्या यहाँ पे हम लोग को कैरेक्टरिस्टिक्स है, ये सारे चीज़ हम लोग इसके बारे में जानेंगे। यहाँ तक समझ में आ गया। चलो, तो यहाँ से एक क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जाता है कि आखिर डी ब्लॉक है वो डी ब्लॉक कहाँ प्रेजेंट है हम लोग को मतलब पूरा पीरियोडिक टेबल में। तो आपको याद रखना पड़ेगा कि पीरियोडिक टेबल के मिडिल पॉइंट में आपका क्या रहता है, प्रेजेंट रहता है। देख रहे हैं बीच में है, इधर भी एस, इधर भी तुम्हारा पी और नीचे तुम्हारा क्या है, एफ है। तो वो कहाँ है तुम्हारा, बीच में। तो बीच वाला में तुम्हारा क्या प्रेजेंट रहता है, डी ब्लॉक एलिमेंट। तो यहां से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ सकता है ऑब्जेक्टिव में। इसी चलते यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट जो लिखा गया है कि पोजीशन, कि डी ब्लॉक का पोजीशन है वो कहाँ रहता है पीरियोडिक टेबल में। तो आप बोलिएगा कि मिडिल पोर्शन में क्या रहता है पीरियोडिक टेबल के वहां पे प्रेजेंट रहता है। पी टी मतलब पीरियोडिक टेबल, ठीक है, इतना समझ आइएगा। चलो, तो एक क्वेश्चन तो यहां से बनने की चांसेस रहता है, कभी भी पूछ सकता है, ठीक है। चलो अब सेकंड में चलते हैं इसका ग्रुप का बात। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि पीरियोडिक टेबल पड़ता है तो उसमें हम लोग दो चीज बात करते हैं, एक तो पीरियड बात करते हैं और एक हम लोग ग्रुप बात करते हैं। ग्रुप कहने का मतलब क्या होता है, तो ग्रुप में देखता है कि इस तरह से लाइनिंग जितना रहता है तो वो सारे आपका क्या रहते हैं, ग्रुप होते हैं। तो आप देखेंगे कि यहाँ से यहाँ से देखेंगे वन ग्रुप, यहाँ पे सेकेंड, थर्ड, ऐसे ऐसे करते जाइएगा तो यहाँ से थर्टीन करते करते तो यहाँ पे कितना आ जाता है, एटीन। तो आपको तो इतना पता है क्योंकि आपको टेंथ क्लास से ही इसको नॉलेज दिया जाता है, नाइन्थ क्लास से ही। तो आप वहाँ पे जानते हैं कि इसका जो पीरियड होता है और ग्रुप होता है वो कितना कितना रहता है। तो आप जानते हैं कि पूरा पीरियोडिक टेबल का बात करते हैं तो उसमें ग्रुप कितना रहता है, 18 ग्रुप होता है, और पीरियड की बात करते हैं तो कितना होता है, 7 पीरियड होता है। तो ये तो पूरा पीरियोडिक टेबल की बात हो जाता है कि 18 गो ग्रुप होता है और 7 गो क्या होता है, पीरियड होता है, ठीक है।
अब बात आता है कि पूरा सात गो पीरियड और अठारह गो ग्रुप में से आपको बताना है कि डी ब्लॉक कितना कितना में प्रेजेंट रहता है, डी ब्लॉक का कितना पीरियड होता है और कौन कौन सा पीरियड होता है। और वहां पे फिर पूछता है कि आखिर डी ब्लॉक कौन कौन सा ग्रुप में वो लाई करता है। तो सबसे पहले देखो कि ये ग्रुप की बात करते हैं तो ग्रुप जो यहाँ पे प्रेजेंट होता है डी ब्लॉक, तो यहाँ से देखते हैं कि थर्ड वाला जो रहता है हम लोग को ग्रुप, तो थर्ड ग्रुप से लेकर के हम लोग यहाँ पे देखते हैं ट्वेल्थ ग्रुप तक, मतलब कहाँ से कहाँ तक रहता है। अगर ग्रुप की बात करते हैं तो ग्रुप हम लोग को कहाँ रहता है, तो थर्ड ग्रुप से लेकर के कहाँ तक, थर्ड ग्रुप से लेकर के हम लोग को ट्वेल्थ ग्रुप तक हम लोग को क्या रहता है वहां पे, सिर्फ और सिर्फ हम लोग को डी ब्लॉक एलिमेंट ही रहते हैं। और टोटल नंबर ऑफ अगर ग्रुप की बात करेंगे तो कितना हो जाता है हम लोग को, दस हो जाता है। कितना हो जाता है, दस। मतलब टोटल नंबर ऑफ ग्रुप अगर पूछेगा तो कितना बोलेंगे, दस ग्रुप होता है उसके पास। और अगर बोलेगा कि कहां से कहां तक वो लाई करता है तो आप बोलेंगे कि थर्ड ग्रुप से लेकर के कौन सा ग्रुप तक, ट्वेल्थ ग्रुप तक क्या रहता है, डी ब्लॉक एलिमेंट रहते हैं। दो क्वेश्चन यहाँ पे बनता है, एक तो पूछ सकता है आपका, सबसे पहले समझ गया कि उसका पोर्शन कहाँ रहता है, बीच में रहता है पीरियोडिक टेबल के। उसके बाद पूछेगा वहां पे कि डी ब्लॉक का ग्रुप होता है वो कहां से कहां तक उसका लाई करता है, तो आप बोल देंगे कहां से, थर्ड ग्रुप से लेकर के ट्वेल्थ ग्रुप तक आपका क्या रहता है, डी ब्लॉक एलिमेंट। अब वो एक क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि उसके पास टोटल नंबर ऑफ ग्रुप कितना होते हैं, तो टोटल नंबर ऑफ ग्रुप कितना होता है, दस होता है। आप जोड़ के देखिएगा, देखिए गिन के देखिए, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, कौन करके देखिए अपने हाथ में, तो वहां से पता चलेगा आपका कि बारह तक जैसे गिनिएगा तो वहां से क्या पता चलेगा, दस ग्रुप होते हैं टोटल। कितना होते हैं, दस ग्रुप। तो यहां से दो क्वेश्चन बन गया, मतलब अभी अगर डायरेक्टली यहाँ से क्वेश्चन सेट किया जाए तो तीन क्वेश्चन बन जाएगा। एक तो आपका डी ब्लॉक कहाँ लाई करता है पीरियोडिक टेबल में, तो मिडिल पोर्शन में। उसके बाद कि डी ब्लॉक एलिमेंट का ग्रुप होता है वो टोटल ग्रुप कितना होता है, दस गो ग्रुप होता है। कहां कहां से उसका ग्रुप स्टार्ट होता है, तो थ-, मतलब जो थ्री ग्रुप है, थर्ड ग्रुप से लेकर के ट्वेल्थ ग्रुप तक आपका क्या रहता है, डी ब्लॉक एलिमेंट वहां पे प्रेजेंट होते हैं। खत्म कहानी। अब आता है उसका पीरियड का, क्या बात आता है, पीरियड का। तो पीरियड देखोगे कि जैसे हम लोग यहाँ पे बात करते हैं डी का, क्या चीज बात करते हैं, डी का, तो डी में जैसे जाओगे तो डी में वहां पर लोग जनरली जो देखते हैं वो हम लोग को कहां से मिलता है, तो फोर्थ ग्रुप, मतलब कि फोर्थ पीरियड से। कहां से मिलता है, फोर्थ पीरियड से कहां तक मिलता है हम लोग को, सेवंथ पीरियड तक। किधर लिख दे, यहाँ पे ज्यादा हो जा रहा है गंदा क्या, चलो एक तो ग्रुप के बारे में हम लोग जान गए, अरे ये सब तो तुम लोग तो लिख लिया होगा, है कि नहीं, अब वीडियो तो तुम्हारे पास है ही, तुम लोग तो पीछे करके भी इस चीज को देख ही सकता है, मिटा देंगे तो कोई दिक्कत थोड़ी होगा। चलो यहाँ पे क्या है, ग्रुप, ग्रुप के बारे में तो समझ गए। अब हम लोग जो बात करने जा रहे हैं वो पीरियड के बात कर रहे हैं। तो पीरियोडिक टेबल में देखता है कि हम लोग देखते हैं इसके पास टोटल कितना रहता है, सात गो हम लोग को पीरियड रहता है। पीरियड करने का मतलब ये जो लाइनिंग रहता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, पीरियड बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे कि सात गो तो पीरियड होता है, लेकिन सात में से तुम्हें देखना है कि डी ब्लॉक कौन सा पीरियड से स्टार्ट होता है, टोटल नंबर ऑफ वहां पे पीरियड कहाँ रहता है। तो तुम देखोगे कि जो डी ब्लॉक जो स्टार्ट होता है वो कहां से होता है हम लोग को, तो फोर्थ पीरियड से। कहां से होता है, फोर्थ पीरियड से चलता है, तो वो कहां चल जाता है हम लोग को, सेवंथ पीरियड तक चल जाता है। अब टोटल गिन के देखिए, 4 5 6 7, कितना हो गया, चार गो पीरियड हो गया हम लोग को, कितना हो गया, चार गो पीरियड। तो अगर यहां से हम लोग बात करेंगे कि टोटल नंबर ऑफ पीरियड, क्या चीज कि अगर टोटल नंबर ऑफ पीरियड अगर बात करेंगे, जैसे हम लोग यहाँ पे दो चीज बात करते थे ग्रुप में कि टोटल नंबर ऑफ ग्रुप कितना होता था, 10 गो होता है। उसी तरह से इसमें जो हम लोग बात करते हैं कि डी ब्लॉक एलिमेंट का टोटल नंबर ऑफ पीरियड कितना होता है, तो आप कितना बोलेंगे, तो टोटल नंबर ऑफ पीरियड हम लोग को 4 होता है। कितना होता है, 4। अब यहाँ से क्वेश्चन आता था कि आखिर तुम जान गया कि वहां पे ब्लॉक मतलब कि क्या चाहिए ग्रुप के बारे में, तो वहां से क्वेश्चन पूछता है कि जो डी ब्लॉक एलिमेंट होता है वो कौन सा ग्रुप से स्टार्ट होता है, कहां तक रहता है। तो आप बोलेंगे कि वो स्टार्ट होता है कहां से, थर्ड ग्रुप से लेकर के ट्वेल्थ ग्रुप तक कहां रहता है आपका डी ब्लॉक एलिमेंट। उसी तरह से पीरियड का क्वेश्चन बनता है कि कौन सा पीरियड से लेकर के कौन पीरियड तक आपका डी ब्लॉक एलिमेंट होते हैं, तो आप क्या बोलेंगे कि फोर्थ पीरियड से लेकर के सेवंथ पीरियड तक आपका क्या रहता है, तो डी ब्लॉक एलिमेंट वहां पर प्रेजेंट रहते हैं। समझ में आ गया, टोटल नंबर ऑफ ग्रुप कितना होता है, टोटल नंबर ऑफ पीरियड कितना रहता है, समझ गए। कहां से कहां तक कौन सा कौन हम लोग को पीरियड में स्टार्ट होता है डी ब्लॉक, ये भी समझ गए। कौन सा ग्रुप से लेकर के कौन सा ग्रुप तक आपका लाई करता है डी ब्लॉक एलिमेंट, ये भी पता चल गया। तो यहां से दो दो क्वेश्चन बनेगा, चार क्वेश्चन, एक वहां से बनता है, पांच गो क्वेश्चन तक बनाने का तरीका यहां से निकल गया। और ये सब पूछते रहता है, समझ में आ गया। चलो इतना समझ में आ गया होगा। अब हम लोग इसके बाद आगे चलते हैं, धीरे धीरे हम लोग बात करेंगे, ठीक है। तो देखिए अभी तक कितना हम लोग को पॉइंट कर, चर्चा कर लिया। पोजीशन तो समझ गया कि वो मिडिल पोर्शन में रहता है, ग्रुप पता चल गया कि उसके पास टोटल नंबर ऑफ ग्रुप कितना रहता है, 10 ग्रुप होते हैं, और कहां से स्टार्ट होता है तो 3 से लेकर के ट्वेल्थ ग्रुप तक। अब यहाँ देखो पीरियड, पीरियड कितना रहता है हम लोग को उसके पास, तो फोर्थ पीरियड से स्टार्ट होता है तो कहां से तक जाता है, सेवंथ पीरियड तक। और अगर टोटल नंबर ऑफ पीरियड बात करेंगे तो कितना हो जाता है हम लोग को, 4 हो जाता है। बात समझ में आ गया। देखो इसी तरह से पॉइंट बनाओगे तो ज्यादा लैंग्वेज लिखने की जरूरत नहीं है, हम लोग को टू दी पॉइंट यहाँ पे बात करना है जिससे हम लोग को क्वेश्चन बने और पूरा कंसेप्ट समझ में आ जाए, ठीक है। पूरा चैप्टर का नॉलेज होगा और पूरा बेसिक से और अच्छा तरीका से तुम समझ पाओगे, ठीक है। चलो पूरा यूनिक लेवल से यहाँ पे पढ़ा रहे हैं, ठीक है, ऐसे जल्दी कोई पढ़ाता नहीं है। चलो अदर नेम, जैसे डी ब्लॉक एलिमेंट का हम लोग क्या कहते हैं, यहाँ पे एक और नाम से जाना जाता है उसको, डी ब्लॉक एलिमेंट को एक और नाम से जाना जाता है, वो क्या हम लोग को ट्रांजिशन एलिमेंट, क्या चीज बोलते हैं हम लोग, ट्रांजिशन एलिमेंट। तो यहाँ पे हम लोग वही चीज बात कर रहे हैं कि जो इसका नाम होता है वो नाम क्या होता है, अदर नेम, जैसे कि समझ गए उसको क्या बोलते हैं, डी ब्लॉक एलिमेंट बोलते हैं, और उसका दूसरा नाम जो बोलते हैं वो हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम लोग, ट्रांजिशन एलिमेंट। ये डायरेक्टली क्वेश्चन यहां से पूछे जाते हैं बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। तो इसको याद रखना है कि डी ब्लॉक एलिमेंट को हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट। चलो आगे चलो, अब बताएंगे तुम लोग को कि आखिर ट्रांजिशन एलिमेंट इसको क्यों बोलते हैं, समझ में आ गया। इसका रीजन चलेगा, इससे क्वेश्चन हम लोग दो तीन क्वेश्चन पूरा लगातार, मतलब एक न एक क्वेश्चन तुम्हारा ट्रांजिशन एलिमेंट से आता ही है। अगर 3 नंबर में क्वेश्चन पूछेगा तो थोड़ा डिफाइन करना पड़ेगा, एक नंबर में रहेगा तो उसको कॉन्फ़िगरेशन करके वहां पे हम लोग कैलकुलेट करते हैं कि आखिर वहां पता करते हैं कि वो ट्रांजिशन एलिमेंट है कि नहीं है, समझ में आ गया। तो इसके बारे में हम लोग धीरे धीरे बात करेंगे, लेकिन अभी जो जो हम याद करने बोल रहे हैं पहले इसको याद कर लो, ठीक है। माइंड में इसको सेट कर लो एक ही बार में। यहां तक समझ में आ गया था कि डी ब्लॉक एलिमेंट को अदर नाम से और क्या जानते हैं हम लोग, ट्रांजिशन एलिमेंट से जानते हैं। खत्म कहानी। चलो आगे चलो, टोटल एलिमेंट जो यहाँ पे डी ब्लॉक एलिमेंट में देखोगे कि टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट कितना प्रेजेंट होते हैं, तो डी ब्लॉक में टोटल एलिमेंट जो प्रेजेंट होते हैं वो कितना होते हैं हम लोग को 40 एलिमेंट यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। कितना होते हैं हम लोग को 40 एलिमेंट यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। किसमें? डी ब्लॉक एलिमेंट में टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट 40 होता है। खत्म कहानी, क्या इतना याद रख लोगे? अब देखो इसका जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करते हैं, मतलब डी का जब हम लोग कॉन्फ़िगरेशन करते हैं, जैसे एस के लिए तुम पढ़ा होगा तो एस ब्लॉक के लिए क्या देखा था कि वहां पे एन होता है और एस होता है और यहां से क्या हो जाता है तो 1 से लेकर के 2 तक होता था इस तरह से। तो ये क्या होता है, ये पीरियड के अनुसार बात करता है। अगर फर्स्ट, फर्स्ट पीरियड में चलोगे तो वहां से वैसे हो जाता है, अगर सेकंड में चलोगे यहाँ पे 2 हो जाएगा, थर्ड चलेगा तो यहाँ पे एन बराबर 3 हो जाता है, ये सब हो जाता है। चलो उसी तरह से अगर पी का बात करता था, किसका, पी ब्लॉक का, तो उसमें देखा था क्या चाहिए कि एन एस होता है और यहाँ पर भी 1 मतलब कि एन एस टू होता था, यहाँ पे कितना एन एस टू, और यहाँ पे क्या होता है एन पी, और यहाँ से 1 से लेकर के 6 तक होता है। जैसे कि यहाँ पे मान के चलो तुम्हारा ऑक्सीजन हो जाता है, तो ऑक्सीजन का कितना होता था, 8 होता था, तो यहाँ से देखता था इसका क्या होता था one S two, two S two और टू पी कितना होता था, यहाँ पे देखेगा 8 होता था, तो यहाँ पे क्या हो जाता है तुम्हारा 4 हो जाता है। खत्म करने। अब यहाँ पे देखो जो एन जो दिखाता है वो हम लोग दिखाता है वैलेंस सेल का, क्या चीज दिखाता है, वैलेंस सेल को। तो यहाँ पे क्या है 2, तो 2, तो यहाँ पे देखो जो एन रहता है वही एन यहाँ पर भी रहता है, जो यहाँ पे 2 है तो यहाँ पर भी क्या रहता है 2 रहता है। एस में तुम्हारा 2 तो 2 तो यहाँ पे है। अब पी में यहाँ पे वेरी करता है कि जितना उसका इलेक्ट्रॉन होगा, तो यहाँ पे देखो इसमें कितना घट रहा था 4, तो यहाँ पे 4 हो गया। किसी में अगर 5 रहेगा, जैसे अभी बात करेगा नाइट्रोजन में, तो नाइट्रोजन में यहाँ पे देखेगा तो टू पी यहाँ पे 3 हो जाएगा। अगर यहाँ पे देखेगा फ्लोरीन का, फ्लोरीन में हो जाता है टू पी यहाँ पे 5 हो जाएगा, इस तरह से। अगर यहाँ पे नियॉन की बात करेगा तो यहाँ पे टू पी सिक्स हो जाएगा, इस तरह से। तो तुम्हें समझ में आ गया। तो यहाँ पे जो इस तरह से बढ़ रहा है तो इसका जनरल कॉन्फ़िगरेशन जो होता है वो क्या होता है हम लोग को एन एस टू और एन पी वन से लेकर के 6, तो इसको बोलते हैं जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। जैसे इसमें देख रहा था एस वाला में, तो यहाँ पे देखोगे हाइड्रोजन का करेगा तो क्या होता है वन एस वन होता है। अगर उसी तरह से तुम सोडियम का देखोगे तो इसमें क्या देखेगा, सोडियम को करते जाओ। जैसे हाइड्रोजन के बाद अगर यहाँ पे देखोगे तो तुम्हारा क्या होगा लिथियम का, तो लिथियम का देखो क्या हो जाएगा टू एस वन हो जाएगा। लिथियम के बाद फिर नीचे चलोगे तो तुम्हारा क्या आ जाएगा सोडियम ही आ जाएगा, और सोडियम का क्या हो जाएगा थ्री एस वन हो जाएगा। फिर नीचे चलोगे पोटेशियम हो जाएगा, तो इसका चलोगे तो फोर एस वन। तो यहाँ पे देख रहा है ये सिर्फ हम लोग को क्या बताता है कि सेल नंबर, क्या बताता है सेल नंबर, कि total number of cell number जो क्या है वो चीज यहाँ पे बताता है। तो ये लास्ट वाले जो वैलेंस सेल होता है उसको बताता है। तो इसी चलते यहाँ पे एन लिख देते हैं कि एन वहां पे डिसाइड होगा, और यहाँ जो एस वाला जो भरता है वो उसमें क्या होता है 1 से लेकर के 2 तक वहां पे इलेक्ट्रॉन भरते हैं, ठीक है। हालांकि हम इतना उम्मीद लेकर के चलते हैं कि तुम्हें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करना आता होगा, ठीक है, और नहीं आता है तो अभी तुम लोग को सिखा भी देंगे, टेंशन मत लो कि कैसे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करते हैं, कैसे हम लोग भूलेंगे नहीं। 2 मिनट का सिर्फ काम रहता है, 2 मिनट में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पूरा पीरियोडिक टेबल का तुम याद कर लोगे, टेंशन मत लो। आगे चलो, यहाँ पे इसका जनरल कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, देखो एस का समझ गया था, पी का समझ गया था, उसी तरह से तुम्हारा क्या है डी का। तो डी में जो होता है वो क्या होता है हम लोग को एन माइनस वन, और यहां पे क्या होता है यहाँ पे डी होगा, यहाँ पे क्या होगा डी, और यहाँ से 1 से लेकर के 10 इलेक्ट्रॉन होता है, और यहाँ पे क्या हो जाता है एन एस वन से लेकर के 2 होता है। जनरली यहाँ पे एन एस टू ही देखा जाता है, लेकिन यहाँ पे जैसे एक्सेप्शनल वाला काम होता है, जैसे कॉपर हो गया, क्रोमियम हो गया, ये सब देखता है तो यहाँ पे 1 भी हो जाता है। इसी चलते यहाँ पे जनरली हम लोग क्या करते हैं 1 से लेकर के 2 तक लिखते हैं, और यहाँ पे जैसे डी वाला चलता है तो यहाँ से 1 से लेकर के 10 इलेक्ट्रॉन तक इसमें भरा जाता है, और यहाँ पे एक हम लोग को कम ही वाला यहाँ पे वैलेंस सेल को देखा जाता है। अगर यहाँ पे 5 वाला चलेगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 4, अगर यहाँ पे चलेगा तुम क्या चीज 4 करेगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 3 हो जाएगा। समझ में आ गया? तो इस तरह से यहाँ पे होता है। तो यहाँ पे सिर्फ तुमको इतना याद करना है कि जो जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है डी ब्लॉक एलिमेंट का, वो क्या होता है एन माइनस वन, डी के ऊपर क्या होता है 1 से 10 तक इलेक्ट्रॉन भरा जाता है, और एन एस वन से लेकर के 2 तक। तो क्या तुम्हें इतना याद रहेगा? चलो, तो ये भी हम लोग को डायरेक्टली पूछा जाता है। ये सब जितने भी पॉइंट है ये डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है, चाहे वो ऑब्जेक्टिव में हो, चाहे वो 1 नंबर का जो रहता है ना सब्जेक्टिव में कि very short answer type question, तो उसमें भी ये पूछा जा सकता है। डायरेक्टली पूछ देगा general electronic configuration of D block element, तो लिखो वहां पे, ठीक है। या तो फिर वहां पे दे देगा कि जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन फॉर किसका, तो डी ब्लॉक एलिमेंट, और चार को ऑप्शन दे देगा, तो टिक करना है, तो तुम्हें याद रहेगा तब तो, ठीक है। चलो इसको भी याद कर लेना। अब आगे देखो कि यहां पे तुम समझ गया था कि डी ब्लॉक एलिमेंट में टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट कितना होता है, 40 होता है। कितना होता है, 40। अब 40 में से ट्रांजिशन एलिमेंट को हम लोग उसका गुणधर्म भी बताएंगे कि आखिर कैसे पता करेंगे कि कौन सा एलिमेंट हम लोग को ट्रांजिशन एलिमेंट होता है, तो उसके बारे में इस पीपीटी के बाद फिर हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कि ट्रांजिशन एलिमेंट आखिर होता क्या है। तो फिलहाल सिर्फ इतना याद करो कि टोटल नंबर ऑफ जो एलिमेंट होता है पीरियोडिक टेबल में, मतलब डी ब्लॉक एलिमेंट का, वो कितना होता है, टोटल 40 होता है, जिसमें से ट्रांजिशन एलिमेंट को हम लोग को चूज करना पड़ता है। तो ट्रांजिशन एलिमेंट का संख्या कितना होता है, 36 होता है। कितना होता है, 36। यहाँ पे समझो कि जो टोटल एलिमेंट होता है, क्या चीज, टोटल एलिमेंट जो होता है डी ब्लॉक का, वो कितना होता है, 40, जिसमें से हम लोग ट्रांजिशन की बात करते हैं, किसका, कि ट्रांजिशन एलिमेंट कितना होता है, कितना होता है, 36। अब तुम बोल सकते हैं अरे 40 में 36 को ट्रांजिशन हो गया तो 4 को घट रहा है, आखिर 4 को क्या होगा, तो लोग ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं होते। अब कौन कौन सा एलिमेंट नहीं होता है तो उसका भी आगे चर्चा किया गया है, ठीक है। तो समझ में आ गया कि 40 में से 36 एलिमेंट ऐसे हैं जो ट्रांजिशन एलिमेंट होते हैं, लेकिन 4 एलिमेंट ऐसे होते हैं जिसको हम लोग वो सब क्या करता है, ट्रांजिशन एलिमेंट्स वो नहीं करता है, जिसको हम लोग बोलते हैं स्यूडो ट्रांजिशन एलिमेंट। क्या बोलते हैं, स्यूडो ट्रांजिशन एलिमेंट। अब उन लोग क्यों नहीं होता, इसका रीजन हम लोग आगे देखेंगे और उसी से क्वेश्चन हम लोग को बनते रहता है। क्या यहां तक समझ में आ गया? क्या इतना तुम याद करते चल जाओगे? Total number of D block element कितना होता है, 40, जिसमें से total number of transition element कितना होता है, तो 36 होता है, ठीक है। चलो तो ये पॉइंट तुम लोग समझ में आ गया कि 36 transition element are present in periodic table, कि टोटल पीरियड मतलब पूरा पीरियोडिक टेबल में अगर ट्रांजिशन एलिमेंट को बोलेगा तो वो कितना होता है, सिर्फ 36 होता है। अब आगे देखो, जिंक हो गया, सीडी हो गया, कैडमियम, फिर तुम्हारा एचजी हो गया, सीएन हो गया, are known as pseudo transition element. और इस सब का देखोगे तो ये सारे तुम्हारा जितना भी ये सब एलिमेंट देख रहे हैं, ये चारों का चारों, यहाँ पे देखोगे ये जो प्रेजेंट होता है वो कौन सा ग्रुप में होता है, मतलब कि ट्वेल्थ ग्रुप में यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। तो वहां पे जैसे चलोगे तो लाइन लाइन से तुम्हारा सारा कुछ मिलते जाएगा। तो यहाँ पे देखोगे जो चारों तुम्हारा जो एलिमेंट दिख रहा है, यही चार गो एलिमेंट तुम्हारा क्या होता है, ट्रांजिशन एलिमेंट शो नहीं करता है। तो जैसे अभी देखे थे टोटल डी ब्लॉक एलिमेंट कितना होता है, 40, 36 को तुम्हारा ट्रांजिशन एलिमेंट होता है, 4 को तुम्हारा नहीं होता है। तो 4 को नहीं होता तो कौन कौन सा होता है भैया, तो इसको दिमाग में बिठा लो कि यही चारों जो होते हैं इन लोग क्या होता है, ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं होते हैं। क्या यहां तक समझ में आ गया? चलो, तो इस ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं होता, इसी चलते इसको क्या बोलते हैं हम लोग, स्यूडो ट्रांजिशन एलिमेंट बोल देते हैं। तो इस मतलब नहीं, सिर्फ यहाँ पे याद रखना कि ये जो चारों एलिमेंट है इन लोग स्यूडो, मतलब कि डायरेक्टली बोलो कि ये जो चारों एलिमेंट होता है इन लोग ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं होते हैं। बात खत्म, समझ में आ गया? चलो आगे देखो, कॉपर हो गया, सिल्वर हो गया, गोल्ड हो गया, जैसे कि C U A G A U are coinage metal. तो इन लोग को क्या बोलते हैं हम लोग, कॉइनेज मेटल बोलते हैं, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा याद कर लेना, हालांकि इसका एक्सप्लेनेशन दे सकते थे लेकिन अभी उतना हम लोग को जरूरत नहीं है, ठीक है। तो डायरेक्टली इसको याद कर लो कि ये जो तीन को जो एलिमेंट है, ये तीनों एलिमेंट को हम लोग क्या बोलते हैं, कॉइनेज मेटल बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, कॉइनेज मेटल। क्या याद रहेगा? चलो अब यहाँ पे देखो निकेल है, प्लेटिनम है, अरे पीटी है, ठीक है। इन लोग जो चारों मतलब तीन को जो एलिमेंट होता है इसको हम लोग कैटालिस्ट के रूप में यूज करते हैं। तुम लोग देखा होगा कि जब भी हम लोग हाइड्रोजिनेशन ये सब करते थे, हेलो अल्किन हेलो अरीन में कहीं भी देख लो तो वहां पे क्या करते थे, जैसे ये फॉर्मूला में देख लो, हम लोग कोई भी मान के चलो इसमें सी एच फोर रहता था, इसको हैलोजिनेशन करता था, तो यहाँ पे करता था ना, ओहो देखो यहाँ पे तुम्हारा क्या है, यहाँ पे सी एच टू और सी एच टू ऐसे करके रहता था। तो इसको हम लोग पास करते थे कैसे, तो यहाँ पे देखता था तुम, यहाँ पे निकल को पास करता था और यहाँ पे क्या कर देता था, एच टू गैस पास करता था। डायरेक्टली क्या करता था, डबल बॉन्ड को तोड़ता था और दोनों तरफ हाइड्रोजन हाइड्रोजन दे देता था। तो ये जो कैटालिस्ट जो यहाँ पे यूज करते थे, ये भी हम लोग को क्या यूज करते थे, डी ब्लॉक एलिमेंट का। अब यहाँ पे देखो ये जो कैटालिस्ट जो हाइड्रोजिनेशन के लिए हम लोग जो यहाँ पे यूज करते थे उसको हम लोग क्या करते थे, हाइड्रोजिनेशन बोल रहे हैं, हैलोजिनेशन नहीं, हाइड्रोजिनेशन। तो यहाँ पे जब हम लोग यूज करते हैं कैटालिस्ट, यहाँ पे तुम तीन चीज का यूज करता है, निकेल का भी, पीडी का भी और क्या चीज का, पीटी का। तो ये तीनों को हम लोग यूज करते हैं इस कैटालिस्ट के रूप में। तो यहां से हम लोग को क्वेश्चन पूछ सकता है कि कौन सा एलिमेंट को हम लोग कैटालिस्ट के रूप में यहाँ पे यूज करते हैं, तो तुम बोल देना वहां पे क्या चाहिए कि निकेल हो गया, फिर पीडी हो गया, पीटी हो गया, इसको हम लोग क्या करते हैं, हाइड्रोजिनेशन के लिए हम लोग कैटालिस्ट के रूप में यूज करते हैं। क्या इतना पॉइंट याद रखेगा? चलो इतना लिख लो, फिर हम लोग बात करते हैं आगे के बारे में। अब देखो हम लोग जो यहाँ पे बनाए हैं एक चार्ट बनाया है पीरियोडिक टेबल का, ठीक है, जो कि डी ब्लॉक एलिमेंट का है, ताकि तुम्हें पता चल सके कि कहाँ से हम लोग को स्टार्ट है, कहाँ से खत्म हो रहा है और कौन सा एलिमेंट कहाँ पे है। सबसे पहले तो ये चीज़ ध्यान दो कि तुम लोग को सबसे पहले एक से लेकर के कम से कम तुमको 30 तक पीरियोडिक टेबल में जितने भी एलिमेंट है उसका नाम, उसका कौन सा मतलब कि उसका जो देखेगा ना एटॉमिक नंबर किसका कितना होता है, ये सारा चीज़ तुमको याद रखना है। कितना तक? कम से कम 30 तक। जिसका 30 तक नहीं याद है इसका मतलब डी ब्लॉक तुम अच्छा तरीके से कवर ही नहीं कर पाओगे। 20 तक तुम जनरली तो टेंथ क्लास तक याद ही किया हुआ रहता है। अभी तुमको क्या करना है तो स्कैंडियम से लेकर के जिंक तक तुम्हें हमेशा याद रखना ही पड़ेगा, तो रखना पड़ेगा। अगर तुम्हें याद नहीं है मतलब तुम भूल जाओ कि तुम्हारा नंबर आने वाला है डी ब्लॉक का, ठीक है, क्योंकि इसी से क्वेश्चन तुम्हारा बनेगा, ठीक है। तो पूरा देखो डी ब्लॉक का तो इतना सारा एलिमेंट है, सभी का याद नहीं करने बोल रहे हैं, सिर्फ कहां तक बोल रहे हैं, इक्कीस से लेकर के 30 तक तुम्हें याद होना चाहिए। कैसे? ऐसा डायरेक्टली तुमको पूछ दिया जाए कि मैंगनीज का एटॉमिक नंबर कितना है, तुम्हें याद होना चाहिए कि 25 होता है मतलब होता है। उसी तरह से अगर कॉपर का पूछ दिया जाए तो उसका याद होना चाहिए कि उसका 27 होता है मतलब होता है। समझ में आ गया? क्रोमियम का कितना होता है, 24 होता है तो होता है। स्कैंडियम का कितना होता है, 21 होता है। जिंक का कितना होता है, 30 होता है। तो ये जब तक तुम्हें याद नहीं रहेगा तब तक तुम उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी नहीं करने सकेगा। अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नहीं करने सक रहा है भैया तो इसका मतलब तुम ना ट्रांजिशन एलिमेंट बता पाएगा, ना उसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बता पाएगा, कुछ नहीं बता नहीं सकेगा। इसी वजह से अगर डी ब्लॉक पढ़ने आया है इसका मतलब तुम्हें 30 तक याद होना बहुत जरूरी है। उसके बाद 30 तक तुम तो याद कर लो, मतलब 10 गो एलिमेंट का नाम याद करना है, साथ ही साथ उसका एटॉमिक नंबर भी याद रखना है। खत्म कहानी। उसके बाद देखो, उसके बाद देखो कि ट्वेल्थ वाला जो ग्रुप में है उसमें देखो एगो कैडमियम का भी एग्जाम्पल याद रखना कि कैडमियम जो होता है उसका एटॉमिक नंबर 48 होता है। उसी तरह से Hg हो गया मरकरी, उसका भी एटॉमिक नंबर 80 होता है। उसके बाद इसको याद करो या नहीं करो ये जल्दी पूछता नहीं है, ठीक है, कि कॉपरनिशियम का क्या होता है एटॉमिक नंबर, ये सब नहीं ज्यादा हम लोग को ये तीनों को जरूरी पड़ जाता है। किसका किसका, जिंक का, कैडमियम का और तुम्हारा मरकरी का। यहां तक तीन को एक्स्ट्रा याद करोगे, मतलब दस गो तो तुम याद करेगा, ग्यारह बारह गो इतना याद कर लेगा, अरे दुबे नहीं ज्यादा हुआ। उसके बाद तुम किसका याद करेगा, एगो एजी हो गया, एगो क्या हो गया, एयू हो गया, इसका तुम याद कर लेगा, अरे याद कर लेगा ना, खत्म कहानी। तो इतना याद कर लेना, इसके अलावा तुम्हें एकदम नहीं याद करना है, किसी चीज का याद नहीं करना है। समझ में आ गया? इतना ही में से तुम्हें क्या हो जाएगा, काम बन जाएगा। और अगर थोड़ा सा अगर पूछ रहे हैं कि चांसेस रहता है, हालांकि इधर नहीं पूछता जल्दी, अगर इधर दे भी देंगे तो कोई तुम्हारा काम भी नहीं बनेगा। इसी चलते तुम कोशिश करो, क्योंकि जो भी काम बनता है वो हम लोग को तीस तक में ही काम समटा जाता है, उसको भी देना होता है तो बस यही चार को हम लोग को एक्स्ट्रा दे देता है। तो तुम कोशिश करो एक दो तीन चार गो, चार गो तुम याद कर लेना किसी हाल पे, कि जैसे सिल्वर का कितना होता है तो फोर्टी सेवन होता है, गोल्ड का कितना होता है सेवेंटी नाइन होता है, ये याद होना जरूरी है। फिर कैडमियम का कितना होता है फोर्टी एट होता है, एचजी का कितना होता है एटी होता है, बस इतना ही याद करना है। चार गो ये चारों को और दस गो भैया ये वाला जो है फोर्थ ग्रुप में। इसको याद करना बहुत कंपलसरी है, ठीक है, याद कर लेगा। चलो तो मैं यहाँ पे चार्ट क्यों बना करके दिखा रहा है, ताकि तुमको पता चले कि कौन सा एटम रहता है कितना होता है। यहाँ से देखो ई वाले हम यहाँ पे भरे नहीं, इसलिए नहीं भरे हो रहे, ये सब रेडियो एक्टिव एलिमेंट होता है, तो इसको बारे में हम लोग जल्दी पढ़ते भी नहीं, तो इसमें भरो या ना भरो कोई मतलब भी नहीं रहता, ठीक है। हालांकि इसमें भी तुम्हारा क्या है, एलिमेंट रखा गया है, ठीक है। चलो तो टोटल देखोगे, देखो 10 गो तुम्हारे पास क्या है, ग्रुप है। कैसे देखो, एक गो ग्रुप, दो गो, तीन गो, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस, दस गो ग्रुप हो गया। पीरियड गिनो, एक दो तीन चार, चार को पीरियड मिल गया। अब देखो ग्रुप जो स्टार्ट हुआ है, देखो यहाँ पे इस साइड जो लिखे हैं वो क्या है तुम्हारा पीरियड है, और इधर जो लिखे हैं वो क्या है तुम्हारा ग्रुप है। अब देखो यहाँ पे थर्ड ग्रुप से स्टार्ट है, फोर्थ ग्रुप, फिफ्थ ग्रुप से लेकर के कहां तक गया है, ट्वेल्थ ग्रुप तक गया है। तो तुम्हें ये तो क्वेश्चन पता चल गया कि थर्ड ग्रुप से स्टार्ट होता है डी ब्लॉक एलिमेंट और कहां तक जाता है, ट्वेल्थ ग्रुप तक जाता है। उसके बाद अगर पीरियड की बात करें कहां से स्टार्ट होता है, फोर्थ पीरियड से स्टार्ट होता है, कहां तक जाता है, सेवंथ पीरियड तक यहाँ पे चलता है, ठीक है, इतना याद रहेगा। चलो टोटल नंबर पीरियड एक दो तीन चार गो, और टोटल नंबर ऑफ ग्रुप गिन के देख लो दस गो होगा, खत्म कहानी। चलो अब तुम्हें एटॉमिक नंबर याद करना है, इसका नाम भी याद करना है, उसका सिंबल भी तुम्हें याद रखना पड़ेगा। जैसे 21 में क्या है, स्कैंडियम, समझ में आ गया, उसका एस सी से दिखाते हैं। फिर 22 में क्या होता है, टाइटेनियम, तो टाइटेनियम का क्या होता है हम लोग टी आई होता है, खत्म कहानी। और उसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, 22। 23 में कौन है, वैनेडियम है। 24 में कौन है, क्रोमियम है। 25 में कौन है, मैंगनीज है, मतलब मैग्नीशियम, हाँ मैंगनीज है। उसके बाद क्या है तुम्हारा, 26 चलेगा तुम्हारा क्या हो जाएगा, आयरन हो गया। 27 में क्या हो जाएगा, कोबाल्ट हो जाएगा। 28 में चलेगा तो तुम्हारा क्या हो जाएगा, निकल। 29 में कॉपर और 30 में क्या है तुम्हारा, जिंक है। खत्म कहानी। उसके बाद यहाँ पे याद कर लेना 47 में क्या है, एजी है, मतलब सिल्वर है। अगर 79 का बात करेगा तो वहां पे क्या है, एयू, जो कि क्या है, गोल्ड है। उसके बाद यहाँ पे देखो कैडमियम का कितना होता है, 48 होता है। फिर एचजी मरकरी का क्या होता है तुम्हारा, 80 होता है। बस इतना ही तुम्हें याद करना, उसके अलावा कुछ नहीं याद करना। खत्म। क्या इतना तुम कर लोगे फाइनल? चलो तो इतना हो गया तुम्हारा, ये था तुम्हारा पीरियोडिक टेबल, खत्म हो गया ना यहाँ तक। चलो अब इसके बारे में हम लोग आगे बात करते हैं। हाँ एक चीज और, एक चीज और, एक चीज और, यहाँ पे देख रहे हैं जितने भी एलिमेंट है सारे का सारे हम लोग क्या करता है, ट्रांजिशन एलिमेंट होता है। लेकिन जो चार गो होता है ना, बस यही ला, ये देख रहा है, ये ला जिंक हो गया, कैडमियम हो गया, एचजी हो गया और तुम्हारा सी एन हो गया। तो यही जो ट्वेल्थ ग्रुप में जो रहते हैं इन लोग ट्रांजिशन एलिमेंट शो नहीं करता है। क्यों नहीं करता है, बस पांच मिनट रुको, इसका जवाब हम लोग जानने वाले हैं, ठीक है। मतलब इतना जो एलेवेंथ ग्रुप तक जो, जो रहता है, मतलब थर्ड ग्रुप से लेकर के एलेवेंथ ग्रुप के बीच में जितने भी एलिमेंट होते हैं सारे के सारे ट्रांजिशन एलिमेंट शो करते हैं, लेकिन ट्वेल्थ ग्रुप वाला एलिमेंट हम लोग को ट्रांजिशन एलिमेंट शो नहीं करता। बात समझ में आ गया? चलो तो इतना खाली याद रखना। और कौन कौन सा एलिमेंट है तुम्हें याद रखना ये चारों को, ठीक है। यही चार गो जो है जो ट्रांजिशन एलिमेंट शो नहीं करता, बाकी जितने भी है सारे के सारे ट्रांजिशन एलिमेंट शो करते हैं। अब हम लोग के बार बार माइंड में आ रहा है अरे transition element, transition element, transition element आखिर है क्या ये चीज, चलो तो उसके बारे में जानते हैं। अब देखो हम लोग बात करते हैं ट्रांजिशन एलिमेंट आखिर होता क्या, हम लोग क्यों बार बार ट्रांजिशन ट्रांजिशन बोल रहे थे, ट्रांजिशन को समझना बहुत जरूरी हो जाता है, इससे क्वेश्चंस बनता है, ठीक है। सबसे पहले अभी ट्रांजिशन एलिमेंट को बता रहे हैं। चलो व्हाट इज ट्रांजिशन एलिमेंट, इसको एक क्वेश्चंस के तौर पर समझो तो इसका जवाब क्या होगा। अगर पूछ दिया क्वेश्चंस कि व्हाट इज ट्रांजिशन एलिमेंट या फिर डिफाइन ट्रांजिशन एलिमेंट, तो इसको इसी तरह से आंसर को आप लोग यहाँ पे लिखिएगा, ठीक है, क्योंकि ये डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है। चलो क्या लिखेंगे आंसर, तो the element which have incompletely filled d orbitals in their ground state और in any one of their oxidation state are known as transition element. तो वे सारे एलिमेंट जो हम लोग को क्या होता है इनकम्प्लीटली फिल्ड होता है किसमें, तो डी ऑर्बिटल में। किसमें, डी ऑर्बिटल। सबसे पहले तो ये जानो कि आखिर डी हम लोग ब्लॉक एलिमेंट पढ़ रहा है, क्या चीज पढ़ रहा है, डी ब्लॉक एलिमेंट, अरे पढ़ रहा है ना। तो डी ब्लॉक एलिमेंट आखिर किसको बोलते हैं, तो वैसा एलिमेंट जिसका कॉन्फ़िगरेशन करने पर उसका लास्ट इलेक्ट्रॉन जो फिल होगा वो किसमें हो जाएगा, तो डी ऑर्बिटल में जाएगा। किसमें जाएगा, डी ऑर्बिटल या फिर डी सबसेल जो बोलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग जान गए कि इसमें जो जाता है वो उसका जो इलेक्ट्रॉन जाएगा, लास्ट इलेक्ट्रॉन किसमें, जो लास्ट इलेक्ट्रॉन जो जाता है वो किसमें जाता है, तो डी ऑर्बिटल में जाता है। किसमें जाता है, डी ऑर्बिटल में, ठीक है। अगर सबसेल के अनुसार कॉन्फ़िगरेशन कर रहे हैं तो उसको बोलेगा लास्ट इलेक्ट्रॉन वहां पे जब तुम्हारा जाएगा इलेक्ट्रॉन तो किसमें जाएगा, डी सबसेल में या फिर डी ऑर्बिटल, ठीक है। तो यहाँ पे उसी को हम लोग एलिमेंट को क्या बोलते हैं हम लोग, आ, उसको डी ब्लॉक एलिमेंट। जैसे देख लो यहाँ पे स्कैंडियम ले लेते हैं, किसको ले लेते हैं, स्कैंडियम का इसका कितना होता है एटॉमिक नंबर 21। इसका कॉन्फ़िगरेशन करेगा तो क्या जानता है, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S one, मतलब फोर एस टू और क्या जानता है थ्री डी वन होता है। क्या हो जाता है, थ्री डी वन। तो अब यहाँ पे देखो स्कैंडियम जो होता है, अब यहाँ पे देखो लास्ट इलेक्ट्रॉन जो भरा वो कहाँ भरा, डी सबसेल में। किसमें भरा, डी सबसेल में। तो डी सबसेल में अगर कोई भी इलेक्ट्रॉन, लास्ट इलेक्ट्रॉन अगर भर रहा है कोई भी एलिमेंट का, तो वैसे एलिमेंट को हम लोग क्या बोलते हैं, डी ब्लॉक का एलिमेंट बोलते हैं। तो यहाँ तो पता चल गया कि कौन कौन डी ब्लॉक का एलिमेंट होता है, तुम तो याद कर लिया कि इक्कीस से लेकर के याद किया ना अभी, तो वो सारा चीज क्या है तुम्हारा डी ब्लॉक एलिमेंट। अभी चार्ट तो देखा तो वो सारे एलिमेंट क्या होते हैं, डी ब्लॉक एलिमेंट। तो अब यहाँ पे बोल रहा है कि ट्रांजिशन एलिमेंट आखिर होता क्या, तो ट्रांजिशन एलिमेंट वही एलिमेंट को बोलते हैं जिसका, जिसका जो वहां पे देखेगा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो उसका जो डी ऑर्बिटल जो होगा उसमें हम लोग को क्या हो, इनकम्प्लीटली फिल्ड हो। क्या हो हम लोग को, इनकम्प्लीटली फिल्ड। इसका मतलब टोटल फिल ना हो। सबसे पहले देखो कि जो डी ऑर्बिटल होता है, देखो मुझे ये नहीं पता है कि तुम कितना जानते हो, जैसे एलेवेंथ में हमसे पढ़ा हुआ रहता तो हम जानते हैं कि अच्छा तुम लोग को ये सारी चीज़ आता है, नहीं जानता है तुमको बेसिक से ही बताना पड़ेगा।
देखो डी जो ऑर्बिटल होता है, तुम जानता है कि इसमें ऑर्बिटल की जो संख्या होता है वो कितना होता है, पाँच होता है। अरे इतना तो आता होगा तुम्हें, है कि नहीं, कि डी जो ऑर्बिटल होता है या डी सबसेल, उसमें जो तुम्हारा ऑर्बिटल की संख्या होता है तो कितना होता है, पाँच होता है। पाँच को देख लिया। अब इसमें जो इलेक्ट्रॉन भरा जाता है तो भरा जाएगा तो यहाँ पे कितना भरा जाएगा, दस को भरा जाएगा। अरे कितना भरा जाएगा, दस को। तो यहाँ पे देखो कि अगर तुम्हारा हर एक ऑर्बिटल अगर फुलफिल्ड है तो वैसे एलिमेंट को हम लोग बोलते हैं, वो हम लोग को क्या है, ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है। लेकिन वही अगर हम लोग को कम से कम एक भी हम लोग को अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यहाँ पे भरा हुआ, मतलब कि रहा हम लोग को एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बचा हुआ रहा, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, ट्रांजिशन एलिमेंट। इसका मतलब फिर से इसको समझो, ट्रांजिशन एलिमेंट उसी को बोलेंगे जब उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेगा तो जो डी सबसेल में उसका लास्ट इलेक्ट्रॉन सब भरेगा, तो वहां देखना है सबसे पहले कि जो डी ऑर्बिटल है क्या पूरा फुलफिल्ड है कि इसमें इनकम्प्लीट है। अभी देख रहा है इनकम्प्लीट है, फुलफिल्ड कब होगा, जब पूरा इलेक्ट्रॉन भर जाए, तो इसका मतलब यहाँ दसों का दसों इलेक्ट्रॉन हो जाता है। लेकिन अभी क्या भरा हुआ है क्या, नहीं, अभी तो नौवे इलेक्ट्रॉन है, इसका मतलब ये अभी इनकम्प्लीट है। तो जितने भी हम लोग इनकम्प्लीट वहां पे रहेगा डी ऑर्बिटल, तो जो भी हम लोग को कॉन्फ़िगरेशन करेगा, कोई भी एलिमेंट का करेगा, अगर उसका डी ब्लॉक में मतलब डी ऑर्बिटल में तुम्हारा इनकम्प्लीट रहा तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट। तो अभी जैसे मान के चलो इसको भर देगा तो ये क्या करेगा, ट्रांजिशन एलिमेंट वो नहीं होता। और यही कारण होता है कि जो तुम्हारा ट्वेल्थ ग्रुप का जो एलिमेंट होते हैं, जो कि तुम्हारा क्या था, जिंक था, ये सब, इसका कितना होता है, थर्टी होता है। और थर्टी का इन, कला, आ, मतलब यहाँ पे करके देखो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, देखो यहाँ पे जिंक, जिंक में यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे कितना होता है, थर्टी। इसका कॉन्फ़िगरेशन करो तो हो जाएगा one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two और यहाँ पे थ्री डी कितना हो जाता है, टेन। तो यहाँ पे देख रहे हैं डी में कितना है, दस इलेक्ट्रॉन। डी में तुम्हें दस इलेक्ट्रॉन भरना है तो दस गो इलेक्ट्रॉन तो इसी तरह भरेगा, मतलब तुम्हारा जो डी वाला है पूरा फुलफिल्ड है। और यहाँ पे फुलफिल्ड हो जाएगा तो उसको हम लोग बोलेंगे कि वो ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है, ठीक है। अभी देखो ये ग्राउंड स्टेट में था। अगर ग्राउंड स्टेट और एक्साइटेशन स्टेट क्या होता है या फिर ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होता है, कि अगर ऑक्सीडेशन स्टेट मान के चलो अभी तुम्हारा है जिंक, ठीक है, अभी इसको अगर ऑक्सीडेशन स्टेट में लगेगा तो इसको क्या लिखेंगे, जेड एन टू प्लस लिखेगा। तो इस तरह से बोलेगा तो ये जो चार्ज ये सब जो आता है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ऑक्सीडेशन स्टेट, मतलब इलेक्ट्रॉन को खोना, उसी को हम लोग बोलते हैं ऑक्सीडेशन स्टेट ये सब, ठीक है। और ये जो होता है न्यूट्रल स्टेट में, इसको हम लोग बोलते हैं ग्राउंड स्टेट। क्या बोलते हैं इसको, ग्राउंड स्टेट बोलते हैं। क्या यहाँ पे दोनों फर्क समझ में आ गया, एक ग्राउंड स्टेट है, इसको एक्साइटेड स्टेट बोलते हैं या फिर ऑक्सीडेशन स्टेट बोलते हैं। यहाँ तक समझ में आ गया। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ऑक्सीडेशन स्टेट। क्या बोलेंगे इसको, ऑक्सीडेशन स्टेट बोलेंगे। क्या यहां तक समझ में आ गया।
ये दोनों समझ में आ गया ना कि जो चार्ज ये सब दिखाया हुआ रहता है ना कि इलेक्ट्रॉन को खोना ये सब या फिर इलेक्ट्रॉन को लेना ये सब, तो उसको क्या बोलते हैं, ऑक्सीडेशन स्टेट बोलते हैं, या तो फिर जो न्यूट्रल स्टेट में रहता है उसको क्या बोलते हैं, ग्राउंड स्टेट, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये जो स्कैंडियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किया तो यहाँ पे देखो डी वाला जो गया है उसमें कितना इलेक्ट्रॉन है, एक है। इसका मतलब जब यहाँ पे डी में तुम्हारा पांच गो ऑर्बिटल होता है, एक दो तीन चार पांच, तो इसमें जो एक ही इलेक्ट्रॉन भरेगा। अब एक इलेक्ट्रॉन बता अभी इनकम्प्लीट है कि नहीं है, इनकम्प्लीट है। अगर इनकम्प्लीट रहेगा तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, ट्रांजिशन एलिमेंट बोलेंगे। और अगर तुम्हारा पूरा फुलफिल हो जाएगा, अगर तुम्हारे मान के चलो एक इलेक्ट्रॉन है, चाहे दो इलेक्ट्रॉन है, चाहे तीन इलेक्ट्रॉन है, अगर तुम्हारा नौ तक इलेक्ट्रॉन अगर चलेगा तो ये सारे के सारे क्या होंगे, तुम्हारा ट्रांजिशन एलिमेंट होंगे। क्या होगा तुम्हारा, ट्रांजिशन एलिमेंट यहाँ पे कहलाएंगे। लेकिन वही अगर हम लोग को दस इलेक्ट्रॉन हो जाता है तो मतलब वो पूरा पूरी हम लोग को भर जाएगा, क्योंकि इसमें दसों इलेक्ट्रॉन रखेगा तभी तो उसका घर पूरा भरेगा। अगर नौ को बोलेगा तो यहाँ पे एक को खाली हो जाएगा, अगर आठ को बोलेगा तो ये दो को खाली रहेगा। तो इसमें देखो इनकम्प्लीट तो हो रहा है ना, तो जितने भी इनकम्प्लीट वाला जो ऑर्बिटल वाला होगा तुम्हारा एलिमेंट उसको बोलते हैं ट्रांजिशन एलिमेंट, और जो फुलफिल्ड हो जाता है डी ऑर्बिटल तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट वो नहीं होगा। रीजन समझ में आ गया? चलो तो उम्मीद करते हैं तुम्हें ट्रांजिशन एलिमेंट क्या होता है ये तुम्हें अच्छा तरीका से समझ में आ गया होगा। अभी तुम्हारे मन में बहुत सारा क्वेश्चंस अराइजेस हो रहे होंगे, क्योंकि बहुत टाइप के स्टूडेंट हमारे वीडियोस को देख रहे हैं, तो उन लोग के मन में एक चीज आ रहा होगा, सर हमें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने ही नहीं आता। कितना का सवाल था तुम्हारा भी था कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हमें करना ही नहीं आता है, तो हम यहाँ पे देखेंगे कैसे कि उसका डी में भर रहा है कि नहीं भर रहा है। हम तो इधर भुला जाते हैं कि थ्री एस के बाद क्या होगा, पता ही नहीं चलता फोर एस के बाद थ्री डी होगा कि नहीं होगा। ये सब तुम्हें भी प्रॉब्लम हो रहा है, टेंशन मत लो, तीन मिनट खाली मेरे टाइम दो, तीन मिनट में तुम पूरा एकदम उस्ताद बन जाएगा कि कोई भी एलिमेंट दे दो हमें, खाली एटॉमिक नंबर तुम्हें याद होना चाहिए, बाकी तुम बिंदास क्या करेगा उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख करके निकल जाएगा, ये मेरा गारंटी है, ठीक है। आज तुमको सिखा के ही भेजेंगे, टेंशन एकदम मत लो, ठीक है। चलो तो पहले हम लोग इसको समझ लेते हैं ना कि ट्रांजिशन एलिमेंट क्या होता है। तुम तो समझ ही गए अभी कि सर जो भी हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि डी ऑर्बिटल में इनकम्प्लीट हम लोग को फील्ड मतलब इनकम्प्लीट रहेगा तो उसको बोलेंगे ट्रांजिशन एलिमेंट, ठीक है। अगर पूरा फील्ड रहेगा तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, वो हम लोग का ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है। तो ट्रांजिशन एलिमेंट होने के लिए दो कंडीशन हो सकता है, या तो फिर वो ग्राउंड स्टेट में ही हम लोग को इनकम्प्लीट हो, या तो फिर उसको ऑक्सीडेशन स्टेट में लेकर के और उस समय तुम्हारा इनकम्प्लीट हो। समझ में आ रहा है ना? उस तरह से अगर बोलेगा तो वो क्या हो जाएगा, तुम्हारा ट्रांजिशन एलिमेंट होगा। तो यहाँ पे देखो उसी को यहाँ पे सिर्फ इंग्लिश में लिखा गया, the element which have incompletely filled d orbital, वैसा एलिमेंट जिसके पास क्या हो, इनकम्प्लीटली फिल्ड डी ऑर्बिटल हो, इन देयर ग्राउंड स्टेट, उसके ग्राउंड स्टेट में, या फिर और in any one of their oxidation state, या फिर उसका कोई भी ऑक्सीडेशन स्टेट में। अगर उसका ऑक्सीडेशन स्टेट में भी वहां पे देखोगे तो उसका डी ऑर्बिटल इनकम्प्लीटली हम लोग को मिलना चाहिए। तो वैसे एलिमेंट को हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट। तो उसी को हम लोग यहाँ पे लिख दिया कि state are known as transition element.
पक्का एकदम जो लोल बच्चा भी होगा वो भी अच्छा तरीका समझ गया होगा, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। तो हम मेरा अब मकसद हो गया कि यहाँ पे तुम लोग को इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन समझा ले, उसके बाद ही हम कोई बात समझाए यहाँ पे। क्यों? क्योंकि इसके बाद जो भी हम लोग को काम होगा वो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का ही खेल होगा। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मुझे पता है कि जो वीडियो देख रहा है 50% स्टूडेंट को इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने नहीं आता है, और अगर आता भी है तो लोग इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने बहुत ज़्यादा समय लगा देता है। गारंटी लेते हैं कि अगर कोई भी तुम्हारा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन रहेगा तुम एक मिनट से ज़्यादा एकदम नहीं लगाएगा, उससे कम भी तुम चाहेगा 10 सेकंड में लिख, लिख करके निकल जाएगा। अभी देखो प्रैक्टिस करवाते हैं तुम्हें, चलो इतना लिख लो पहले। देखो हम यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तुम लोग को समझाने वाले, सिखाने वाले हैं, ठीक है। थोड़ा सा दिमाग लगा कर यहाँ पे थोड़ा सा बैठे हुए रहना, क्योंकि इधर उधर भटकाओगे तो आज जिंदगी का सबसे लास्ट मौका है जहाँ तुम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को सीखने जा रहे हो। अगर इसको नहीं सीखेगा तुम्हारा पी ब्लॉक में भी दिक्कत होगा, डी ब्लॉक में भी, एफ ब्लॉक में भी, सभी चीज़ में तुम्हें क्या होगा, दिक्कत होगा, जिंदगी में आने वाला दिनों में भी दिक्कत होगा, ठीक है। तो आज तुम अंतिम बार यहाँ पे हम तुमको सिखाने जा रहे हैं, क्योंकि हमें तुम्हारा हालात समझ में आ गया है कि तुम्हारी क्या क्या प्रॉब्लम है। तो इसको थोड़ा सा समझो और लिखने का तरीका समझो। जिंदगी में तुम एलेवेंथ क्लास जरूर पढ़ा होगा और तुम्हें इतना तो जरूर पता होगा कि यहाँ पे जो फर्स्ट पीरियड होता है, सेकेंड पीरियड होता है, थर्ड होता है, फोर्थ होता है, फिफ्थ होता है, सिक्स होता है, सेवन्थ होता है। इसको सेल नंबर बोल दो या फिर इसको पीरियड नंबर बोल दो, जो बोलना है बोल दो, ठीक है। तो ये सेल नंबर है, क्या है तुम्हारा सेल नंबर। और तुम जानता है कि फर्स्ट सेल में सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा एस सब सेल मिलता है। कैसे मिलता है? एस सबसेल पाया जाता है। फर्स्ट में कितना मिलता है? सिर्फ और सिर्फ एस सबसेल। उसी तरह सेकंड में बात करते हैं तो इसमें एस पाया जाता है, पी पाया जाता है, डी इसमें नहीं पाया जाता है, इसमें पी भी नहीं पाया जाता है। ई तुमको याद रखना पड़ेगा और उम्मीद है तुम इलेवेंथ क्लास में थोड़ा सा भी पढ़ा होगा तो ये सब तुम्हें नॉलेज होगा। थर्ड सेल में कौन कौन सा सब सेल होता है, जानता है कि एस, पी और डी। देख रहे हैं धीरे धीरे बढ़ाते जा रहे हैं। अब फोर्थ में क्या हो जाएगा तो एस होता है, पी होता है, डी होता है और क्या होता है, एफ होता है। फिफ्थ में चलते हैं तो एस होता है, पी होता है, डी होता है, एफ होता है, जी भी तो होता है। अरे भैया उतना इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आज तक हुआ ही नहीं जिंदगी में, इसी चलते इसको एफ ही तक छोड़ देते हैं। फिर इधर सिक्स में चलेगा तो ये भी होता है एस पी डी एफ, इसको भी चलेगा तो एस पी डी एफ। समझ में आ गया यहाँ तक? मतलब कि कैसे कैसे इंक्रीज हो रहा है समझ में आ गया। अभी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जैसे 118 का एलिमेंट है और आने वाले दिन में अगर और वहां पे खोज होगा तो इसमें एफ के बाद जी भी जाएगा, तो यहाँ पे एफ के बाद यहाँ पे क्या आ जाता है, जी आ जाता है। लेकिन अभी उतना एलिमेंट है ही नहीं, एफ तक जाते जाते सारा इलेक्ट्रॉन हम लोग को खत्म हो जाता है, इसी चलते जी ये सब लिखने से कोई फायदा नहीं है। हाँ आने वाले दिन में लिखा जा सकता है, ठीक है। चलो तो इतना तुम्हें नॉलेज होगा कि ये क्या है, सेल है और ये क्या है तुम्हारा सब सेल। यहाँ पे लिख देते हैं तो बहुत लोग को ये भी कंफ्यूजन होगा, ये क्या है तुम्हारा सेल नंबर है और ये क्या है तुम्हारा सब सेल है। तुम्हें ये चीज बता रहे हैं कि फर्स्ट सेल में कौन सा सब सेल होता है, सेकंड में कौन कौन होता है, थर्ड में कौन कौन होता है, इतना तुम्हें आता होगा। अरे आता है ना। चलो अगर गलती से हम कभी पूछ दिए कि बताओ कि वन पी होगा क्या कभी, अरे वन पी कभी होगा क्या? अरे जिंदगी में कभी नहीं होगा, क्योंकि इसमें सिर्फ और सिर्फ एस होता है, और एस होता है भैया तो वन एस खाली होगा, वन पी कहनो नहीं होगा। अगर सेकेंड में चलेगा तो इसमें टू एस भी होगा और टू पी भी होगा और टू डी, अगर बात करेंगे तो डी कभी नहीं होता, उसमें कहाँ तक होता है, पी तक। अगर थर्ड सेल का बात करते हैं इसमें थ्री एस, फिर यहाँ पे थ्री पी, इसमें थ्री डी होता है, लेकिन अगर थ्री एफ का बात करेंगे तो जिंदगी में कभी नहीं होता। उसी तरह से अगर फोर का बात करते हैं फोर्थ सेल का, तो उसमें फोर एस होता है, फोर पी होता है, फोर डी होता है और तुम्हारा क्या होता है, फोर एफ होता है। इसमें अगर आगे बात करेगा जी तो जी नहीं होता है, लेकिन हालांकि अभी एफ तक है तो इतना ही, बाकी इधर जितना चलेगा फाइव तो सेम आएगा, सिक्स सेम आएगा, सेवन सेम आएगा। समझ में आ गया यहाँ तक? तो ये तीन चार गो यहाँ पे बात को याद रखना कि यहाँ पे एस सिर्फ होता है, पी डी ये सब कुछ नहीं होता। सेकंड में चलेगा तो एस और पी सिर्फ रहता है, उतना खत्म हो जाता है। मतलब यहाँ पे देख लो जितना नंबर यहाँ पे काउंट करते जाएगा उतना ही सबसेल पाया जाता है। सबसेल अभी तक तुम सिर्फ इतना ही जाना है कि एस होता है, पी होता है, डी होता है, एफ होता है, इतना ही जाना। अगर यहाँ पे देखो सेल नंबर, अगर फर्स्ट सेल की बात करेंगे तो अरे जे गो नंबर तुम बात करेगा ना, जो जो सेल में बात करेगा उतना ही नंबर में तुम्हारा सबसेल भी पाया जाता है। तो देखो यहाँ फर्स्ट सेल में बात करेगा तो एक एक गो सबसेल रहेगा, अगर सेकेंड सेल में बात करेगा तो दो गो सबसेल पाया जाएगा, कौन कौन, एस और पी। अगर थर्ड वाला में चलेगा तो तीन नंबर चल रहा है, मतलब उसमें तीन गो सबसेल पाया जाएगा, कौन कौन, एस पी और डी। चौथा वाला सेल में चलेगा तो उसमें चार गो सबसेल मिलेगा, कौन कौन, एस पी डी एफ। अब तो तुम्हें दिमाग में बैठ गया होगा कहना क्या चाह रहे हैं, चलो इतना तो याद होगा। चलो अब हम लोग चलते हैं धीरे धीरे मुद्दा पे, ठीक है। ये सब एकदम बोलो तो इलेवेंथ क्लास के बच्चा को पढ़ाने वाला चीज हम बता रहे हैं, ठीक है, लेकिन ये सब नहीं जानेगा तो भैया फिर वहां पे कंफ्यूज होते रहेगा। अब यहाँ पे देखो एक चीज और बताना है। सबसे पहले तो यहाँ तो समझ गया कि एक तो एस आ गया, एक तो पी आ गया, एक डी आ गया और एफ आ गया, ये तो सबसेल हो गया। अब यहाँ पे देखो कि इसमें से कितना इलेक्ट्रॉन होते हैं, क्या चीज, सबसे पहले तो इसका ऑर्बिटल बता लेते हैं। ये सब क्या है तुम्हारा सबसेल, ये क्या है तुम्हारा सबसेल, इसका ऑर्बिटल। तो देखो एस में एक ऑर्बिटल होता है, कितना होता है एस में एक ऑर्बिटल, ऑर्बिटल करने का मतलब डब्बा। पी में कितना होता है, इसमें तीन गो होता है, कितना होता है तीन गो, समझ में आ गया। अगर डी में बात करते हैं तो इसमें कितना होता है पांच गो। क्या करना जानता है, दो दो को बढ़ाते जाना, एक दो तीन चार पांच गो, पांच गो गया। एफ में बात करेंगे तो इसमें कितना होता है सात गो, फिर पांच गो है तो भैया दो बढ़ाएंगे ना, तो एक दो तीन चार पांच छह और क्या हो गया सात गो। मतलब यहाँ पे कितना होता है पांच गो हम लोग सबसे मतलब ऑर्बिटल होता है, यहाँ पे सात गो, यहाँ पे हम लोग को तीन गो होता है और यहाँ पे क्या होता है एक होता है। इतना समझ गया। अब देखो जो एक जो डब्बा होता है उसमें मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं, कितना मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन। अब बता एक घर है तो एक घर में कितना तुम इलेक्ट्रॉन भर सकता है, सिर्फ दो गो, कितना भर सकता है दो गो इलेक्ट्रॉन। तो इसी चलते हम लोग बोलते हैं कि जो एस वाला सबसेल में होता है वो मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो भरा जाता है वो कितना इलेक्ट्रॉन भरा जाता है दो। इधर लिख देते हैं कि ये इलेक्ट्रॉन है, तो हम बोलेगा क्या यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है। और ये सब जो है यहाँ पे क्या है ऑर्बिटल है, क्या चाहिए हम लोग को ऑर्बिटल है। और ये क्या है हम लोग को सेल है, मतलब कि सबसेल है, क्या है तुम्हारा सबसेल है।
समझ में आ गया कि एस सबसेल में के गो ऑर्बिटल होता है एक डब्बा, तो उसको एक ऑर्बिटल, पी में तीन गो डब्बा तो इसको तीन गो ऑर्बिटल बोलते हैं, डी में पांच गो डब्बा उसको डी मतलब पांच गो ऑर्बिटल बोलते हैं, एफ में सात गो डब्बा मतलब सात गो ऑर्बिटल होता है। अब देखो एक गो डब्बा में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन सिर्फ दो रखा जाता है, ठीक है, एक डब्बा में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन दो एक रखा जाता है, दो से ज्यादा नहीं। उसमें हाँ एक रख सकता है, उसमें खाली भी छोड़ देता है, लेकिन मैक्सिमम कितना भरेगा, दो गो। चलो यहाँ पे दो भरेगा, इसका मतलब एक एक गो डब्बा है भैया तो मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितना भरेगा, दो गो। अब इसमें देखो पी में तीन गो डब्बा था तो मैक्सिमम कितना भर सकता है, छह गो। अरे तीन गो डब्बा है तो एक में दो भराता है तो तीन गो कितना हो जाएगा, छह गो। तो इसी चलते यहाँ पे बोलते हैं कि पी वाला सबसेल में टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होता है, छह होता है। डी में के गो घर है, पांच गो, मतलब एक में दो गो तो पांच गो में के गो, दस गो। इसका मतलब डी वाला में कितना होता है, दस इलेक्ट्रॉन यहाँ पे हम लोग भरा जाता है। एफ में सात गो घर, मतलब सात दूनी कितना हो जाएगा, चौदह, तो इसमें कितना हो जाएगा हम लोग को, चौदह गो इलेक्ट्रॉन हम लोग को भरा जाएगा। तो अभी सिर्फ तुम्हें देखो कि क्या याद रखना है, एस वाला जब भी तुम कॉन्फ़िगरेशन करेगा उसमें कितना इलेक्ट्रॉन यहाँ पे भरेगा, दो, दो से कभी ज्यादा नहीं, कभी ऐसा मत भरना एस थ्री, ये जिंदगी में कभी होगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि अरे भैया एक एक तक घर भी होता है तो दो एक नहीं इलेक्ट्रॉन भरेगा, तीन को तो भरेगा नहीं। उसी तरह देखो पी, पी ऐसा भर सकता है, P one, P two, P three, P four, P five, P six, P seven, जैसे ही करने जाएगा गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि, क्योंकि उसके पास तीन एक तक घर भी है, तीन गो की जगह में वो बोले ना कि टोटल मतलब कि रख सकता है, उससे कम भी रख सकता है, लेकिन मैक्सिमम कितना रख सकता है तो वो छह गो। क्यों? क्योंकि एक में तो दो रखता है तो तीन गो तो एक रखेगा, छह गो तो छह नहीं इलेक्ट्रॉन रखेगा, तो सात गो तो उसके पास घर भी नहीं तो रखेगा कहाँ से। तो तुम्हें सिर्फ इतना रखना है कि अगर एस सबसे आया तो कितना इलेक्ट्रॉन उस रखता है, दो गो, पी वाला कितना रखता है, छह गो, डी वाला कितना रखता है, दस गो, एफ वाला कितना रखता है, चौदह गो। दिमाग में बैठा लिया। चलो इतना अगर समझ गए भैया तो अब आते हैं हम लोग बात में, ठीक है। क्या चीज हम लोग करते हैं, अब कॉन्फ़िगरेशन में करने आते हैं। क्या चीज करने जाते हैं, कॉन्फ़िगरेशन। अब यहाँ पे एक चीज और फोकस करो, फोकस ये करना है कि हम लोग गिनती गिनेंगे, वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे करके गिनेंगे। सबसे पहले तो ये देखो, आप इसको सबसेल के साथ भी लेकर के चलेंगे। सबसे पहले देखो कि फर्स्ट वाला सेल में बात करते हैं तो इसमें एक एक वो सबसेल होता है, इसका मतलब उसको वन एस लिखेंगे। अब आगे चलेगा उसमें खत्म हो गया तो दूसरा कहाँ सेल में चलेंगे, तो दूसरा काम चलेगा तो कौन आएगा, दूसरा कहाँ टू नंबर वाला आएगा, तो दूसरा सेल में चलेगा तो इसमें के गो सब सेल होता है, दो गो, कौन कौन, एस और पी। तो इसको लिखेंगे क्या चीज, टू एस और क्या लिखेंगे हम लोग, टू पी। अब देखो सेकंड वाला तो खत्म हो गया कि उसके दूसरे को सब सेल रहता है। अब दूसरा के बाद किसमें जाएंगे, तीसरा में। तीसरा में क्या रहता है हम लोग को, एस रहता है, इसमें पी भी रहता है, इसमें क्या रहता है, डी भी रहता है, और इसमें एफ रहता है क्या, नहीं, गलती मत करना, उसमें सिर्फ तीन एक रहता है। अरे जे नंबर उतने को तुम्हारा सबसेल होता है, तीसरा में चल रहा था एक दो गो तीन गो तो लिख तो लिया, चौथा डी कहाँ से आएगा, मतलब एफ कहाँ से आएगा, नहीं आएगा। अब चौथा में चलो, इसमें क्या आएगा, एस आएगा, पी आएगा, फिर डी भी आएगा और इसमें क्या आ जाएगा तुम्हारा, एफ भी आएगा, ठीक है। अब आगे तो नहीं लिखेगा। अब आगे चलो, फाइव में चलेगा तो इसमें भी एस आएगा, फिर इसमें चलेगा पी आएगा, फिर यहाँ पे डी आएगा, फिर यहाँ पे फाइव में एफ आएगा। इसी तरह से तुम जान रहा है कि लिखते जाएगा लिखते जाएगा लिखते जाएगा लिखते जाएगा लिखते जाएगा लिखते जाएगा। तो तुमको इतना तो समझ में आ गया कि कौन सा सेल में कितना सबसेल होता है और कौन कौन सा सबसेल होता है, इतना तुम्हें समझ में आ गया। अब देखो जो हम लोग इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करते हैं वो हम लोग एनर्जी के अनुसार करते हैं। किसमें करते हैं हम लोग? एनर्जी के अनुसार करते हैं। अब भैया एनर्जी के अनुसार ये सब अगर तुमको जानना है भैया तुमको एलेवेंथ पढ़ना पड़ेगा, तो सिंपल इतना जानो खाली तुम जिंदगी में तो इतना किया होगा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कि हम लोग तो कॉन्फ़िगरेशन करते हैं इस तरह से one S two S two P, फिर चलते हैं हम लोग थ्री एस, फिर चलते हैं थ्री पी, फिर थ्री डी होना चाहिए था लेकिन होता नहीं है। यहाँ पे क्या आ जाता है हम लोग को फोर एस आ जाता है, तब आता है थ्री डी, फिर चलते हैं हम लोग आगे करके इस सब। तो आखिर ये सब उल्टा पलटा आखिर हो कैसे जा रहा है? हम लोग को करना चाहिए था इसी तरह से बढ़ते जाते बढ़ते जाते और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन को हम लोग भरते जाते, लेकिन ऐसा नहीं होता क्योंकि यहाँ पे होता है क्या चाहिए, एनर्जी का बात होता है। तो एनर्जी सब उतना विस्तार में नहीं जाएंगे क्योंकि ये पता चलेगा हम लोग एलेवेंथ तक यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं, डी ब्लॉक का हम लोग कर ही नहीं रहे, इस चलते उतना तक नहीं घुसेंगे, डायरेक्टली हम चलते हैं यहाँ पे क्या चाहिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आखिर करेंगे करेंगे कैसे। तो तुम्हें भी मन में ऐसा कंफ्यूजन होते रहता था कि सर हम लोग यादें नहीं कर पाते कि किसके बाद कौन वाला होगा। अरे यही नहीं दिक्कत होता था क्योंकि हम लोग तो इतना जानते हैं कि जब मान के चलो तुम्हारा दस के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करना तो तुम जाता है तो वन एस में तुम क्या लगता है दो गो, क्योंकि एस वाला दो रखता है, फिर चलता है टू एस में तो यहाँ पर भी दो रख देता है, अभी कितना इलेक्ट्रॉन हो गया चार गो, फिर पी वाला में चलता है तो इसमें कितना रख देता है छह गो, तो छह दो आठ और दो दस इतना चल गया। तो इस तरह भरने तो जानता है लेकिन होता क्या है इसी तरह से लगातार रहता तब ना सर, तब तो हम लोग भर लेते हैं। लेकिन होता क्या है यहाँ से फिर उल्टा पलटा होने लगता है, तो उल्टा पलटा कभी होता है कि फोर के जगह में फिर थ्री आने लगता है, फिर चलते करीब सिक्स जा रहे हैं फिर पता चलता है थ्री आ गया, कभी फोर आ गया, तो ये अगर उल्टा पलटा हो जाता है तो यही हम लोग को याद नहीं हो पाता है, तो यही गड़बड़ हो जाता है, ठीक है। तो उसके लिए बहुत सारा मास्टर लोग ऐसे बता देता है कि यहाँ पे वन एस लिखो, यहाँ से टू एस और यहाँ पे टू पी लिखो, फिर यहाँ से थ्री एस थ्री पी और यहाँ पे थ्री डी लिखो, फिर यहाँ से फोर, ऐसे करके ये वाला जो क्रॉस क्रॉस वाला तुम लोग देखा होगा, अरे देखा है ना, तो इसको भी तुम लोग मत याद करो, ये भी बहुत कंफ्यूज करेगा तुम लोग। इतना टाइम हम लोग के पास कहाँ है, अरे इतना तुम्हारे पास टाइम है क्या? नहीं है। तो नहीं है भैया, तो अब इसको भी हम लोग शॉर्टकट तरीका में यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सीखेंगे कि कैसे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हम लोग इस सब भी किए बिना आराम से, जैसे इस तरह से लिख रहा था गिनती जैसा, इसी तरह से सेम लिखना है, कोई दिमाग नहीं लगाना है और बहुत अच्छा तरीके से तुम लिख पाएगा। देखो अब आराम से हम लोग कैसे करेंगे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, गिनती आता है तुम्हें, सब कुछ आता है, कौन सा सेल होता है, सब सेल होता है, ये सब समझ गया। चलो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग को क्या करना है, दो गो जिंदगी में याद कर लेना है। क्या चीज कर लेना है यहाँ पे, जिंदगी में दो चीज यहाँ पे याद कर लेना है। क्या क्या, इसको जिंदगी में कभी मत भूलना कि अगर फोर एस कहीं पे दिखा तो साथ ही साथ तुम्हारा थ्री डी भी आएगा। क्या याद करना, अरे क्या बोलती है सर? बोल दिए कि कहीं भी तुम्हारा फोर एस दिखेगा तो साथे साथे किसको पकड़ के लेगेगा, थ्री डी, ठीक है। मान के चलो इन लोग क्या है, हस्बैंड एंड वाइफ है, ठीक है, तो ये जहां जाएगा वो भी साथे जाएगी उसका, ठीक है ना। तो इस तरह से यहाँ पे समझो। उसके बाद तुम्हारा क्या जाता है, अगर एगो फोर एस आता है तो वो ले, मतलब सिक्स एस, तो वो क्या आता है, एगो फोर एफ को ले करके चलता है, मतलब इन लोग क्या है, बहुत एक दूसरे से क्लोज होता है, तो ये जहां जाता है साथे इसको भी लेकर के आता है, ठीक है। इस तरह समझना, ठीक है ना, कि अगर सिक्स एस कहीं भी दिखा मतलब साथ कौन आएगा तुम्हारा, फोर एफ भी आएगा। अगर तुम्हारा फोर एस है तो तुम्हारा कौन आएगा, तुम्हारा थ्री डी भी साथ आएगा। क्या दो चीज तुम जिंदगी में याद रख सकते हैं ना, खाली इतना ही तुम्हें याद करना है, कॉन्फ़िगरेशन तुम चुटकी में लिख करके निकल जाएगा। बस अभी देखो ना, दो मिनट का खेल है, हम दो मिनट तो लगाएंगे अभी तुमको सिखाने के लिए। तुम बोलेगा दस सेकंड में इसको बना सकते हैं, अरे पाँच ही सेकंड में बना सकते हैं। देखो अब कैसे सो, ये दोनों याद रखना, ये दो को डब्बा तुम भूलना नहीं कि जब भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने के लिए बैठो ये चीज तुम्हें दिमाग में बैठाना होगा कि यहाँ पे फोर एस आएगा तो साथ ही थ्री डी आएगा, अगर सिक्स एस आएगा तो साथ ही कौन आएगा, फोर एस। अब चलो यहाँ पे हम गिनती सिखाते हैं तुम लोग बहुत आराम से। इतना तो जानता है कि अरे वन एस तो आता है, उसके बाद जानता है इसके बाद टू पी होगा, मतलब टू एस होगा, क्या आएगा टू एस, फर्स्ट वाला खत्म हो जाएगा ना, तो उसके बाद टू एस आएगा, उसके बाद क्या आएगा तुम्हारा टू पी आएगा। अब जानते हैं कि टू पी के बाद खत्म हो जाता है तो कौन आएगा तुम्हारा थ्री एस आएगा। अब देखो कहानी यहीं से स्टार्ट होता है। सबसे पहले इसको भी हटा दो, ठीक है। अरे यहां तो कोई दिक्कत नहीं होगा, इतना तो तुम लिख सकता है कि one S two S two P. अब आगे क्या होगा कि नहीं होगा एक रूल खाली सीख लो, ऑटोमेटिक तुम लिख लेगा। देखो अब क्या करना है इसको, यहां पे देखो सबसे पहले देखो इतना तुम लिख लेना और उठाना दे यहां से पेन, कहां से उठाना, टू एस से। कहां उठाना है तुमको, टू एस से। देखो जिंदगी में इतना तो तुम लिख ही लेगा, वन एस के बाद टू एस होता है, टू एस के बाद टू पी होता है, इतना तुम तो याद किया होगा, इतने याद करना है, उसके बाद तुम्हें कुछ नहीं याद करना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, सेकेंड वाला में चलता है भैया, तो यहाँ पे जितना देखो एस में चल गया, एस यहाँ पे उंगली रखना है, ठीक है ना, जब भी कॉन्फ़िगरेशन करना है उंगली रखना। यहाँ पे देखो एस है तो तुम्हारा आएगा क्या, एस आएगा, क्या आएगा, एस के बदले तुम्हें क्या लिखना है, एस लिखना है, ठीक है। कौन मार्कर आ गया, इंक खत्म हो गया। चलो यहाँ पे क्या हो गया तुम्हारा, एस को जगह में क्या लिखेंगे, एस लिखेंगे। अब यहाँ सेकेंड था तो एक बढ़ाते चल जाना, अगर यहाँ दो है तो अब क्या आ जाएगा तुम्हारा, थ्री हो जाएगा। थोड़ा सा रुको, इंक भर लेते हैं। हाँ तो चलो इंक तो भर गया है। अब चलो यहाँ पे बात क्या क्या रहे थे हम लोग, फिर से स्टार्ट करते हैं। इतना तुम लिख लेगा। अब देखो यहाँ पे क्या करना है, इसको सिर्फ काउंट को बढ़ाते जाना है। एस के जगह देखो कहाँ से स्टार्ट करेंगे हम लोग, टू एस से। अब यहाँ पे देखो एस है तो एस के बदले हम लोग क्या लिखेंगे, एस लिखेंगे, इतना लिख लेगा। अब काउंट को बढ़ाने जाना है, यहाँ पे टू था तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, खत्म कहानी। इसके बाद हम लोग किस पे हाथ रखेंगे, इसमें, अरे इसके बाद आगे बढ़ते जाएंगे। अब यहाँ देखो टू था तो टू के बाद कितना लिखेंगे, थ्री लिखेंगे, काउंट को बढ़ाते जाना। अब यहाँ देखो पी है तो पी के बदला क्या लिखेंगे, पी लिखेंगे। दुख तकलीफ कोई नहीं ना। देखो यहाँ पे फिर से सीखो, एस था तो एस के बदले एस लिखे थे, टू था तो थ्री कर दिए थे, अब इसमें उंगली रखे थे तो पी था तो पी लिखे थे, और एक संख्या बढ़ा दी तो थ्री पी हो गया। अब इसके बाद किसमें हाथ रखेंगे, इसमें। अब चलो थ्री था तो थ्री की जगह हम क्या लिखेंगे, फोर लिख देंगे। एस था तो एस के बदले क्या लिखेंगे, एस लिखेंगे। समझ में आ गया। अब देखो, अरे यही तो थोड़ा सा बतिया बोले थे भैया कि अगर फोर एस को कहीं दिखेगा तो वो अपने वाइफ को भी साथ में लाएगा, अपने जी एफ को भी लाएगा। क्या है यहाँ पे फोर एस है भैया, साथ ही किसको लाएगा, थ्री डी। किसको लाएगा, थ्री डी। यहाँ पे देखो फोर एस है तो साथ ही कौन लिख देगा तुम, थ्री डी। उंगली यहीं पे रख ले रहना, इसके बदले ये वाला लिखे थे तो फोर एस जैसे लिखा तो ये क्या था, अपने तो आ गया भैया, तो अपने जी एफ को तो छोड़ेगा नहीं, तो जी एफ को नहीं छोड़ेगा तो साथ ही ले आया इसको, ठीक है। अब देखो इतना दोनों साथ को लिख लिया, इतना ही तो सिर्फ थोड़ा सा ध्यान देना था। चलो अब इसके बाद किसमें उंगली रखेंगे, इसमें थ्री था तो अब क्या लिखेंगे, फोर, पी है तो क्या लिखेंगे, पी लिखेंगे, कोई दिक्कत नहीं। चलो इसमें चलो फोर था तो फोर के जगह हम क्या लिखेंगे, फाइव लिखेंगे। क्यों, क्योंकि संख्या को बढ़ाना है लेकिन जो सबसे होगा उसको सेम लिखना है, तो फोर के जगह हम फाइव लिखे, एस था तो एस के जगह हम क्या लिखेंगे, एस लिखेंगे। चलो इसके बाद किसमें चलेगा, इसमें थ्री है तो थ्री की जगह हम क्या लिखेंगे, फोर, डी है तो डी के जगह हम क्या लिखेंगे, डी। कोई दिक्कत यहां तक नहीं। आगे चलो फोर है तो फोर के जगह हम क्या लिखेंगे, फाइव, पी था तो पी के जगह हम क्या लिखेंगे, पी। या अब यहां देखो फाइव था तो क्या लिखेंगे, सिक्स, और एस था तो क्या लिखेंगे, एस। अब फिर देखो तुम्हें तो याद करने के लिए बोले थे कि अगर कभी सिक्स एस दिखेगा तो अपना क्या करेगा, वाइफ और जी एफ को तो लेके आएगा ही। अगर वाइफ है तो वाइफ को लेके आएगा, अगर जी एफ होगी तो जी एफ लेकर के आएगा, ठीक है। तो यहाँ देखो सिक्स एस है तो सिक्स एस किसको पकड़ के लेते आएगा, साथ में फोर एफ, बोलेगी वो कि हम तुम्हारे बिना जी नहीं सकते, ठीक है। तो साथ में चलो अच्छा तुमको भी लेकर के जाते हैं, तुमको भी घुमाते हैं, ठीक है। तो लेकर के आ गया यहाँ पे साथ में। अब देखो उंगली कहाँ था, फाइव एस में, यहां चल गया। अब कुछ नहीं करना, बस खाली उंगली को देते जाओ, सिर्फ ध्यान देना है इतना ही दूर में कि ये दोनों जब खत्म हो जाएगा उसके बाद कुछ नहीं, उंगली धरो उसके बदले लिखते जाओ। जैसे देखो यहाँ देखो फाइव एस की जगह हम क्या लिखे थे, सिक्स एस। अब इसमें देखो फोर डी है तो क्या लिखेंगे अभी, फाइव डी लिखेंगे। अब देखो इसके बाद किसमें रखेंगे, इसमें फाइव पी था तो क्या लिखेंगे अभी, सिक्स पी लिखेंगे। अब देखो यहाँ पे सिक्स एस था तो अब क्या लिखेंगे, सेवन एस लिखेंगे। अब यहाँ देखो फोर एफ है तो अब क्या लिखेंगे, फाइव एफ लिखेंगे। खत्म हो गया उधर। इधर देखो फाइव डी है तो अब क्या लिखेंगे, सिक्स डी लिखेंगे। फिर यहाँ देखो सिक्स पी है तो अब क्या लिखेंगे, सेवन पी लिखेंगे। यहाँ देखो सेवन एस है तो क्या लिखेंगे, एट एस लिखेंगे। फाइव एफ है तो क्या लिखेंगे हम लोग, सिक्स एफ लिखेंगे। यहाँ सिक्स, सिक्स डी है तो क्या लिखेंगे, सेवन डी लिखेंगे। अब यहाँ देखो सेवन पी है तो आगे क्या लिखेंगे, एट पी लिखेंगे। इसी तरह से इसी तरह से बढ़ते चल जाएगा। तो इतना ही तो तुम्हें लिखना है। चलो एक बार फिर से हो जाए, ठीक। चलो इसको मिटा देते हैं। अरे सर सर हम लोग लिखे ही नहीं थे, अरे टेंशन क्या ले रहा है, तुरंत अभी हम लोग यहाँ पे सीख जाएंगे। देखो यार फिर से समझो कैसे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना है। One S two S two P, इतना तो जिंदगी में सीखा है लिखने के लिए। अब देखो इसमें उंगली रखना, किसमें रख रहा है, टू एस में, तो जो सबसेल रहेगा सेम लिखते हैं, खाली संख्या को बढ़ाते जाते हैं। यहाँ देखो टू था तो क्या लिखेंगे, थ्री, एस था तो क्या लिखेंगे, एस ही लिखेंगे। इसमें चलो टू था तो क्या लिखेंगे, एक बढ़ा करके थ्री, पी था तो क्या लिखेंगे, पी, एस है तो यहाँ पे तो थ्री था तो क्या हो जाएगा फोर, एस है तो क्या लिखेंगे एस। अब देखो फिर आधा आ गया, अरे ये फोर एस आया था तो अपना वाइफ को लेकर आया था, क्या हो गया फोर एस के साथ थ्री डी भी आएगा, तो साथ ही आ जाएगा, ये एक के साथ लिखेंगे, ठीक है ना। चलो खत्म कहानी। अब देखो फोर एस थ्री एस तक तो हो गया था, अब इसमें चलेंगे थ्री पी है तो क्या हो जाएगा फोर पी, फोर एस है तो क्या लिखेंगे फाइव एस, थ्री डी है तो क्या लिखेंगे फोर डी लिखेंगे। अब यहाँ देखो फोर पी है तो क्या लिखेंगे फाइव पी, यहाँ से देखो फाइव एस है तो क्या लिखेंगे सिक्स एस, यहाँ देखो फोर डी है, अच्छा फिर से देखो आगे गलती मत करना, फाइव एस सिक्स एस आ गया, अरे अभी तो बोले थे कि सिक्स एस आ गया भैया, अपना जी एफ को लेकर के आएगा, तो सिक्स एस किसको है फोर एफ को, तो यहाँ पे क्या करेगा फोर एफ को साथ ही लेके अगर इसको अलग कर देगा तो उन लोग जी नहीं सकेगा, ठीक है ना। तो ये चीज अब फाइव एस और यहाँ से सिक्स एस हो गया। अब इसको देखो फोर डी तो क्या लिखेगा फाइव डी, अब देखो फाइव पी तो फाइव पी के बदले क्या लिखेंगे सिक्स पी, फिर यहाँ देखो सिक्स पी सिक्स एस तो क्या लिखेंगे सेवन एस। अब यहाँ देखो फोर एफ तो फोर एफ की जगह हम क्या लिखेंगे फाइव एफ। अब यहाँ देखो फोर फाइव डी तो फाइव डी की जगह हम क्या लिखेंगे सिक्स डी। अब यहाँ देखो सिक्स पी तो क्या लिखेंगे सेवन पी, और यहाँ देखो सेवन एस तो क्या लिखेंगे एट एस। तो क्या इसी तरह से तुम बढ़ाते नहीं जाएगा, बस खाली इसको अलग अलग करते जाओ, बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ, सारा कुछ कंप्लीट। अब देखो जब तुम लोग ये वाला लिखता था ना one S one S two S, फिर यहाँ पे यहाँ से टू एस और यहाँ पे क्या चाहिए होता था टू पी, फिर यहाँ से देखा था थ्री एस थ्री पी और थ्री डी, और यहाँ से four S four P four D ऐसे करके, और ये वाला जो क्रॉस क्रॉस करके जो चलता था, ये वाला जो इतना करने में जो टाइम बिताता था, क्या उससे आराम नहीं है? खाली ढक को लिखो ढक को लिखो, और इसको भी करके देखो सेम चीज कन्फिग्रेशन आएगा। क्या आएगा? सेम कन्फिग्रेशन। बस खाली तुमको क्या करना है, बस इतना सा खाली याद करना है कि जहां फोर एस आया वहां पे थ्री डी आएगा, जहां सिक्स एस आया वहां पे फोर एफ आएगा। याद हो गया, बस इतना ही तो करना है। बाकी देखो क्या तुम्हें लिखना सीख गया? चलो एक बार फिर लिख लेते हैं। अरे भैया इसको एक बार फिर लिख लेते हैं, क्योंकि जब तक तुम फील नहीं करेगा तब तक तुम्हें लगेगा अरे अब तो लिख लेंगे, लेकिन एक बार फिर से लिख लो बिना कहे हुए। चलो इसको भी मिटा देते हैं, इसको भी मिटा देते हैं ताकि तुम्हें दिमाग में बैठेगा। चलो सबसे पहले क्या करेंगे, वन एस लिखेंगे, टू एस लिखेंगे और टू पी लिखेंगे, इतना लिखेंगे कोई दिक्कत नहीं। अब देखो यहाँ पे टू एस से गिनती करेंगे, टू था तो बढ़ा दो थ्री, एस था तो एस, टू था तो थ्री और पी था तो पी। अब इसमें चलेगा थ्री था तो क्या हो जाएगा फोर और एस था तो एस। अब तुम्हें याद है कि फोर एस के साथ ही साथ उसका जी एफ भी आती है, कौन आएगा तो यहाँ पे जानता है कि थ्री डी आता है, लिख दिया। चलो अब थ्री पी था तो क्या हो जाएगा यहाँ पे फोर पी, अब यहाँ पे फोर एस है तो क्या हो जाएगा फाइव एस, यहाँ थ्री डी है तो क्या हो जाएगा फोर डी, और यहाँ फोर पी है तो क्या हो जाएगा फोर फाइव पी हो जाएगा, क्या हो जाएगा फाइव पी। अब यहाँ देखो फोर एस है तो क्या आ जाएगा, मतलब फाइव एस है तो सिक्स एस आ जाएगा। तुम्हें फिर याद है कि सिक्स एस तो भैया अपना जी एफ को लेकर के आता है, कौन है जी उसका जी एफ, तो तुम जानता है कि फोर एफ है तो लेकर आ गया। अब देखो फोर डी तो क्या हो जाएगा फाइव डी। अब इसमें देखो फाइव पी तो क्या लिखेंगे हम लोग सिक्स पी। अब यहाँ पे देखो सिक्स एस है तो क्या लिखेंगे सेवन एस। अब यहाँ देखो फोर एफ है तो क्या लिखेंगे फाइव एफ। अब यहाँ पे देखेगा फाइव डी है तो ये क्या होता है हम लोग को सिक्स डी होता है। फिर यहाँ देखो सिक्स पी है तो क्या लिखेंगे सेवन पी लिखेंगे, सेवन एस है तो क्या लिखेंगे एट एस लिखेंगे। क्या आगे लिख लेगा, है आसान कि नहीं आसान है? बिल्कुल आसान है। अब देखो हम लोग कॉन्फ़िगरेशन करना है, अरे इतना सीख गया ना, अब इसको नोट लिखते जाना और कैसे करना है इसको सीख लेना, इस जिंदगी भर काम देगा, मेरे अलावा कोई नहीं सिखाएगा तुमको जल्दी, ठीक है। देखो यहाँ पे अब चलते हैं हम लोग कॉन्फ़िगरेशन में भैया, किसमें चलते हैं? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। चलते हैं हम यहाँ पे 21 से लेकर के, किसमें चलते हैं? 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, इतना ही तक जाते हैं। और तुम्हें पता है कि जो 24 वाला है वो स्टार होता है। क्या होता है यहाँ पे? स्टार होता है। स्टार कहने का मतलब इसमें जो तुम्हारा क्रोमियम है, ये क्रोमियम क्या होता है? ये हम लोग का एक्सेप्शनल वाला केस होता है। क्या होता है? एक्सेप्शनल वाला केस होता है। उसी तरह तुम्हारा जो 29 है, 29 में कौन होता है तुम्हारा? कॉपर, और ये भी क्या है तुम्हारा? एक्सेप्शनल है। और 30 में तो जानबे करता है ये क्या है तुम्हारा? जिंक है। अब इतना का हम लोग को क्या करना है? कॉन्फ़िगरेशन करना है। क्या करना है जी? कॉन्फ़िगरेशन करना है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इतने करना है तुम लोग को बोले तो खाली 30 तक ही तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को करना है। अब देखो इसको कैसे करेंगे रैंडमली, खाली देखो कॉपर और क्रोमियम, और जल्दी पूछता है इसी चीज को, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन थोड़ा सा खाली चेंज होता है, बस बता देंगे अभी। देखो यहाँ पे इक्कीस में तुम्हारा कौन है? स्कैंडियम है। क्या चीज है? स्कैंडियम। अब नाम नहीं भी याद है, एटॉमिक नंबर अगर तुम्हें याद रहेगा तो पट से कर लेगा, लेकिन अभी देखो ऐसा तो नहीं देगा कि एटॉमिक नंबर इतना है उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करो, ऐसा नहीं। तुम्हें डायरेक्ट बोल देगा कि बताओ यहाँ पे तुम्हें आयरन है, आयरन का कॉन्फ़िगरेशन करो। अरे भैया तो पते नहीं है यहाँ की इसका एटॉमिक नंबर क्या होता है, एटॉमिक नंबर याद रहेगा तभी कॉन्फ़िगरेशन कर पाएगा। इसी चलते बोले कि तुम्हें तीस तक रट लेना है, ठीक है, रटा लेगा। चलो अब यहाँ पे देखो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इन लोग को कैसे भरेंगे। इक्कीस, तुम जानता है कि हम लोग क्या करते हैं, वन एस टू एस इतना कर लेते हैं। अब देखो पहले भरते जाओ। अब यहाँ पे देखो सबसे पहले यहाँ पे देखो एस में कितना इलेक्ट्रॉन भरेगा, दो गो, इसमें कितना भरेगा, दो गो, इसके बाद टू पी आता है तो इसमें कितना इलेक्ट्रॉन भरता है, छह गो। अरे भरने के लिए सिखाया ना कि एस में दो गो, पी में पांच मतलब छह गो, और डी में दस गो, और एफ में कितना, चौदह गो इलेक्ट्रॉन। खत्म हो गया। चलो इसमें चलेगा, एस में तो दुबे भरेगा, इसमें भी दुबे गो, इसमें दुगो। अब इसके बाद क्या लिखेगा तुम ही बता दो, टू के बाद क्या लिखेगा यहाँ पे, थ्री, एस के जगह में एस ए। अब इसमें भी इलेक्ट्रॉन भरेगा, चलो दो भर दिया। इसमें देखो टू है तो अभी क्या आ जाएगा, थ्री, पी है तो क्या लिखेगा, पी, और इसमें कितना इलेक्ट्रॉन भरता है, छह गो। अब यहाँ पे देखो थ्री था तो अब क्या लिखेंगे यहाँ पे, फोर, और एस है तो क्या लिखेंगे, एस, और इसमें इलेक्ट्रॉन कितना भरेगा, दो। अब आगे गिन लो कि कितना इलेक्ट्रॉन भरा, अंदाजी खाली भरते नहीं जाएगा। अरे तुम्हारे पास इलेक्ट्रॉन कितना है, इक्कीस तो है ये, और इक्कीस ने तुमको कॉन्फ़िगरेशन करना है। गिनो यहाँ पे आप, दो और दो चार और छः दस और दो बारह और छः अठारह और दो बीस, बीस को इलेक्ट्रॉन खत्म हो गया, बचा कितना सिर्फ एक। अब एक भैया इसके बाद कौन आएगा रे, तभी इसका तो ढक लिया था। अभी देखो यहाँ पे क्या लिखेगा, अरे इसमें चलेगा ना, अब इसको तो ढक के लिखने मत जाना यहाँ पे फोर पी, क्या कि तुमको पता है कि फोर एस आ चुका है, तो साथ ही साथ अपना जी एफ को लेकर के आएगा। कौन है इसका जी एफ, थ्री डी है, याद रहा ना। अगर ऐसा नहीं कि इसको भी ढकेगा और यहाँ पे क्या लिख देता फोर पी, गलत हो जाएगा। अरे समझ में आ गया ना, तो ये जी एफ अपना साथ लेते आएगा, तो इसको भूलना नहीं, समझ में आ गया ना। इन लोग बहुत हैवी आदमी है इन लोग, ठीक है ना। चलो तो अब यहाँ पे करेगा, यहाँ पे देखो एक तो इलेक्ट्रॉन में बचा है तुम्हारा, तो यहाँ पे डी में कितना जाएगा, एक एक, अरे जितना ही रहेगा उसके पास चीज उतना ही नहीं इसमें खर्चा करेगा, तो मतलब उसके पास क्या है, एक इलेक्ट्रॉन है, तो इसमें कितना जाएगा, सिर्फ एक एक इलेक्ट्रॉन भरेगा। अब इधर है ही नहीं तो आगे कुछ चर्चा नहीं करेंगे, खत्म हो गया तुम्हारे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अब देखो इसी तरह बाईस है, इसमें चलेगा one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, इसमें चलेगा फोर एस टू, और इसी तरह से चलेगा यहाँ पे क्या चीज थ्री डी। अब यहाँ पे देखो यहाँ तक तो तुम्हारा बीस हो जा रहा था, ये इक्कीस हो गया था, यहाँ पे क्या हो जाएगा बाईस हो जाएगा। अरे खत्म हो गया ना रे, अरे समझ में आ गया ना। चलो फिर यहाँ से देखो one S two, two S two, तो यहाँ पे हो जाएगा टू पी सिक्स, इसका हो जाएगा three S two, three P six, यहाँ से फोर एस टू और यहाँ से थ्री डी क्या हो जाएगा थ्री हो जाएगा। फिर यहाँ पे देखेगा one S two, two S two, two P six, three S two, three P six. अब यहाँ देखो फोर एस, तुम्हें याद रखना पड़ेगा कि ये जो तुम्हारा क्रोमियम होता है, क्रोमियम का क्या होता है ना, यहाँ पे जैसे टू भर रहा था, क्या चीज एस एस में कितना भर रहा था टू, लेकिन क्रोमियम एक्सेप्शनल होता है तो इसके में क्या होता है एस की जगह में सिर्फ वन होता है। तो तुम्हें दो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अलग से याद करना पड़ेगा, कॉपर का और एगो क्रोमियम का, ठीक है। कि सभी में क्या होता है जनरल कि एस में क्या उतना भरता था दो गो, लेकिन इन लोग में क्या होता है कि एस में कितना भरा देता है एक एक इलेक्ट्रॉन भराता है। उसी तरह से कॉपर का भी करेगा तो उसमें एस में कितना भराता है एक गो, ठीक है। अब मान के चलो इसमें एक एक भरा, तो अभी यहां तक होता था क्या चाहिए बीस गो, लेकिन अभी एक एक भरा है मतलब उन्नीस गो हुआ होगा, और उन्नीस गो और तुम्हें भरना कितना है चौबीस गो, तो अभी तुम्हारे पास कितने इलेक्ट्रॉन बचा है पांच गो, तो इसी चलते यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री डी में पांच गो हो जाएगा। समझ में आया? तो छाप मत देना तीन के बाद चार गो, क्योंकि ये हम लोग को क्या है एक्सेप्शनल है, ये क्या हम लोग को एक्सेप्शनल है, सिर्फ दो गो एलिमेंट होता है, ठीक ना, यहाँ पे थ्री डी में, यहाँ पे कोई दिक्कत। चलो अब यहाँ देखो पच्चीस का उसी तरह से सेम कॉन्फ़िगरेशन करेगा। अब यहाँ से क्या लिखा क्या करेगा यहाँ पे फोर एस टू और यहाँ पे थ्री डी अभी क्या हो जाएगा फाइव। क्यों देखो यहाँ पे बीस तो यहाँ तक हो ही जाता था, अभी इसका क्या है पच्चीस गुण है ना, तो इसमें पाँच एक नहीं जाएगा, इसमें पाँच इसी चलते हो गया था क्योंकि यहाँ पे एक घट गया था तो यहाँ पे एक ज्यादा लिखना पड़ा था। कुछ समझ में आया? चलो इसमें देखो छब्बीस में सेम चीज यहाँ तक लिखेगा, बाकी यहाँ पे देखो फोर एस टू और यहाँ पे थ्री डी क्या लिखेगा सिक्स लिखेगा, यहाँ भी सेम चीज लिखेगा फोर एस टू और यहाँ पे थ्री डी क्या हो जाएगा सेवन हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो अट्ठाईस में चलेगा तो इसमें भी सेम हो जाएगा, यहाँ पे फोर एस टू और थ्री डी यहाँ पे क्या हो जाएगा एट हो जाएगा। अब इसमें देखो ये जो कॉपर है, कॉपर में फिर थोड़ा एक्सेप्शनल होता है, इसमें फोर एस में क्या होता है वन होता है, होना चाहिए था दो लेकिन होता है कितना एक होता है। क्या यहाँ तक समझ में आ गया? चलो अब एक घट गया भैया, यहाँ तो नौ होता तो एक क्या हो जाएगा उसमें बढ़ जाएगा, क्योंकि जान रहा है यहाँ तक उन्नीस है और तुम्हें भरना कितना उनतीस, तो डी में कितना चल जाएगा दस गो इलेक्ट्रॉन, इसी चलते इसमें क्या हो जाता है थ्री डी टेन हो जाता है। अब इसमें देखो जिंक, जिंक में सेम हो जाता है, बस यहाँ पे फोर एस की जगह में क्या हो जाएगा फोर एस वन की जगह में फोर एस टू हो जाता है, तो यहाँ पे हो गया बीस और इसका तीस होता है तो उसका कितना हो जाएगा इसमें भी दस गो इलेक्ट्रॉन भराएगा।
समझ में आ गया? तो ये था तुम्हारा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अब यहाँ पे देखो इसका जनरल जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन था वो क्यों आया था, क्योंकि यहाँ पे देखा है कि लास्ट में देखो जो हम लोग इलेक्ट्रॉन भर रहे थे, देखो यहाँ पे सबसे लास्ट में देख रहा है एन, एन का वैल्यू क्या होता है कि सबसे ज्यादा जो तुम्हारा नंबर होगा सेल नंबर का, तो सबसे ज्यादा देख रहा है फोर ए वाला आ रहा था, यही हम लोग को हो जाता है एन एस। यहाँ पे जितना सेल चलेगा, जैसे यहाँ पे देखो जितना चल रहा है अभी फोर फोर वाला, क्योंकि एक ही पीरियड का बात रहा है इसी चलते, तो यहाँ पे एन के जगह में जो भी तुम्हारा सेल नंबर है सो, और यहाँ पे क्या लिखते हैं हम लोग एन माइनस वन, और यहाँ पे डी, और यहाँ पे एस में इसी चलते लिखते हैं वन से लेकर के टू तक, और डी में क्या लिखते हैं वन से लेकर के कहाँ तक चलो चलता है दस तक। समझ में आ गया? तो यही हो जाता है तुम्हारा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। देखो एस में क्या होता है, एगो ज्यादा रहता है उससे एगो कम ही लिखते हैं, तो यहाँ पे एन का वैल्यू जितना भी रहेगा उससे एगो डी वाला में कम ही रहता है। इसी चलते देखो यहाँ पे क्या रहेगा, एन के जगह मान के चलो चार लेता है, तो चार माइनस वन कितना हो जाता है थ्री डी, और यहाँ पे फोर एस आया उसी से, तो एस में क्या आ जाता है वन से लेकर के टू तक, और यहाँ पे क्या हो जाता है वन से लेकर के दस तक। तो ये हो जाता है उसका क्या चीज, जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो ये भी रखने की कोई जरूरत हुआ क्या, नहीं, खत्म कहानी। अब देखो ये जो तुम्हें बताया रामबान, तो अभी तुम्हें यहाँ पे कोई भी एलिमेंट का दे देता मान के चलो, अरे इतना तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लेगा ना। चलो अभी जैसे तुम्हें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने के लिए बोले तो उसमें सिर्फ एक्सेप्शनल को चीज को छोड़ करके, क्योंकि एक्सेप्शनल का कहानी तो अलग से थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा, तो एक्सेप्शनल वाला कहानी को छोड़ करके बाकी जितने भी एलिमेंट होंगे आंख मूंद करके जैसे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करता है कर भराएगा उसी तरह से। बस एक्सेप्शनल वाला क्या होता है कि किसी में जीरो भरा जाता है, किसी में एक इलेक्ट्रॉन भराता है, किसी में दो, लेकिन तुम्हारा वो जो सीरीज जो अभी बताएं वो सीरीज तो सभी में सेम रहेगा। समझ में आ गया ना। अब मान के चलो तुम्हारे पास अभी तुमको दे दिए क्या चीज, सैंतालीस दे दिए, सैंतालीस छोड़ दो छियालीस दे देते हैं, क्या चीज दे दिए छियालीस, तुम्हारा एटॉमिक नंबर तुम्हें पता है, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करो, कैसे करेगा, अभी जैसे सीखा कि वन एस के बाद होता है टू एस, टू एस के बाद होता है टू पी। अब यहाँ पे देखो इसको ढकता था तो क्या हो जाएगा थ्री एस, अब इसको ढकेगा तो क्या हो जाएगा थ्री पी हो जाएगा, इसको ढकेगा तो क्या हो जाएगा फोर एस, और फोर एस अपना जी एफ को लाएगा तो क्या हो जाएगा थ्री डी। अब यहाँ पे देखो थ्री पी हो गया तो ये क्या हो जाएगा फोर पी, फोर एस है तो क्या हो जाएगा यहाँ पे फाइव एस हो जाएगा, फिर यहाँ से थ्री डी है तो क्या हो जाएगा फोर डी हो जाएगा। अब ये देखो फोर पी है तो क्या हो जाएगा तुम्हारा, आगे चलेगा तो तुम्हारा क्या हो जाएगा फाइव पी हो जाएगा, क्या हो जाएगा फाइव पी। अब यहाँ देखो फाइव एस है तो तुम्हारा क्या आ जाएगा सिक्स एस आएगा, और सिक्स एस अपना जी एफ को ले आएगा, मतलब कि क्या हो जाएगा तुम्हारा फोर एफ हो जाएगा। सबसे पहले तभी भर के पहले देख लो, क्या चाहिए पहले भर के देख लो, क्योंकि इलेक्ट्रॉन में खत्म हो जाएगा तो आगे करके कोई फायदा होगा नहीं। अभी तुम्हारे पास कितना है छियालीस है, चलो भरो। एस में कितना हो जाएगा दो इलेक्ट्रॉन, एस में कितना हो जाएगा दो इलेक्ट्रॉन, पी में कितना हो जाएगा छह इलेक्ट्रॉन, एस में कितना होता है दो इलेक्ट्रॉन, पी में कितना छह इलेक्ट्रॉन, एस में कितना दो इलेक्ट्रॉन, डी में कितना दस गो इलेक्ट्रॉन। अब इतना गिन तो पहले लो कि कितना तुम्हारा इलेक्ट्रॉन भर गया। अब देखो दो दो चार और छः, चार और दस हो जाएगा, दस और दो बारह हो जाएगा, बारह और छः अठारह और दो बीस, बीस और दस कितना हो जाएगा तीस। अभी भी तुम्हें कितना चाहिए सोलह के इलेक्ट्रॉन और चाहिए, चलो आगे बढ़ते जाओ। तो यहाँ पे समझ गया कि यहाँ तक कितना हो गया तीस गो इलेक्ट्रॉन अभी तक भर चुका है। अब आगे देखो पी में कितना जाएगा छह गो, एस में कितना जाएगा दो गो। अभी गिनो तो अभी और आगे बढ़ते जाओ, इसमें कितना भरेगा दस गो। अभी टोटल गिन के देखो तीस गो हो गया था, तीस और छः कितना हो जाएगा छत्तीस, और दो कितना हो जाएगा अड़तीस, अड़तीस और दस कितना हो जाएगा अड़तालीस हो जाएगा, अड़तीस और दस कितना हो जाएगा अड़तालीस गो, और चाहिए कितना छियालीस गो। इसका मतलब देखो यहाँ पे तीस गो तो यहाँ कंप्लीट हो गया, छः छत्तीस और दो अड़तीस, अड़तीस तक तो यहाँ पे कंप्लीट हो गया, चाहिए कितना तुम्हें छियालीस, तो अड़तीस और आठ कितना होता है छियालीस। इसका मतलब यहाँ पे दस नहीं, यहाँ पे कितना इलेक्ट्रॉन भरेंगे हम लोग आठ इलेक्ट्रॉन। तो इसका जो एटॉमिक नंबर जो होगा छियालीस, उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितना होगा इतना होगा। तो क्या आसान नहीं है लिखने के लिए? तुम सीख गया आराम से कि नहीं सीखा? तो ये था इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की चुटकी में देख करके लिख लो। अब ऐसा नहीं कि ऐसा ऐसा कर करके और उसको लिख करके देख देख के हम लिखने जा रहे हैं, अरे इतना करने की कोई जरूरत ही नहीं, डायरेक्ट यहाँ से तुम चुटकी में कर ले। मालिक सिर्फ दो चीज़ तुम्हें याद करना है कि फोर एस आएगा तो साथ ही साथ लेते आएगा थ्री डी को, और उसी तरह से जब हम लोग बात करेंगे यहाँ पे कि सिक्स एस आएगा तो ये साथ ही साथ फोर एफ को लेते आएगा। बाकी बस ढको लिखो ढको लिखो ढको लिखो, खत्म। उम्मीद है कि ऐसा तुम्हें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ज़िंदगी में कोई नहीं सिखाया होगा, आज कुछ नया सीखा होगा और सबसे आसान तरीका सीखा होगा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने के लिए। समझ में आ गया? चलो <clears throat> अब हम लोग आते हैं मेन टॉपिक में। किसमें बात करते हैं? मेन टॉपिक में। अच्छा एक चीज़ और, एक चीज़ और आप ये सीख लो ताकि हम लोग वहाँ पे बताना नहीं पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे डायरेक्टली हम लोग टॉपिक में आ जाएंगे तो फिर खत्म करके ही दम देंगे, ठीक है। चलो अब यहाँ पे बात करते हैं ये चीज़, मान के चलो तुम्हारा यहाँ पे, अ, क्या चीज बात करते हैं, किसी का भी ले लो, किसको ले लेते हैं, किसको ले ले, चलो एफ ई का बात करते हैं। क्या चीज बात करते हैं, एफ ई का, या तो भी छोड़ो हटाओ इसको भी छोड़ दो, तुम डायरेक्टली जिंक को ही ले लो। किसको ले लो, जिंक का, जो कि जिंक का कितना होता है तीस होता है, ठीक है। एक चीज सिखाने जा रहा है उसको सिर्फ सीखना कि तीस है इसका जिंक का। अब समझ गया इसको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करना है तो इसको जैसे करने जाएगा, जैसे अभी क्या लिखेगा one S two two S two, अब तुम लोग नहीं जानता तो वही जैसा करके लिखना, ठीक है, हमरा याद है तो हम अपने से लिख लेंगे। क्या चाहिए कि थ्री एस टू इसके बाद आता है थ्री पी सिक्स होता है, इसके बाद आता है फोर एस टू आता है, उसके बाद थ्री डी टेन होता है। इतना नहीं याद है तो तुम वैसे कर करके लिखना, लेकिन सही लिख करके आना, गलत मत लिखना। इतना हो गया। अब देखो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भैया ये चीज होता है। अब इसमें देखो कि डी में तुम्हारा कितना इलेक्ट्रॉन भरा हुआ है, जैसे इसमें देखने जाएगा तो इसमें देखो भैया क्या हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच। क्यों पाँच को लिखे, क्योंकि डी वाला था। और इसी में ना इलेक्ट्रॉन देखेगा, लास्ट इलेक्ट्रॉन कहाँ भर रहा है, दस गो क्या करते हैं पहले सिंगल सिंगल भरते हैं, तो एक हो गया, दो गो, तीन गो, चार गो, पाँच गो, फिर पेयर करते हैं छः छः हो गया, सात गो, आठ गो, नौ गो, दस गो, अरे पूरा डी भर गया। अब क्या हो गया, डी पूरा भर गया। अब जो जो डी में पूरा भर जाता है वो हम लोग को ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं कहलाता है। अब जितना भी कॉन्फ़िगरेशन करो, कोई भी तुम्हारा एटॉमिक नंबर अगर पता रहेगा, कॉन्फ़िगरेशन करो, अगर उसका डी तुम्हारा क्या हो जाए भर जाए, और भर जाए भैया तो उसका क्या हो जाएगा तुम्हारा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन उसका करने के बाद इसका मतलब क्या हो जाएगा, हम लोग को ट्रांजिशन एलिमेंट हम लोग को नहीं कहलाएगा। क्या यहाँ तक समझ में आ गया? चलो तो ये तुम्हें समझ में तो आ गया। अब इसी तरह से मान के चलो इसमें अगर ऑक्सा मतलब जो बताया था ना ऑक्सीडेशन स्टेट, तो इसमें क्या कर देगा, ऐसे लिख देगा कि जेड एन टू प्लस। तो अब बताओ कि ये हम लोग को क्या है कि इसका हम लोग को ट्रांजिशन एलिमेंट ये होता है कि नहीं होता है, तो इसको कैसे बताएगा। तो अभी देखो दो इलेक्ट्रॉन अभी क्या करा है, पॉजिटिव है, मतलब दो इलेक्ट्रॉन को निकाला है, और जब भी निकालना या फिर डालना हम लोग को रहेगा इलेक्ट्रॉन, तो सबसे पहले ये याद रखना कि जो सबसे ज्यादा नंबर का जो सेल नंबर रहता है, मतलब यहाँ पे थ्री, थ्री डी बात कर रहे हैं, यहाँ पे फोर एस बात कर रहे हैं, देखो तो यहाँ पे थ्री है और यहाँ पे क्या है फोर। तो जब भी निकालना या फिर डालना होगा वो किसमें होगा, जो ज्यादा वाला सेल नंबर रहेगा उसमें हम लोग डालते हैं। यहाँ तक समझ में आ गया? अरे यहाँ तक समझ में आ गया। तो इसका मतलब किसमें इलेक्ट्रॉन हम लोग निकालेंगे और डालेंगे, इसमें डालेंगे, ठीक है, या फिर निकालेंगे भी तो इस इस निकालेंगे। तो यहाँ पे देखो इसका कॉन्फ़िगरेशन करेगा तभी क्या कर रहा है, कॉन्फ़िगरेशन लिखेगा तो इसी तरह से, लेकिन अभी क्या करना है, दो इलेक्ट्रॉन निकालना है, तभी दो इलेक्ट्रॉन इससे मत निकालना, निकालेगा किससे, एस वाला से। क्यों? क्योंकि यहाँ पे थ्री है और यहाँ पे क्या है फोर, तो फोर वाला बाहर रहता है, इसी चलते उसी से इलेक्ट्रॉन निकलता है। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यहाँ तक सेम रह जाएगा, बाकी यहाँ पे लिखेगा तो क्या हो जाएगा, एस से दो गो इलेक्ट्रॉन निकाल दिया तो दो एक तो था ही, तो ये क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा, बाकी इसमें क्या हो जाएगा तुम्हारा थ्री डी टेन हो जाएगा। अभी भी बोलेगा कि बताओ कि जेड एन टू प्लस अभी ट्रांजिशन एलिमेंट है कि नहीं है, तो अभी इसका कॉन्फ़िगरेशन करके देख लिया। अब इसमें देखेगा अरे भैया अब यो तो तुम्हारा डी में दस का दस ही है, का बताओ अभी इसमें अनपेयर्ड एको दिखा क्या? अरे नहीं दिखा, मतलब पूरा फुलफिल है। मतलब अगर तुम जेड एन भी देख लो या फिर उसका जेड एन टू प्लस देख लो तब भी वो क्या रहेगा, ट्रांजिशन एलिमेंट हम लोग को नहीं कहलाएगा। हाँ, लेकिन अगर यदि तुम्हें बोल दिया इस तरह से कि जेड एन थ्री प्लस का बताओ तो इसमें हाँ हो सकता है। कैसे? क्योंकि अभी क्या बता रहा है, तीन को इलेक्ट्रॉन निकालने बोल रहा था, तीन को इलेक्ट्रॉन निकालेगा तो अभी देखो क्या कंडीशन हो जाएगा, दो तो यहाँ से निकालेगा तो भैया तुम्हारा फोर एस तो जीरो पहले से हो गया, अब इसमें पूरा खत्म हो गया तो और तो एक इलेक्ट्रॉन निकालना है, तो एक इलेक्ट्रॉन निकालने जाएगा तो इसके बाद किसमें जाएगा, इसमें किसमें, डी वाला में, तो डी वाला में जाएगा तो इसमें एक इलेक्ट्रॉन निकालेगा तो दस गो में से तुम्हारा क्या हो जाएगा, नौ गो हो जाएगा, तो इसमें क्या हो जाएगा थ्री डी नाइन हो जाएगा। अब इसका करने जाएगा इसमें ऑर्बिटल में यहाँ पे भरने जाएगा इलेक्ट्रॉन, तो अब देखिएगा नौ गो भरना है, एक गो, दो गो, तीन गो, चार गो, पाँच गो, छः, सात, आठ, नौ। अभी देख रहा है कि एक तो खाली रह गया, अरे एक देख रहा है जोड़ा तो है ही नहीं, मतलब पूरा फुलफिल्ड है क्या, नहीं है। तो हाँ अभी अगर इस तरह से बोल देता कि जेड एन थ्री प्लस को बता कि वो ट्रांजिशन एलिमेंट होगा कि नहीं होगा, तो अभी बोल सकते हैं कि वो क्या है, ट्रांजिशन एलिमेंट होगा। क्यों होगा? क्योंकि उसके पास क्या है, हम लोग को फुलफिल पूरा नहीं है डी ऑर्बिटल। समझ में आ गया? तो उम्मीद करते हैं तुम्हें समझ में आ गया होगा कि ट्रांजिशन एलिमेंट को कैसे डिफाइन करते हैं, और उसका जो डिफिनेशन था कि उसका ग्राउंड स्टेट, तो ग्राउंड स्टेट कौन हो गया तुम्हारा, ये वाला, कि किसी तरह से उसमें चार्ज नहीं होना चाहिए, अगर चार्ज आ जाता है वो हो जाता है उसका क्या चीज, ऑक्सीडेशन स्टेट कहलाता है, ठीक है।
तो यहाँ पे हम लोग पता करना होगा कि कौन सा ट्रांजिशन एलिमेंट होगा और कौन सा ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं होगा। और इसी से तुम्हारा क्वेश्चन पूछता है, कभी तीन नंबर का कभी एक नंबर का। अभी तीन नंबर का पूछेगा तो दो के अंतर बता देगा, एक वो तुम्हारा ट्वेल्थ ग्रुप का बता देगा और एक इधर से कोई भी रैंडमली एक सिलेक्ट करेगा और बोलेगा कि ये तो ट्रांजिशन एलिमेंट है जबकि डी ब्लॉक का ये भी है, लेकिन ये एलिमेंट तुम्हारा ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है जबकि ये भी तुम्हारा डी ब्लॉक का एलिमेंट है, तो वाई। तो उसको हम लोग को क्लासीफाई करके पूरा डिफाइन करके बताना पड़ेगा कि ये एलिमेंट के पास हम लोग को डी ऑर्बिटल में पूरा फुलफिल नहीं है, इसी चलते ये ट्रांजिशन एलिमेंट होगा, जबकि ये वाला एलिमेंट में हम लोग के पास उसका डी ऑर्बिटल पूरा फुलफिल्ड है, इसी चलते ये डी ट्रांजिशन एलिमेंट हम लोग को नहीं होगा। बस यही एक्सप्लेन करके निकल जाना है। तीन नंबर कितना मिलेगा? तीन नंबर, बस इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है। समझ में आ गया? चलो तो अब उम्मीद है कि तुम्हें यहाँ पे क्या होता है ट्रांजिशन एलिमेंट, उससे पहले जो ऑब्जेक्टिव वाला क्वेश्चन बताएं वो सारा चीज़ तुम्हें याद हो गया होगा। फिर अभी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर कोई भी बच्चा को नहीं आता होगा वो अभी इजीली में सीख गया होगा, ठीक है। अभी तुम्हें काम क्या करना है, तुम्हें काम करना है कि कम से कम तीस तक पूरा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के साथ साथ तुम्हें क्या करना है, एटॉमिक नंबर और उसका एलिमेंट का नाम क्या होता है वो सब कुछ तुम्हें याद रखना पड़ेगा, ठीक है। जैसे मैंगनीज है तो मैंगनीज का कितना होता है 25, तो ये चीज तुम्हें याद रखना पड़ेगा, समझ में आ गया ना। कोबाल्ट का कितना होता है, फेरस का कितना होता है, ये सारा चीज तुम्हें याद रखना पड़ेगा, ठीक है, आयरन ये सब का। तो 30 तक तुम्हें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने के लिए पूछेगा, तो कैसे करेगा जब तक तुम्हें एटॉमिक नंबर याद नहीं रहेगा। एटॉमिक नंबर किसका कौन है तो उसके लिए तुम्हें एलिमेंट का भी नाम याद रखना पड़ेगा, क्योंकि वो तो ऐसे नहीं बोलेगा जैसे अभी तुम्हें दे दिए कि मैंगनीज है भैया इसका चलो 25 है कॉन्फ़िगरेशन करो, तो यहाँ पे देख लेगा अरे उसका एटॉमिक नंबर 25 है तो आराम से करने के लिए तो सीख गया था, कर लेगा, लेकिन वो यही गैप कर देगा, खाली बोलेगा मैंगनीज का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करो, तब तुम्हारा क्या होगा हालात, तो उसमें दिक्कत हो जाएगा। दिक्कत ये होगा कि भैया हम तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तो करने जानते हैं लेकिन पते नहीं कि उसमें कितना एटॉमिक नंबर होता है, तो एटॉमिक नंबर तुम्हें याद रखना पड़ेगा, कहाँ तक, तीस तक। क्या समझ में आ गया? चलो अब हम लोग आगे बात करते हैं चैप्टर्स में। तो इधर से हम लोग को क्वेश्चन बनना स्टार्ट हो जाता है जी, ठीक है, जो कि तीन नंबर में पूछता है। जैसे कि डायरेक्टली क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि वाई जिंक, कैडमियम, फिर एच जी हो गया, फिर सी एन हो गया और नोट ट्रांजिशन एलिमेंट। तो इन लोग के बीच में रीजन तुम खुद ही जानता है कि इन लोग को जैसे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेगा तो इन लोग को जो डी ऑर्बिटल देखेगा तो उन लोग पूरा फुलफिल रहता है, क्योंकि ये चारों का चारों क्या है तुम्हारा ट्वेल्व ग्रुप का वहाँ पे एलिमेंट है। और तुम लोग को पहले भी बता दिया कि इन लोग का कॉन्फ़िगरेशन करके देख लो। जैसे कि यहाँ पे देखो जिंक का होता है थर्टी, थर्टी का कॉन्फ़िगरेशन करके देख लो, तुम्हें पता चलेगा डी का पूरा पूरी क्या रहता है, भरा हुआ रहता है, दसों का दसों। उसी तरह से कैडमियम इसी का नीचे का एलिमेंट होता है, इसका भी देखोगे तो उसका भी क्या रहता है, पूरा पूरी भरा हुआ रहता है। इसमें भी देखो तो इसमें भी तुम्हारा डी ऑर्बिटल क्या रहेगा, भरा हुआ रहेगा। इसमें भी देखोगे तो डी ऑर्बिटल भरा हुआ रहेगा। और तुम लोग को पहले भी जान चुका है कि हम लोग ट्रांजिशन एलिमेंट वही एलिमेंट को बोलते हैं जिसका डी ऑर्बिटल में हम लोग को फुलफिल्ड ना हो, मतलब कि वहां पे कम से कम एक भी, कम से कम एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन अगर बचा रहे। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कहने का मतलब बिजोड़ा। जैसे यहाँ पे देखो जो और हम लोग को इस तरह से इलेक्ट्रॉन रहता है डब्बा में, ठीक है, तो इसको हम लोग बोलते हैं पेयर्ड, और वही अगर अकेला रहेगा तो उसको हम लोग बोलते हैं अनपेयर्ड। क्या चीज बोलते हैं? अनपेयर्ड। पेयर्ड मतलब जोड़ा और अनपेयर्ड मतलब बिजोड़ा, ठीक है। तो अगर हम लोग इसको बोलेंगे कि वैसे एलिमेंट को हम लोग ट्रांजिशन एलिमेंट बोलेंगे जिसके पास कम से कम एक भी हम लोग को क्या हो, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हो, तो वैसे ट्रांजिशन एलिमेंट मतलब वैसे एलिमेंट को हम लोग ट्रांजिशन एलिमेंट कहते हैं। लेकिन इन लोग के पास हम लोग को क्या रहता है, एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं होता है, मतलब पूरा पूरी क्या रहता है, पेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है। इसी चलते इसको क्या बोलते हैं हम लोग, ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं बोलते हैं। अब यहाँ पे देखो वही चीज लिख दी है कि जेड एन हो गया, सी डी हो गया, फिर तुम्हारा एच जी हो गया, और क्या चीज तुम्हारा सी एन हो गया, are not considered as transition element because they have no any unpaired electron in the या फिर इन देयर डी ऑर्बिटल। ये चीज डायरेक्टली लिख दो, in their, in their D orbital, समझ में आ गया। तो ये हो गया उसका रीजन। या फिर ऐसे भी बोल सकता है कि ये सारे are not considered as transition element due to, due to absence of unpaired, बस unpaired electron in their D orbital. तो जैसे लिखना है वैसे लिख दो, ठीक है। तो ये होता है उसका रीजन। इन लोग का कॉन्फ़िगरेशन देखो, तुम लोग को जब ये पूछ देगा मान के चलो एग्जाम में, तो इन लोग को क्या करेगा, तुम लोग तो पहले बोल दिया कि ये चारों को तुम्हें याद रखना पड़ेगा, अरे बोले थे ना अभी, अभी बोले थे ना, तो ये चीज, तो ये सीएन को जल्दी नहीं पूछता, लेकिन हो सकता है यहाँ तक तुम्हें पूछ देगा, ठीक है। तो ये सीएन का कोई जरूरी नहीं, क्योंकि ये हम लोग को क्या होता है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट होता है। चलो इसको मिटा ही देते हैं, हालांकि अभी पूछा था क्वेश्चन में, हम तो यहाँ पे बोल दिए ना, ये तो अपने अनुसार से सेट किए इसी चलते क्वेश्चन में वहाँ पे पूछता नहीं है, पूछेगा तो एक दो को पूछेगा, या तो फिर जिंक का कंपेयर कर देगा कोई ट्रांजिशन एलिमेंट से कि वो जबकि ट्रांजिशन एलिमेंट है, जबकि वो भी डी ऑर्बिटल का हम लोग का है और ये भी डी ऑर्बिटल का एलिमेंट है, लेकिन ये हम लोग को ट्रांजिशन शो नहीं करता है और वो ट्रांजिशन शो करता है। चलो एक क्वेश्चन उससे भी बना करके बता देंगे, जो कि तुम्हारे क्वेश्चन में भी वहां पे सेट करके दिए हुए थे। तो समझ में आ गया। तो इसको क्या करना है, इतना लिख करके और इन लोग को इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करके दिखा देना और वहां पे ऑर्बिटल में शो कर देना। जैसे यहाँ पे देखो जिंक का करेगा ना, तो इसमें तुम करेगा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो यहाँ पे तुम्हारे इस तरह से मिलेगा, यहाँ से देखेगा फोर एस टू और यहाँ पे देखेगा थ्री डी टेन, और इन लोग को करेगा तो इसका करेगा तुम्हारा हो जाएगा यहाँ से फाइव एस टू और यहाँ पे देखेगा तुम्हारा फोर डी टेन हो जाएगा। इसका अगर देखेगा तो इसमें हो जाएगा सिक्स एस टू और सी, आ, यहाँ पे हो जाएगा फाइव डी टेन हो जाएगा, इस तरह से, ठीक है। तो इसी तरह से इसका भी हो जाएगा सेवन एस और सिक्स डी। तो इसमें देखो इस तरीके करके और यहाँ पे तुम खाली बता देना इस तरह से ऑर्बिटल को खींच करके कितना होता है, पांच ऑर्बिटल होता है, पांचों में यहाँ पे क्या करेगा दस इलेक्ट्रॉन को शो करा देना और यहाँ पे बोल देना, बस वो आपने समझ जाएगा, ठीक है। इतना एग्जाम्पल लेकर के ये लोग बता देगा ना, तो यहाँ पे सिर्फ यहाँ पे लिख देना नो एनी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे लिख देना नो एनी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, बस खत्म कहानी, वो समझ जाएगा इतना ही में से, अरे इतना ही में तुम्हें कितना देगा, 3 नंबर देगा। तो उम्मीद है तुम्हारा ट्रांजिशन एलिमेंट का कंसेप्ट पूरा क्लियर है। तो चलो एक क्वेश्चन से लंबा करके जो 3 नंबर में तुम्हारा क्वेश्चन पूछता है, खाली कंपेयर वहाँ पे एटम को खाली चेंज करते रहेगा, वहाँ पे जो एलिमेंट रहेगा वो खाली चेंज रहेगा, लेकिन क्वेश्चन पूरा डिटो सेम रहेगा और वो बहुत बार पूछा जा चुका है, तुम लोग को भी पूछेगा। देखो तो इस तरह का क्वेश्चन आपका 3 नंबर में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। देखो क्या रहेगा, सो दो को कंपेयर कर देगा, एक तो तुम्हारा जो ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं होता है उसका एग्जांपल लेगा और एक तुम्हारा ट्रांजिशन एलिमेंट है उसका एग्जांपल लेगा। और क्वेश्चन इस तरह से रहेगा कि why manganese is transition element but zinc is not. समझ में आया कि मैंगनीज जो है वो ट्रांजिशन एलिमेंट है, लेकिन तुम्हारा जिंक है सो ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है, बट लेकिन both element belongs to D block, लेकिन दोनों का दोनों एलिमेंट कहाँ बिलोंग करता है, डी ब्लॉक एलिमेंट से ही बिलोंग करता है। जब तुम लोग दोनों डी ब्लॉक से बिलोंग करता है तो दोनों ट्रांजिशन होना चाहिए था, लेकिन देखते हैं कि मैंगनीज तुम्हारा ट्रांजिशन एलिमेंट होता है और जिंक नहीं होता, तो इसके पीछे रीजन क्या है जबकि दोनों का दोनों डी ब्लॉक एलिमेंट है। तो ये क्वेश्चन पूछता है, तो उसका आंसर बस वही बोल देना है कि जो मैंगनीज होता है उसका अगर देखेगा ग्राउंड स्टेट या फिर ऑक्सीडेशन स्टेट में तो उसका क्या रहता है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन उसमें प्रेजेंट रहता है डी ऑर्बिटल में। लेकिन वही हम लोग देखते हैं जिंक का, तो उसका ग्राउंड स्टेट में भी देख लो चाहे उसका ऑक्सीडेशन स्टेट में भी देख लो, तो उसका डी ऑर्बिटल में एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं बचता है। इसी वजह से होता है कि वो, अ, हम लोग को ट्रांजिशन एलिमेंट शो करता है, जबकि जिंक तुम्हारा ट्रांजिशन एलिमेंट शो नहीं करता। और उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करके दिखा देना, बस हो गया 3 नंबर। कितना, 3 नंबर, कुछ नहीं है। देखो फिर से आंसर कैसे लिखेंगे, Manganese is transition element but zinc is not, while both element belongs to D block. ये तो क्वेश्चन में बता दिए हैं कि ये है सो ट्रांजिशन एलिमेंट है और ये हम लोग को ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है, जबकि दोनों का दोनों बिलोंग करता है डी ब्लॉक एलिमेंट से। यहाँ तक हो गया। आगे बता देंगे कारण, because manganese have present unpaired electron in their d orbital, कि मैंगनीज के पास क्या होता है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है उसके डी ऑर्बिटल में। वेल, जबकि zinc have no any unpaired electrons present in are present in their d orbital, जबकि जो तुम्हारा जिंक होता है उसके पास कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं पाया जाता उसके डी ऑर्बिटल में। कि रीजन तो समझ में आ गया, बस उसको क्या करना है, इंग्लिश के फॉर्मेट में लिख देना। अब इसको अपने लैंग्वेज में और अच्छा तरीके से अरेंज कर सकता है, जैसे मन वैसे। जैसे अभी इसका ग्राउंड स्टेट और ऑक्सीडेशन स्टेट का बात ही नहीं किया तो वो भी इंक्लूड कर सकता है कि जो इसका अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यहाँ पे प्रेजेंट नहीं होता है डी ऑर्बिटल में, चाहे उसका ग्राउंड स्टेट हो चाहे वो उसका ऑक्सीडेशन स्टेट हो, तो फिर भी इसका हम लोग वहां पे पाया नहीं जाता है। समझ में आ गया। तो अब इसका इतना लिख करके अब क्या करना है, जिसका जिसका कंपेयर क्या रहेगा, जैसे यहाँ पे हम लोग को क्या है, मैंगनीज का लिया है, तो मैंगनीज का आप देखो, मैंगनीज भैया इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने के लिए तुम्हें तो एटॉमिक नंबर याद रखना पड़ेगा, तो मैंगनीज का कितना होता है, 25 होता है, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर दो तो इसका क्या होगा, तो यहाँ देखेगा तो one S two, two S two, Two P six, three S two, three P six और यहाँ पे देखेगा तो फोर एस टू और यहाँ देखेगा तो थ्री डी, यहाँ पे कितना हो जाएगा फाइव है, तो मतलब यहाँ पे तुम्हारा हो जाता है बीस और यहाँ पे कितना हो जाएगा पाँच, इतना हो जाएगा। अब इसका क्या करना है, यहाँ पे ऑर्बिटल दिखा दो और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन को दिखा दो कि इसके पास हम लोग को है कि नहीं है। सो एक दो तीन चार पाँच हो गया। अब पाँच को दिखाना है तो एक दो तीन चार पाँच, इसमें एक नहीं पाँच पाँच को हम लोग को अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मिल गया। तो इसी चलते यहाँ पे हम लोग को ये क्या करता है, कम से कम एक भी हम लोग को अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, चाहे उसका ग्राउंड स्टेट में चाहे उसका ऑक्सीडेशन स्टेट में। तो इसका देख रहा है कि इसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हम लोग को बचा हुआ है, इसी चलते ये शो करता है क्या चीज, ट्रांजिशन एलिमेंट। तो ऊपर तो कारण बता दिया, तो इसमें बार बार लिखने की जरूरत नहीं है, वो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेगा वो खुद समझ जाएगा। उसी तरह से हम लोग को क्या करना है, जिंक का भी करके दिखा देना है, इसका कितना होता है थर्टी। अब याद रखेगा तुम लोग तभी तो इसको लिख पाएगा। अब चलो इसमें करेगा तो सेम चीज इतना तक लिख देना, बाकी यहाँ पे लिख देना क्या चाहिए कि फोर एस टू होता है और यहाँ पे थ्री डी इसमें टेन होता है। अब इसका कॉन्फ़िगरेशन कर लिया उतना, अब इसमें क्या करना है, इलेक्ट्रॉन को भर के दिखा दो, दो तीन चार पाँच, तो इसमें दस को दिखाएगा तो तुम्हारा सारा का सारा क्या हो जाएगा, पेयर्ड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सारा का सारा पेयर्ड। तो इतना ही एग्जाम्पल तुम लिख देगा तो वो तुरंत समझ जाएगा, अच्छा इधर से देखेगा ये चीज देखेगा, पूरा तीन ने तीन नंबर पूरा मिल जाएगा, एक भी नंबर कटेगा नहीं। तो ये था वजह। एक और हम यहाँ पे लेके चलते हैं, एक क्रोमियम का पूछ देता है, कभी कॉपर का पूछ देता है, तो उसका कैसे वहां पे एक्सप्लेन करोगे। चलो इतना लिख लो पहले। अब देखो ये जो क्वेश्चन है ये हम तुम्हारा जो टेस्ट वाला जो क्वेश्चंस वहाँ पे डाले हुए हैं उसमें भी ये क्वेश्चंस डाल दिए थे, ठीक है, क्योंकि इस तरह का क्वेश्चन अगर बताएगा आंसर तो दोनों का सेम ही लिखेगा, जैसे इससे पहले वाला क्वेश्चन लिखा है उसी तरह से, लेकिन थोड़ा सा इसमें हट के लिखना पड़ता है, क्योंकि अगर ग्राउंड स्टेट में अगर बात करेगा तो तुम्हारा क्रोमियम में भी तुम्हारा एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन देखने को नहीं मिलता, लेकिन ट्रांजिशन एलिमेंट वही एलिमेंट को कहते हैं जो ग्राउंड स्टेट में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो, या तो फिर उसका ऑक्सीडेशन में भी अगर प्रेजेंट है तब भी उसको क्या कहते हैं हम लोग, ट्रांजिशन एलिमेंट कहते हैं। मतलब चार्ज आने पर भी अगर उसका अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आ जाता है तब उसको क्या बोलते हैं हम लोग, ट्रांजिशन एलिमेंट। तो ये थोड़ा सा हट हो जाता है किसमें, क्रोमियम और कॉपर में, दोनों में दिक्कत हो जाता है, क्योंकि उसमें दोनों में देखेगा, हालांकि देख लो यहाँ पे क्या है, कॉपर है ना, हाँ चलो क्रोमियम रहता तब तो दिक्कत नहीं था, क्रोमियम में तो पूरा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन तो पूरा भरमार रहता है बैठा हुआ, ठीक है। लेकिन वही अगर बात करता है हम लोग कॉपर में, तो कॉपर में देखोगे तो डी तुम्हारा पहले से ही भरा हुआ रहता है, क्या रहता है, डी में दस इलेक्ट्रॉन भरा हुआ रहता है, तो उसमें हम लोग बोल सकते हैं कि वो ट्रांजिशन एलिमेंट शो नहीं करता। लेकिन जैसे ही उसका ग्राउंड स्टेट से ऑक्सीडेशन स्टेट में आते हैं तो वो हम लोग को क्या हो जाता है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन उसमें शो करने लगता है। तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जैसे आया तो मतलब वो क्या करेगा, हम लोग को शो करेगा ट्रांजिशन एलिमेंट। लेकिन जिंक जो तुम्हारा आता है, मतलब तुम्हारा, तो जिंक तुम्हारा क्या हो, चाहे उसका ग्राउंड स्टेट देखो चाहे उसका ऑक्सीडेशन स्टेट देखो, जिंक का ऑक्सीडेशन स्टेट देखेगा तो उसका क्या होता है, जेड एन टू प्लस होता है। क्या होता है, जेड एन टू प्लस, जो कि इस स्टेट में भी वो क्या करता है, ट्रांजिशन एलिमेंट शो नहीं करता। लेकिन वही तुम्हारा बात करते हैं यहाँ पे कॉपर का, क्या चीज, कॉपर का। तो कॉपर का अगर इसको ग्राउंड स्टेट में देखेगा तो इसमें 10 इलेक्ट्रॉन रहता है तुम्हारा डी में, लेकिन जैसे ही इसका बात करते हैं हम लोग कॉपर टू प्लस का, तो वैसे वो क्या होता है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो जाता है। इसी चलते पहले ही डिफिनेशन में बताते थे कि ट्रांजिशन एलिमेंट किसको बोलते हैं, तो वैसा एलिमेंट जिसका ग्राउंड स्टेट या फिर हम लोग ऑक्सीडेशन स्टेट में उसका डी मतलब डी ऑर्बिटल में हम लोग को अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन अगर प्रेजेंट है तो वैसे एलिमेंट को हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट। समझ में आ गया। तो इसी चलते थोड़ा सा जब आ जाता है ना कॉपर का, तो इसका हट हट के थोड़ा सा जवाब देना पड़ता है, इसी चलते इसका थोड़ा सा क्वेश्चन सेट किए हैं। बाकी जो भी क्वेश्चन आएगा इससे ट्रांजिशन एलिमेंट इस सब के कहने का, तो सबका आंसर एक ही जो पीछे बताया है उसी तरह से, लेकिन इसका थोड़ा सा हट के लिए हो जाता है क्योंकि कॉपर जो है ग्राउंड स्टेट में हम लोग को नहीं शो करता है ट्रांजिशन एलिमेंट, लेकिन जैसे ही उसका ऑक्सीडेशन स्टेट रहता है तो वो हम लोग को शो करने लगता है। और ये हम लोग को ऑब्जेक्टिव में भी घुस सकता है, समझ में आ गया ना, कि डायरेक्टली अगर खाली बता देगा कि कॉपर इस तरह से बोल देगा और ये हम लोग को ट्रांजिशन एलिमेंट शो करेगा कि नहीं करेगा, तो ये ट्रांजिशन शो नहीं करता है। हाँ वही अगर कॉपर टू प्लस अगर रहेगा तो ये हम लोग को क्या करता है, ट्रांजिशन एलिमेंट शो करता है, ठीक है। लेकिन जिंक जेड एन में रहो या फिर जेड एन टू प्लस में रहे, उसका कुछ वहां पे फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो ये देखो इसका आंसर कैसे लिखेंगे, जैसे क्वेश्चन तो समझ में आ गया, सेम चीज है बाकी जो वहां पे मैंगनीज लिखे थे उसका जगह हम क्या लिख दिया हम यहाँ पे कॉपर। चलो तो क्या होता है, because copper have unpaired electrons are present in their, in their d orbital in the oxidation state. यहाँ पे देखा इंक्लूड कर दिए, क्योंकि अगर यहाँ पे लिख देता ग्राउंड स्टेट तो ग्राउंड स्टेट में वो शो नहीं करता है डायरेक्टली, समझ में आ गया ना। तो उसको थोड़ा सा बताना पड़ेगा कि इसको ऑक्सीडेशन स्टेट में लाते हैं तब ये हम लोग को शो करता है क्या चीज, ट्रांजिशन एलिमेंट, क्योंकि उसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हम लोग को प्रेजेंट हो जाता है, ठीक है। तो ये चीज था। अब आगे यहाँ पे देखो तो ये तो हम लोग समझ गए इसका किसका, कॉपर का, लेकिन आगे फिर उसका एक्सप्लेन करेंगे कि but zinc have no any unpaired electrons are present in their d orbital in the ground state as well as oxidation state. कि जो तुम्हारा जिंक होता है वो तो उसके पास हम लोग को कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं होता उसका डी ऑर्बिटल में, चाहे उसका ग्राउंड स्टेट को ले लो चाहे उसका हम लोग ले लो ऑक्सीडेशन स्टेट, तो दोनों में से दोनों में कहीं उसका शो नहीं करता है हम लोग को अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। यहाँ तक समझ में आ गया। तो ये तो फैक्ट। अब इसका हम लोग क्या करेंगे, एग्जाम्पल से समझा देंगे। जैसे यहाँ पे कॉपर है, कॉपर का यहाँ पे जैसे करेगा तो इसका हम लोग यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन कर दो। अब भाई अब रूम में है तो अपना तो खाना पीना भी तो बनाना पड़ेगा ना, तो इसी वजह से उधर अब सीटी मारने लगा था, इसी चलते वीडियो को थोड़ा सा रोकना पड़ा था, ठीक है। चलो कोई दिक्कत ना, हम लोग बात कर रहे थे क्या चीज़ का, एग्जाम्पल का। जैसे इसको एक्सप्लेन करके दिखाएगा ना उसको कि कैसे उसमें अनपेयर्ड है कि नहीं है, तो देखो इसमें कॉपर का तुम जाने, अब देखो इसका एटॉमिक नंबर है नहीं याद रहेगा तो तुम क्या करेगा, इस चलते बोलते हैं इसको याद कर लेना। इसका कितना होता है 29। अब इसको करो कॉन्फ़िगरेशन करेगा तो इसका हो जाएगा one S two Two S two, two P six, three S two, three P six, फिर चलता है यहाँ पे फोर एस टू और यहाँ पे थ्री डी टेन हो जाता है। यहाँ पे एस में टू नहीं, यहाँ पे क्या हो जाता है वन, क्योंकि ये क्या होता है हम लोग का एक्सेप्शनल होता है, समझ में आ गया, कॉपर और क्रोमियम का, तो उसमें एस में क्या हो जाता है वन इलेक्ट्रॉन भरा जाता है। ये हो गया। अब इसमें देखो कि इसमें डी का ना हम लोग देखते थे, तो इसमें देखो ये ग्राउंड स्टेट में देखता था, तो एक दो तीन चार पाँच, तो इसमें क्या है तुम्हारा दस गो इलेक्ट्रॉन था भैया, तो दसों का दसों तुम्हारा क्या है रे भरा हुआ है, क्या चीज़ है भरा हुआ है। तो इस ये तो हम लोग को नहीं शो करता है ट्रांजिशन एलिमेंट, लेकिन हम लोग तो इंक्लूड कर दिया और हम लोग जानते हैं ट्रांजिशन एलिमेंट कि उसका ऑक्सीडेशन स्टेट में अगर करने के बाद उसका अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन अगर बच जाता है डी में, तो समझ जाओ कि वो भी हम लोग को ट्रांजिशन एलिमेंट शो करेगा। तो इसका जैसे कॉपर वाला का हम लोग बात करते हैं इसका ट्रांजिशन एलिमेंट शो करने के लिए, तो इसका कहाँ चल जाता है हम लोग को कॉपर टू प्लस में, मतलब ये इसका जब ऑक्सीडेशन स्टेट में आता है कॉपर टू प्लस में तो ये शो करने लगता है। अब बताओ दो इलेक्ट्रॉन निकालना कहाँ से निकालेगा, पहले फोर प्लस निकालेगा, मतलब यहाँ पे एक एक तो इलेक्ट्रॉन में था, एक यहाँ से निकालेगा तो एक और कहाँ से निकालेगा, इससे निकालना पड़ेगा। तो देखो इसका कॉन्फ़िगरेशन तो इतना तुम लिख लेगा। अब यहाँ से देखो इसका जैसे करेगा तो यहाँ से हो जाएगा फोर एस में जीरो हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन निकाले और हम लोग को निकाल कितना रहा है दो इलेक्ट्रॉन। इसका मतलब अगर एक में देखेगा कॉपर प्लस अगर करेगा तो वो फिर नहीं शो करता, क्योंकि ये तो दस का दस ही रह जाता, तो फिर तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मिलता नहीं। इस चलते कॉपर टू प्लस कर रहे हैं, तो कॉपर टू प्लस कर रहे हैं तो एक यहाँ से और एक यहाँ से निकल रहा है, इसका मतलब अभी ये कितना हो जाएगा थ्री डी नाइन हो जाएगा। समझ में आ गया। अब नाइन हो गया तो अब इसको करके देखो, तभी तुम्हें क्या मिलेगा कि एक यहाँ पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मिल जाएगा। देखो एक दो तीन चार पाँच, जब भी इलेक्ट्रॉन भरते हैं पहले सिंगल सिंगल भर लेते हैं, उसके बाद फिर पेयर करते हैं। पाँच हो गया, छः सात आठ नौ, अभी एगो बच गया। अब देखो यहाँ पे हम लोग को मिल गया कि नहीं एगो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। इसी चलते इतना छाप देना ताकि वो पता चल जाएगा अच्छा उसका ऑक्सीडेशन स्टेट में वो शो करता है। अब देखो इतना लिख लिया, चलो अब इसको मिटाते हैं, जिंक वाला बता देते हैं, ठीक है। अरे लिख लेगा ना तो इतना लिखना, उसके नीचे लिखना बहुत जरूरी है, जब तक ये एक्सप्लेन नहीं करेगा तो नंबर नहीं देगा, काट लेगा एक नंबर। अब यहाँ देखो जिंक का बात करो तो जिंक का कितना होता है तीस होता है। इसका कॉन्फ़िगरेशन करेगा तो तुम जानता है कि सब करते करते जाता है, और यहाँ से क्या हो जाता है तुम्हारा फोर एस टू, और यहाँ से क्या हो जाता है थ्री डी टेन हो जाता है। अभी इसका देखेगा तो सेम कहानी हो गया यहाँ पे, अरे सेम कहानी होता है ना, दो तीन चार एक पाँच, यहाँ देखेगा तुम्हारा क्या हो जाता है दस को इलेक्ट्रॉन यहाँ पे भरा हुआ रहता है, ठीक है। वही हम लोग इसका ग्राउंड स्टेट और ऑक्सीडेशन स्टेट में भी देखेगा, जैसे जेड एन टू प्लस में भी, तो इसका क्या हो जाता है, तो अभी तुम इसका देखेगा तो इतना तक आएगा। अभी देखो दो इलेक्ट्रॉन निकाला मतलब एस में जीरो, अभी भी तुम्हारे पास क्या हो जाएगा यहाँ पे हम लोग को उसका शो नहीं करता। अब यहाँ पे जेड एन थ्री प्लस तो वो शो नहीं करता है, तो उसको कर भी नहीं सकता है, ठीक है। तो ये हो गया। अब यहाँ से देखेगा तो यहाँ पे फिर भी तुम्हें क्या मिलेगा, पेयर्ड ही मिलेगा, मतलब यहाँ पे एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन देखने को नहीं मिलता। तो ये चार को यहाँ पे एग्जाम्पल दे करके बता देना, क्योंकि यहाँ पे हम लोग ऑक्सीडेशन स्टेट का चर्चा कर रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से एक क्वेश्चन बनता है। इससे पहले जो बोले कि जिंक इस सब यहाँ पे कंपेयर करने के लिए दे देगा और इधर कोई भी ट्रांजिशन एलिमेंट दे देगा, और ट्रांजिशन एलिमेंट जो भी रहता है वो थ्री डी का बात करता है, किसके बात करता है, थ्री डी सीरीज का। अब ये थ्री डी सीरीज क्या है इसके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। चलो इतना समझ गया। चलो अब देखो यहाँ पे थोड़ा सा जो बात होता है कंफ्यूज होते रहता है आदमी, जैसे हमेशा बात करेगा वो थ्री डी सीरीज, कभी वो फोर डी सीरीज का बात करता है, कभी वो फाइव डी सीरीज का बात करेगा, ऐसे करके, ठीक है। तो वहाँ पे जनरली क्या होता है, स्टूडेंट वहाँ पे कंफ्यूज हो जाता है कि आखिर ये थ्री डी आखिर है क्या। तो देखो थ्री डी क्या होता है, सो थ्री डी जो सीरीज बोलता है ना, ये हम लोग को इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने से पता चलता है। जैसे अभी सबसे पहले देखो कि जो तो तुम्हारा डी ब्लॉक जो एलिमेंट होता है, ठीक है, जो तुम्हारा डी ब्लॉक एलिमेंट होता है वो कहाँ से स्टार्ट हो रहा था, तो तुम बोला यहाँ कि फोर्थ पीरियड से स्टार्ट हो रहा था, वो कहाँ तक चल रहा था, सेवन्थ पीरियड तक। और अभी देख रहा था यहाँ जो स्टार्ट हो रहा था वो स्कैंडियम से हो रहा था, कहाँ से हो रहा था, स्कैंडियम से लेकर के कहाँ तक चल रहा था, जिंक तक, ठीक है। इसका इक्कीस होता है, इसका कितना होता है, तीस होता है। उसी तरह से यहाँ भी एलिमेंट है, यहाँ भी एलिमेंट है और यहाँ पे सेवन में है, जैसे फोर्थ हो गया, फिफ्थ हो गया, सिक्स्थ हो गया, सेवन्थ हो गया, ऐसे करके यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो ये जो यहाँ पे फोर्थ वाला जो तुम्हारा है पीरियड वाला है, ये सारों ये जितने भी यहाँ पे है ना, जितने भी, जैसे यहाँ पे कितना है, दस गो तुम्हारा ग्रुप होता है यहाँ पे, इसका मतलब फोर्थ पीरियड में देखेगा तो दस गो तुम्हारा एलिमेंट दिखेगा, कितना दिखेगा, दस गो एलिमेंट दिखेगा, कितना दिखेगा, दस एलिमेंट। तो फोर्थ पीरियड में देखा दस गो एलिमेंट, और इन लोग को तुम जब कॉन्फ़िगरेशन करेगा तो कॉन्फ़िगरेशन करके देख लेना, तो इसका कॉन्फ़िगरेशन होता है फोर एस और यहाँ पे क्या होता है, थ्री डी होता है, क्या होता है, फोर एस थ्री डी। यहाँ पे जितने भी तुम्हारा एलिमेंट रहते हैं फोर्थ पीरियड में उसको कॉन्फ़िगरेशन करेगा तुम्हारा फोर एस और थ्री डी होता है। तो यहाँ पे देखो जो डी ऑर्बिटल जो होता है वो कौन सा में आ रहा है, सेल में, थर्ड सेल में। अब थर्ड सेल में आता है, इसी चलते इसको क्या बोलते हैं, थ्री डी। अब देख रहे हैं यहाँ पे जो यहाँ पे आया वो कैसा हो गया हम लोग को, थ्री डी हुआ। तो इसी चलते यहाँ पे जो वाला सेल में तुम्हारा जाता है, मतलब जो वाला तुम्हारा सब सेल में गया, इसका मतलब डी वाला में तो जा रहा है, लेकिन कौन सा वाला तुम्हारा सेल है, थर्ड वाला। तो इसी चलते इसको पूरा पूरी क्या बोलते हैं, थ्री डी। अब थ्री डी हो रहा है, इसी चलते ये वाला जो सीरीज बोलते हैं, ये जितने भी एलिमेंट उसको क्या बोलते हैं, थ्री डी सीरीज। अब इसमें देखो फिफ्थ वाला पीरियड में, फिफ्थ वाला पीरियड में इसको कॉन्फ़िगरेशन करेगा तुम्हारा मिलेगा फाइव एस और यहाँ पे मिलेगा फोर डी। तो यहाँ पे देखो कॉन्फ़िगरेशन करेगा तो क्या मिलेगा, फोर डी। इसी चलते इसको क्या बोलते हैं, फोर डी सीरीज। अब यहाँ देखो सिक्स्थ वाला पीरियड में इसका कॉन्फ़िगरेशन करेगा तो मिलेगा तुम्हारा सिक्स एस और यहाँ पे क्या मिलेगा, फाइव डी। तो इसी चलते उसको क्या बोलते हैं, फाइव डी सीरीज बोलते हैं। अब इसमें समझिए गया, कहने का कोई जरूरी नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से तो अब यहाँ से क्वेश्चन दो को बनता है। सबसे पहले तो समझ गया कि थ्री डी सीरीज में कौन कौन सा एलिमेंट होता है। अब यहाँ से क्वेश्चन ये पूछता है कि थ्री डी सीरीज में कितने टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट है। तो तुम्हें याद रहेगा कि अरे थ्री डी सीरीज किसको बोलते हैं, फोर्थ पीरियड में जो हम लोग को एलिमेंट रहता है उसमें जो कि कॉन्फ़िगरेशन करते हैं तो कैसा उसमें आता है, डी वाला थ्री डी आता है। तो उसमें कितना रहता है, दस गो एलिमेंट, क्योंकि ध्यान भी करता है यहाँ पे कि थर्ड वाला ग्रुप से लेकर के ट्वेल्थ वाला ग्रुप तक तुम्हारा प्रेजेंट रहता है, गिन के देख लो दस गो होता है एलिमेंट, ठीक है। तो एक क्वेश्चन यहाँ से हम लोग को फंसता है, ठीक है। चलो तो यहाँ तक हम लोग को पूरा कंप्लीट कर चुके हैं क्या चीज़, जो भी हम लोग को ट्रांजिशन एटम मतलब कि मेटल एटम ये सब होता है, ये सारा चीज़ हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं कि क्या होता है ट्रांजिशन एलिमेंट। समझ में आ गया है। चलो अब चलते हैं नया टॉपिक पे। अब देखो हम लोग जो देखने जा रहे हैं वो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ट्रांजिशन एलिमेंट, कि ट्रांजिशन एलिमेंट क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स वहाँ पे शो करता है उसका देखते हैं, ठीक है।
तो इसमें मेनली इतना ही सिर्फ हम लोग बात करेंगे जो ट्रांजिशन एलिमेंट है उसके बारे में, ठीक है, कि क्या क्या वो शो करता है। जैसे सबसे पहले देखो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट वो शो करता है ट्रांजिशन एलिमेंट, आखिर क्या क्या शो करता है, कैसे करता है, उसके बारे में डिटेल में हम लोग चलेंगे अभी धीरे धीरे। तो यहाँ पे पॉइंट को समझो कि जो ट्रांजिशन एलिमेंट होता है वो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है, या फिर उसको बोल सकता है कि वेरिएबल वैलेंसी शो करता है, ठीक है। सेकंड में क्या है कि कलर्ड प्रॉपर्टी शो करता है, जो ट्रांजिशन एलिमेंट होता है वो कलर प्रॉपर्टी शो करता है। फिर थर्ड में क्या होता है कि वो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी को शो करता है, क्या शो करता है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी को। फोर्थ में देख रहा है कि कैटालाइटिक प्रॉपर्टी, तो ये कैटालाइटिक प्रॉपर्टी को भी शो करता है। फिर फिफ्थ में देख रहा है कि फॉर्मेशन ऑफ एलो, वो क्या करता है, एलो का फॉर्मेशन भी करता है। फिर सिक्स में क्या है तुम्हारा, फॉर्मेशन ऑफ कॉम्प्लेक्स साल्ट या फिर कॉम्प्लेक्स कंपाउंड, तो ये क्या करता है, जितने भी ट्रांजिशन मेटल एटम होते हैं वो सारे क्या करते हैं, तो हम लोग यहाँ पे कॉम्प्लेक्स साल्ट या फिर कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का फॉर्मेशन करते हैं। अब एक एक करके सबसे पहले चलते हैं, जैसे यहाँ पे कि वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है या फिर वेरिएबल वैलेंसी शो करता है ट्रांजिशन, ट्रांजिशन एलिमेंट, तो उसके बारे में हम लोग धीरे धीरे चर्चा करते हैं, ठीक है। चलो इसको लिख लो पहले। देखो तो ये जो क्वेश्चन है ये हम लोग को डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है। क्या है हम लोग को, why transition element show variable oxidation state और वेरिएबल वैलेंसी, कि हम लोग को ट्रांजिशन जो एलिमेंट होता है वो हम लोग को वेरिएबल ऑक्सीडेशन या फिर वेरिएबल वैलेंसी आखिर शो क्यों करता है, ठीक है। तो इसके पीछे रीजन क्या होता है, सो सबसे पहले देखो, transition element show variable oxidation state in their compounds because there is a very small energy difference in between n minus one d and ns orbital. As a result, electrons of n minus one d orbitals as well as ns orbitals take part in bond formation. सबसे पहले देखो ये जो ऑक्सीडेशन ये सब जो बोलता है ऑक्सीडेशन स्टेट ये सब कि वेरिएबल शो करता है, सबसे पहले तो ये आपको समझना पड़ेगा कि आखिर ऑक्सीडेशन स्टेट होता क्या है। तो आपको पता चल गया कि यहाँ से हम लोग को क्या होगा, तो यहाँ से हम लोग इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालेंगे, ठीक है, इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालेंगे तो वही चीज़ हम लोग को क्या हो जाता है, ऑक्सीडेशन स्टेट। तो यहाँ पे हम लोग को क्या होता है कि जब भी हम लोग वहाँ पे निकालेगा कोई भी मॉलिक्यूल ये सब जब बनाता है, इन लोग बॉन्ड आपस में बनाता है, तो कितना इलेक्ट्रॉन मिल करके वहाँ पे हम लोग को बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है, ठीक है। तो वही हम लोग को क्या आ जाता है, ऑक्सीडेशन स्टेट। तो यहाँ पे देखो सबसे पहली बात कि जो तुम्हारा डी ऑर्बिटल मतलब डी ब्लॉक एलिमेंट जितने भी रहते हैं तो वहां में से तुम्हारा जो ट्रांजिशन एलिमेंट होता है, अब इसमें देखो होता क्या है, इन लोग वेरिएबल शो क्यों करता है। वेरिएबल कहने का मतलब कोई प्लस टू भी दिखाता है, प्लस थ्री भी दिखाता है, कभी प्लस फोर भी दिखाता है, कभी प्लस फाइव दिखाता है, कभी प्लस सिक्स दिखाता है, कभी प्लस सेवन भी दिखाता है। तो ये सब आखिर वेरिएबल हम लोग को क्यों शो करता है, तो इसके पीछे बस रीजन इतना ही रहता है कि क्या होता है कि जो एन माइनस वन जो डी था और जो तुम्हारा एन एस वाला जो तुम्हारा ऑर्बिटल है तो उन लोग के बीच में जो एनर्जी लेवल होता है वो बहुत ही कम होता है, ठीक है। तो एनर्जी लेवल कम होने के कारण, उन लोग के गैप कम होने की वजह से क्या होता है, जो इलेक्ट्रॉन तुम्हारा पार्टिसिपेट तो कर रहा था तुम्हारा क्या चाहिए डी वाला, साथ ही साथ तुम्हारा वहाँ पे मतलब एस वाला, साथ ही साथ तुम्हारा क्या होता है डी वाला भी वहाँ पे पार्टिसिपेट करता है। तो इसके पीछे क्या होता है, दोनों का एनर्जी लेवल जब सेम हो जाता है, मतलब कि लगभग हम लोग का अप्रोक्स क्या हो जाता है, लगभग हम लोग को बोलो ना सेम ही हो जाता है, ठीक है। तो दोनों का दोनों ऑर्बिटल क्या करता है वहाँ पे पार्टिसिपेट करता है कोई भी बॉन्ड बनाने में। तो वहाँ पे एस वाला भी इलेक्ट्रॉन जाता है और हम लोग को डी वाला भी जाता है। तो इसी चलते अगर एस वाला दोनों का दोनों इलेक्ट्रॉन चल जाएगा तो उसका मतलब ऑक्सीडेशन स्टेट कितना हो जाता है, प्लस टू हो जाता है। लेकिन वहाँ पे डी वाला भी चल जाता है तो डी वाला चल जाता है। इसी वजह से अगर एक इलेक्ट्रॉन डी वाला जाएगा तो हो जाएगा तीन, अगर दो को चल जाएगा तो हो जाएगा चार, अगर तीन चल जाएगा तो पाँच, अगर चार चल जाएगा तो वही जैसा हम लोग को बढ़ते जाता है बढ़ते जाता है, मैनी मतलब मैक्सिमम कितना जाता है हम लोग को प्लस सेवन तक। प्लस सेवन इसलिए जाता है क्योंकि जब हम लोग मैंगनीज का बात करेगा, किसका बात करेगा, मैंगनीज का, तो इसका कितना होता है ट्वेंटी फाइव। अब इसमें चलोगे तो तुम कॉन्फ़िगरेशन देखा है तो उसमें होता था फोर एस टू और यहाँ पे देखा है थ्री डी फाइव देखा है, ये चीज देखा है। अब यहाँ पे देखो इसमें तो दो इलेक्ट्रॉन तुम्हारा भरा हुआ रहता है, पी डी में क्या रहेगा तुम्हारे पास पांच गो ऑर्बिटल होता है, एक दो तीन चार पांच, और सभी में तुम्हारा क्या रहेगा एक का गो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या रहेगा, जितना तुम्हारा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहता है उतना ही जाकर के तुम्हारा क्या होता है पार्टिसिपेट करता है बॉन्ड का फॉर्मेशन में। तो बताओ पांच से ज्यादा तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कभी नहीं हो सकता है डी में, हो सकता है क्या, हो ही नहीं सकता है। कभी चार हो सकता है, तीन हो सकता है ऐसे, लेकिन पांच सबसे ज्यादा हो जाता है। तो पांच को यहाँ से पार्टिसिपेट कर देता है और एस वाला दोनों चल जाता है, मतलब कितना हो जाता है टोटल पांच और दो सात इलेक्ट्रॉन वहां पे चल जाता है तुम्हारा पार्टिसिपेट करने के लिए। तो इसी चलते उसका ऑक्सीडेशन स्टेट जो होता है वो कितना होता है प्लस सेवन होता है, समझ में आ गया। और मिनिमम अगर बोला गया तो यहाँ पे देख ही सकता है, ठीक है, जो उसका ओवरऑल जो देखा जाता है वो कितना देखा जाता है प्लस टू ज़्यादा हम लोग को देखने को मिलता है ट्रांजिशन एलिमेंट में, ठीक है। उसके बाद जो देखा जाता है वो हम लोग को क्या देखा जाता है प्लस सेवन मैक्सिमम, ठीक है। तो ये चीज़ था। अब यहाँ पे देखो सबसे पहले और कुछ कुछ जो होते हैं उन लोग हम लोग को प्लस वन भी शो करता है, जैसे तुम्हारा कॉपर हो गया, ठीक है, तो ये सब हम लोग को क्या करता है प्लस वन भी शो करता है। सबसे पहले यहाँ पे देखो ये तो समझ में आ गया कि आखिर क्यों इन लोग क्या करता है ट्रांजिशन एलिमेंट आखिर हम लोग को वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट या फिर वेरिएबल कोवैलेंसी क्यों शो करता है। तो इसके पीछे बस रीजन समझ गया कि जो एन माइनस वन डी था और तुम्हारा जो एन एस वाला ऑर्बिटल होता है वो दोनों के बीच में एनर्जी लेवल हम लोग को क्या होता है बहुत ही कम होता है। इसके वजह से जब बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है तो दोनों का दोनों ऑर्बिटल जाकर के पार्टिसिपेट करता है, इसी चलते उन लोग क्या करता है वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है। क्या तुम्हें पूरा कंप्लीट हो गया? जब हम लोग इस चैप्टर को डिटेल में पढ़ते तो और भी इसके अंदर तक हम लोग जाते, लेकिन अभी हमारे पास उतना समय नहीं है, ठीक है। तो ये रीजन समझ में आ गया। तो ये क्वेश्चन अगर आता है आपके लिए, क्योंकि ये सब हम लोग को पूछता है, ठीक है, तो यहाँ पे जितने भी हम क्वेश्चन लिखा रहे हैं वो क्या है VVI है, ठीक है। तो जितना मैं मेन चीज बोलूँ कि आज जितना भी हम लोग पढ़ने वाले सारे के सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ही यहाँ पे कवर करने वाले हैं। तो क्यों आखिर ऑक्सीडेशन स्टेट हम लोग को वेरिएबल शो करता है ये समझ में आ गया। चलो अब इसमें देखते हैं कि जो कॉमनली जो हम लोग को यहाँ पे देखने को मिलता है, जनरली जो हम लोग देखने जा रहे हैं वो किसके लिए देखने जा रहे हैं, थ्री डी सीरीज के लिए। अब थ्री डी सीरीज क्या होता है तुम्हें बता चुके हैं। देखो तो most common oxidation state shown by three D series member is plus two. तो जो यहाँ पे जनरली जो देखा जाता है, कॉमनली जो देखने को मिलता है वो हम लोग को क्या मिलता है, प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट देखने को मिलता है। क्योंकि सभी में देखेगा ट्रांजिशन एलिमेंट में तो वहाँ पे तुम्हारा कौन पार्टिसिपेट करता है, एस वाला जाकर के पार्टिसिपेट करता है, इसी चलते उसका देखा जाता है कॉमनली कितना देखा है तो प्लस टू। लेकिन आगे जो देखा जाता है highest oxidation shown by three D series, तो ये तो हम लोग को जनरली देखने को मिला है कॉमनली कि सभी में इतना हम लोग को पाया जाता है प्लस टू। लेकिन अगर हाईएस्ट बोला जाए कि हाईएस्ट कितना तक जाता है ऑक्सीडेशन स्टेट, तो हाईएस्ट जाता है प्लस सेवन तक। तो यहाँ पर वही चीज लिखा गया कि highest oxidation state shown by three D series member is plus seven, जो कि किसका रहता है, मैंगनीज का रहता है। किसका रहता है, मैंगनीज। तो ऑब्जेक्टिव में यहाँ से घुसता है, ऑब्जेक्टिव में बोलेगा तीन चार को वहाँ पे एलिमेंट का नाम दे देगा और वहाँ पे बोलेगा कि किसके पास सबसे ज्यादा या फिर सबसे हाईएस्ट वहां पे ऑक्सीडेशन स्टेट होता है। तो किसके पास होता है भैया, तो तुम याद कर लो कि किसके पास सबसे ज्यादा होता है, तो मैंगनीज के पास होता है। कितना होता है, मैंगनीज के पास कितना होता है टोटल, पांच होता है। कितना होता है, पांच होता है, ठीक है, इससे कम ही होता है सभी का। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगा। चलो रीजन भी, भी समझा दिया कि क्यों होता है। सर डी में तुम्हारा पांच गो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है और तुम्हारा एस में दो गो, तो दोनों यहाँ पे एस वाला तो जेबे करता है, डी वाला में तुम्हारा जितना भी अनपेयर्ड रहता है सब चल जाता है, पांच गो उधर से और दो इधर से, कितना हो जाता है सेवन। तो इसी चलते उसका कितना होता है ऑक्सीडेशन स्टेट सेवन होता है। यहाँ तक कंप्लीट। चलो because it contain a maximum number of unpaired electron five, तो वही चीज बता दिया ये वाला मैंगनीज के लिए कि जो highest oxidation state three D series में जो शो करता है वो प्लस सेवन शो करता है। कौन करता है, मैंगनीज। उसके पीछे कारण क्या होता है, तो कारण वही होता है कि वो कंटेन करता है हम लोग को maximum number of unpaired electron, जो कि कितना रहता है, पांच गो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहता है। क्या यहाँ तक समझ में आ गया। अब देखो यहाँ पे जो जितना भी थ्री डी सीरीज है, इसी को तो हम लोग थ्री डी सीरीज बोल रहे थे, स्कैंडियम से लेकर के जिंक तक, इसको हम लोग क्या बोल रहे थे, थ्री डी सीरीज। अब इसके बीच में देखो कि कितना कितना ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है। स्कैंडियम प्लस टू और प्लस थ्री करता है, फिर यहाँ पे टाइटेनियम देख लो plus two plus three plus four भी करता है, इसमें देखो plus two plus three plus four plus five. तो ये सब जो शो करता है इसको तुम नोट करो। अभी इसको एक्सप्लेन कर देते हैं आखिर हम लोग कैसे पता करेंगे कि किसका कितना ऑक्सीडेशन स्टेट हो सकता है। चलो इसको लिख लो आराम से, ठीक है, बहुत आराम आराम से समझना, बहुत ही मस्त मस्त टॉपिक है, इसमें कोई लोड लेने का जरूरत नहीं है, बस एक से दो बार अगर रिपीट कर लोगे चैप्टर्स को तुम्हारा पूरा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। हालांकि हम तो स्टार्ट ही कर रहे हैं बेसिक से, चाहे वो नॉर्मल बच्चा हो, कभी अगर जिंदगी में पढ़ा भी नहीं होगा उसे सारा कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है। हम हमेशा जब भी लेक्चर बनाते हैं तो हम जो लो कंडीशन में जो स्टूडेंट रहता है उसको ज़्यादा हम प्रायोरिटी लेकर के समझाते हैं, ताकि अगर वो पहला बार भी देख रहा है तो उसे भी हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाए, ठीक है। चलो तो जैसे यहाँ पे देखो ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे निकालते हैं, जैसे यहाँ पे देखो स्कैंडियम, इसका कितना होता है 21, इसका कॉन्फ़िगरेशन करता है तो लास्ट वाला हम लिख रहे हैं खाली, ठीक ना। जैसे इधर करते जाता है तो तुम्हारा क्या हो जाता है फोर एस टू होता है और थ्री डी वन होता था, इतना होता है इसका कॉन्फ़िगरेशन। अब देखो यहाँ से हम लोग कैसे निकालते हैं इसको, एस वाला यहाँ पे देखेगा तो इसके पास कितना रहता है, दो, और यहाँ पे डी में देखो तो डी में भी कितना हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच हो गया, तो यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन होगा। ये तो जेबे करता है, ये देखो लास्ट वाला वैलेंस सेल वाला इलेक्ट्रॉन रहेगा वो तो जेबे करेगा ऑक्सीडेशन स्टेट मतलब बॉन्ड बनाने के लिए, तो ये तो जेबे करता है, साथ ही साथ इसका और इसका बीच में एनर्जी लेवल कम होता है, इसी तरह थ्री डी भी जाकर के क्या हो जाता है, पार्टिसिपेट कर देता है बॉन्ड बनाने में। अब देखो दो तो यहाँ पे जेबे कर रहा है, अब दो इलेक्ट्रॉन जा रहा है, इसका मतलब प्लस टू वो शो करेगा, लेकिन साथ ही साथ क्या करता है, इसका वाला भी इलेक्ट्रॉन चल जाता है, तो दो को यहाँ से और एक यहाँ से, कितना हो गया उसका प्लस थ्री। तो एक बार ये भी शो करता है, कभी कभी ये भी शो करता है, मतलब तुम्हारा जो स्कैंडियम होता है, क्या चाहिए स्कैंडियम, इसका ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पे देखोगे तो प्लस टू भी शो करता है, और स्कैंडियम का देखेगा तो ये कितना करेगा, प्लस थ्री भी कर सकता है, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है कि वो किस तरह का वहाँ पे मॉलिक्यूल बना रहा है, समझ में आ गया। तो इसी चलते इसका ऑक्सीडेशन स्टेट कितना कितना हो जाता है, प्लस टू और प्लस थ्री। तो ये तो हमेशा जाएगा, ये जब भी जाएगा एस वाला तो वो तो प्लस टू जब भी करेगा, क्यों, क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन जा रहा है, बाकी इधर जितना ऐड होते जाएगा उतना फिर वेरिएबल हम लोग को शो करते जाएगा। मान के चलो अभी एस वाला खाली गया तो प्लस टू, उसमें अगर एस भी गया और ई वाला डी भी गया तो उसमें कितना शो करने लगा, डी मतलब तीन करने लगेगा। यहाँ तक समझ में आ गया। अब देखो यहाँ पे कि अगर स्कैंडियम के बाद चलोगे तो इसका चलो टाइटेनियम का, तो टाइटेनियम का देखो इसका कितना होता है बाईस, और इसका अगर करने जाओगे कॉन्फ़िगरेशन तो देखो अभी क्या हो जाएगा सो, फिर इस तरह चलेगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा फोर एस टू और थ्री डी अभी क्या हो जाएगा टू हो जाएगा। अब यहाँ देखो इसका भी देखेगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, दो गो इलेक्ट्रॉन और डी में चलेगा क्या होगा एक दो तीन चार पाँच, तो इसका कितना इलेक्ट्रॉन है अभी दो गो, तो दो को भर दिए। अभी देखो ये तो जेबे करता है क्योंकि वैलेंस सेल है, वैलेंस सेल करने का मतलब जो सबसे लास्ट वाले जो सेल होता है, तो चारे ना सबसे लास्ट का है, तो ये तो जेबे करेगा। अभी एस वाला जाएगा पार्टिसिपेट करने मतलब दो इलेक्ट्रॉन जाएगा, और दो इलेक्ट्रॉन जाएगा मतलब ये कितना शो करेगा हम लोग को प्लस टू तो शो करबे करेगा। अब देखो एक कंडीशन ये भी बना सकता है, अब इसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो एक बार हो सके कि ये गया और ये वाला चल जाए तभी कितना शो करेगा प्लस थ्री। अभी मान के चलो ये वाला गया और ये वाला भी तक चल गया, मतलब ये ए दोनों कंप्लीट हो जाते जा रहा है, उसका मतलब क्या हो जाएगा प्लस फोर शो करने लगा। इसका मतलब हम लोग अभी बोल सकते हैं कि जो टाइटेनियम है वो हम लोग को प्लस टू भी शो कर सकता है, प्लस थ्री भी और प्लस फोर। तो इसी तरह से यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है। अब एग्जाम्पल किसी का भी ले लो, जैसे मान के चलो आयरन का ले लो, किसका ले लो आयरन का, तो आयरन का लेगा तो इसका कितना होता है ट्वेंटी सिक्स, इसमें चलो तो इसमें चलेगा तो फोर एस टू और थ्री डी इसमें सिक्स चलेगा, इतना करेगा। अब देखो एस में दो हो गया, अब इसमें देखो एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। अब छः इलेक्ट्रॉन तो मतलब एक दो तीन चार पाँच और एक छः, इस तरह से करेगा। अब यहाँ पे देखो ये कितना हम लोग को कर सकता है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इधर कितना भैया पाँच, चार एक नो है रे, एक तो पेयर्ड हो गया तो पेयर्ड वाला जाएगा नहीं, तो अनपेयर्ड वाला जाके पार्टिसिपेट करेगा, ये तो जबे करेगा। अब ये जाएगा तो प्लस टू अकेले से करेगा, बाकी एक इसका जाएगा और एक इसका जाएगा, तो मतलब प्लस थ्री करने लगेगा।
अब उसी तरह से दो को जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस फोर शो करने लगा, और तीन को जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस फाइव करेगा, और अगर चारों चल जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस सिक्स चल जाएगा। इस तरह से जाएगा। समझ में आ रहा है कितना जाएगा सो। अगर ये चारों चल गया और दो को इसका तो कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। अगर मान के चलो इसका तीन हो गया और इसका दो तो जबे करेगा, तीन दो दो कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। समझ में आ गया कैसे ऑक्सीडेशन स्टेट फाइंड आउट करते हैं। सो तो सबसे ज्यादा अगर देखेगा तो यहाँ पे देखो जितना हम लोग आगे चलते जाएगा यहाँ पे सात हो जाएगा तो एक तो और अनपेयर्ड हम लोग को घट जाएगा, इसका मतलब वो प्लस फाइव शो करेगा। अगर वहाँ पे मान के चलो आठ चल जाएगा तो दो ना अनपेयर्ड बचेगा, तो दो बचेगा तो दो उधर से और दो इधर से, चार एक शो करने का मतलब कि पांच गो से अगर ज्यादा हुआ तब भी उसका ऑक्सीडेशन स्टेट घटने लगेगा, और अगर पांच से कम रहेगा तो ऐसे ऑटोमेटिक उसका घटेगा, ठीक है। इसका मतलब अगर हम लोग को सबसे ज्यादा अगर बनाना है तो किसमें बनेगा, मैंगनीज में। मैंगनीज में तुम्हारा पांचों का पांचों क्या रहता है, अनपेयर्ड रहता है। मान के चलो पांच से घटेगा तो ये वाला मिटते जाएगा, तब वो तो तुम्हारा इलेक्ट्रॉन घट रहा है। अगर पांच से ज्यादा अगर हो गया तब भी तुम्हारा इधर क्या हो जाएगा, पेयर्ड हो जाएगा, और पेयर्ड होगा तो उसका इलेक्ट्रॉन की संख्या और अनपेयर्ड का घट जाएगा, तो वो बॉन्डिंग में ज्यादा पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगा। समझ में आ गया। तो मैक्सिमम ये चीज पूछता है कि मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट तुम्हारा थ्री डी सीरीज में कौन ज्यादा शो करता है, तो कौन शो करता है, मैंगनीज। रीजन समझ में आ गया, कैसे निकालते हैं वो भी समझ में आ गया। चलो तो ये चार्ट से तुम्हें तो ऐसे समझ में आ गया होगा। बाकी हम यहाँ पे सिर्फ बता रहे थे कि कैसे हम लोग फाइंड आउट करते हैं ऑक्सीडेशन स्टेट। क्लियर। चलो इतना नोट करो। ये जो टॉपिक हम लोग पढ़ने वाले हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था, और साथ ही साथ ये हम लोग को क्या है, एक बड़ा सा टॉपिक है, इसको हम लोग बहुत ही विस्तार से पढ़ना होता था। ये हम लोग को कंपाउंड का यहाँ पे क्या करता है, कलर शो करता है। अब कलर कैसे शो करता है इसको एक्सप्लेन करने के लिए बहुत ही थोड़ा लंबा टाइम का यहाँ पे ज़रूरत होगा, जो कि हमारे पास उतना समय नहीं है और वो उतना ज़्यादा गहराई से हम लोग को क्वेश्चन नहीं पूछता। सिर्फ हम लोग को क्वेश्चन पूछा तो उसका हम लोग डायरेक्टली आंसर दे देना, ठीक है। वो कैसे हो रहा है, क्या हो रहा है, वो सारे हम लोग से मतलब नहीं है, ठीक है। तो जब हम लोग पूरा डिटेल में चैप्टर्स पढ़ेंगे तो उसमें फिर पढ़ा देंगे, ठीक है। लेकिन अभी हम लोग को jac board के अनुसार जब पढ़ रहे हैं तभी सिर्फ हम लोग को यहाँ पे टू दी पॉइंट पे बात करना है कि जो हम लोग को एग्जाम के व्यू से क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जाता है। जैसे कि यहाँ पे क्या पूछता है कि explain why transition metal mostly coloured. यहाँ पे हम लोग को एक्सप्लेन ये करना है कि जितने भी ट्रांजिशन मेटल होते हैं वो सारे हम लोग को क्या करता है, कलर शो करता है। ऐसा क्यों, समझ में आ गया। मोस्टली बात कर रहा है, हर कोई के नहीं, मोस्टली बोल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग को क्या है कि कलर शो करता है, इसके पीछे कारण क्या होता है, सो देखो तो compounds of transition metal and their aqueous solution are coloured and this is due to D D transition of unpaired electron. सिर्फ आपको इतना याद रखना है कि जब भी वो कलर शो करेगा तो वो किसके वजह से करता है, तो डी डी ट्रांजिशन। क्या चीज की वजह से करता है, डी डी ट्रांजिशन। और जब तक उस डी वाला ऑर्बिटल में जब तक एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं रहेगा तब तक वो डी डी ट्रांजिशन कर ही नहीं पाएगा। दो कंडीशन यहाँ पे देखना, जब भी मोस्ट मतलब यहाँ पे हम लोग को कलर वाला कंपाउंड पूछेगा कि क्या हम लोग को ट्रांजिशन मेटल आखिर क्यों हम लोग को कलर शो करता है, पहला रीजन हम लोग जो वहाँ पे करता है वो किसकी वजह से करता है, तो डी डी ट्रांजिशन की वजह से। अब डी डी ट्रांजिशन तभी करेगा जब उसके पास क्या हो, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो। क्या हो हम लोग को, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन वहाँ पे हम लोग को प्रेजेंट हो, कहाँ पे, डी ऑर्बिटल में, ठीक है। तो ये दो कंडीशन होते हैं जिसके वजह से हम लोग को क्या होता है, कलर शो करता है, ठीक है। तो हम लोग इसके विस्तार में हम लोग नहीं जाएंगे, इसके हम लोग पूरा डिटेल में नहीं जाएंगे, हम लोग सिर्फ इसका क्वेश्चन बस इसी, इसी तरह से पूछेगा कि explain why transition metal mostly colour, तो इसका आंसर क्या लिखेंगे कि compound of transition metal and their aqueous solution are coloured and this is due to D D transition. वो किसके वजह से करता है, तो डी डी ट्रांजिशन की वजह से वो कलर शो करता है। तो किसका डी डी ट्रांजिशन होता है, तो ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। किसका होता है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन का डी डी ट्रांजिशन होता है। इस वजह से कोई भी हम लोग को ट्रांजिशन एलिमेंट हम लोग को कलर शो करता है। बस इतना ही रीजन लिखना, बाकी कुछ नहीं। जैसे देखो एक क्वेश्चन यहाँ पे लिखे हैं, इस तरह से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछता है। क्या पूछता है कि एक्सप्लेन वाई, यहाँ पे स्कैंडियम के ऊपर क्या है, थ्री प्लस है, तो why scandium is colourless and titanium is coloured. अब यहाँ पे देख रहे हैं स्कैंडियम में थ्री प्लस है, टाइटेनियम में क्या है, टू प्लस है। तो यहाँ पे एस मतलब स्कैंडियम के ऊपर थ्री प्लस रहता है तो ये कलरलेस हो जाता है, क्यों? और टाइटेनियम के ऊपर अगर प्लस टू रहता है तो ये कलर शो करता है, ऐसा क्यों? तो इसके पीछे रीजन क्या होता है, तो इसके पीछे सबसे पहले क्या होता है, इसका कॉन्फ़िगरेशन करो। कॉन्फ़िगरेशन करने के बाद देखो कि क्या उसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बच रहा है क्या। अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन उसका रहेगा डी, डी ऑर्बिटल में तो इसका मतलब कि वो डी डी ट्रांजिशन करेगा, और अगर डी डी ट्रांजिशन करेगा भैया तो वो हम लोग को क्या करेगा, कलर शो करेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देखो जो एग्जाम्पल लिया गया उसी को पहले हम लोग लिख लेते हैं। जैसे ऊपर तो समझ गया था, अब देखो इसका एग्जाम्पल को जो हम लोग को यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है उसको हम लोग कैसे करेंगे। तो कॉन्फ़िगरेशन से ही सारा कुछ यहाँ पे काम होता है, ठीक है, कि क्या है उसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है या नहीं। जैसे स्कैंडियम है, स्कैंडियम का लिया, इसका कितना होता है 21, इसका हम लोग कॉन्फ़िगरेशन करो तो तुम जानते हैं कॉन्फ़िगरेशन करेगा तो कितना हो जाएगा फोर एस टू और थ्री डी वन होता है, इतना होता है। अभी देखो स्कैंडियम नहीं है, स्कैंडियम थ्री प्लस दिया हुआ है, क्या चीज दिया है, स्कैंडियम थ्री प्लस। इसका मतलब क्या है, तीन गो इलेक्ट्रॉन तुमको निकालना पड़ेगा। कहाँ से निकालेगा, दो तो एस से निकालेगा और एक तुमको फिर डी से निकालना पड़ेगा। अब जैसे निकालेगा भैया तो तुम्हारा क्या हो जाएगा, फोर एस जीरो भी हो जाएगा और ये थ्री डी जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे डी में कितना इलेक्ट्रॉन बच रहा है, एक भी नहीं। अब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन ही नहीं है तो वो डी डी ट्रांजिशन करेगा कहाँ। तो जब इसमें हम लोग को क्या होता है, कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं बच रहा है, इस वजह से ये डी डी ट्रांजिशन नहीं करेगा। अब डी डी ट्रांजिशन नहीं करेगा तो वो कलर लेस होगा, ठीक है, वो कलर शो करेगा नहीं। इसी चलते ये जो स्कैंडियम के ऊपर थ्री प्लस रहता है वो कलर लेस करता है। अब क्यों, समझ में आ गया यहाँ पे। चलो अब यहाँ पे देखो टाइटेनियम टू प्लस आखिर क्यों कलर शो करता है, इसके प्रति भी हम लोग थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। देखो अगर हम लोग टाइटेनियम की बात करते हैं, इसका कितना होता है 22, इसका कॉन्फ़िगरेशन करेगा तुम्हारा हो जाएगा फोर एस टू और थ्री डी टू, यही होता है। अब यहाँ पे देखो इसके ऊपर देख रहा है कि टाइटेनियम के ऊपर टू प्लस है, मतलब क्या करना है, दो गो इलेक्ट्रॉन बाहर निकालना है, इसका मतलब एस से निकाल लेगा, तो यहाँ पे जैसे निकालेगा दो इलेक्ट्रॉन तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा, दो नहीं निकालना है, बाकी तो तुम्हारा डी वाला तो बचले रह जाएगा, मतलब थ्री डी टू। अब डी में कितना इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन, मतलब एक दो तीन चार पाँच। अब दो इलेक्ट्रॉन दिखाओ, तो अब देख रहे हैं अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन तुम्हारा तो बच रहा है भैया, अब यहाँ पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन डी वाला में बच रहा है, इसका मतलब ये क्या करेगा, डी डी ट्रांजिशन करेगा। अब डी डी ट्रांजिशन करेगा तो ये क्या करेगा, कलर शो करेगा। लेकिन स्कैंडियम के केस में देखा कि वहां पे हम लोग को एक भी इलेक्ट्रॉन ही नहीं बच रहा था डी में। अब इलेक्ट्रॉन ही नहीं बचेगा तो भैया किसका वहां पे डी डी ट्रांजिशन होगा, नहीं होगा। तो इस वजह से तो जब भी हम लोग को यहाँ पे कलर का कंपाउंड की सब अगर बात करेगा यहाँ पे कि ट्रांजिशन एलिमेंट हम लोग को कैसे कलर शो करता है, तो उसमें हम लोग सबसे पहले प्रायोरिटी देना है किसको, कि जाके देखो कि क्या उसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बच रहा है कि नहीं बच रहा है। अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन डी ऑर्बिटल में अगर बचा है तो इसका मतलब वो पक्का हम लोग को क्या करेगा, कलर शो करेगा। समझ में आ गया। तो जब भी कलर इस सब का बात करेगा तो इसी तरह के ऊपर चार्ज के रूप में हम लोग को दे देगा ऑक्सीडेशन स्टेट में, तो उसका क्या करेगा, पहले कॉन्फ़िगरेशन करना पड़ेगा, उसके बाद यहाँ पे चेक करो कि क्या उसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बच रहा है कि नहीं। जैसे अभी स्कैंडियम और टाइटेनियम का एग्जाम्पल लिया, यहाँ पे कुछ भी ले सकता है, आयरन का ले सकता है, कोबाल्ट का ले सकता है, मैंगनीज का ले सकता है, किसी का भी ले सकता है। तो क्या वहाँ पे चेक कर लोगे, सेम ही चीज़ करना होता है, ठीक है। अब देखो उसका आंसर कैसे लिखे हैं, आखिर ये क्यों नहीं कर रहा था, जिस इसका रीजन तुम्हें पता चल गया कि इसके पास तो एक भी इलेक्ट्रॉन ही नहीं बच रहा था डी में। अब ये क्यों कर रहा था, क्योंकि डी के पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हम लोग दो दो बच रहा है, जो कि हम लोग को क्या करेगा, डी डी ट्रांजिशन करेगा, और डी डी ट्रांजिशन करेगा तो वो क्या करेगा, कलर शो करेगा। यहाँ तक समझ में आ गया। चलो आंसर देखो क्या लिखा हुआ कि scandium three plus has D zero. अब कॉन्फ़िगरेशन को बता रहा है कि उसमें देख रहे थे तो डी में कितना बच रहा था, जीरो बच रहा था, मतलब एक भी इलेक्ट्रॉन उसमें बचा ही नहीं। तो इसी चलते लिख दिए हैं कि scandium three plus has D zero configuration in which no D D transition take place and hence it is colourless. तो इसके पास हम लोग को डी जीरो कॉन्फ़िगरेशन है, जो कि यहाँ पे डी डी ट्रांजिशन नहीं टेक टेक प्लेस, मतलब वो पार्टिसिपेट नहीं करेगा, इसी चलते वहाँ पे वो कलरलेस शो करता है। यहाँ तक समझ में आ गया। अब देखते हैं इसका जो टाइटेनियम टू प्लस, तो ये क्यों हम लोग को कलर शो करता था, क्योंकि इसके पास हम लोग को अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बचता था। तो देखो on the other hand titanium two plus has D two, इसका कॉन्फ़िगरेशन देख रहा था अभी कितना बच रहा है, डी टू, तो इसी चलते यहाँ पे लिख दिए D two configuration with two unpaired electron, तो इसके पास दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बच रहा था, तो with two unpaired electron in which, जिसमें D D transition take place and hence it it is coloured. इसी चलते क्या होता है कि उसके पास दो हम लोग को अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बचता है, जिसके कारण वो क्या करता है, ट्रांजिशन वाला में, तो उन लोग क्या करता है, डी डी ट्रांजिशन में टेक प्लेस करता है, इसी वजह से उन लोग क्या करता है यहाँ पे कलर शो करता है। समझ में आ गया कैसे रीजन लिखना है ये भी समझ में आ गया, क्या होता है कलर्ड कंपाउंड ये भी समझ में आ गया। अब कैसे होता है ये नहीं बताए, क्योंकि उसको जानने के लिए हम लोग को थोड़ा लंबा लेक्चर चाहिए, जो कि हम लोग को है नहीं। उसको अगर करने जाए तो पूरा हमारा जितना में हमारा पूरा डी ब्लॉक खत्म हो जाएगा, उतना में हमारा सिर्फ वही ट्रांजिशनों को बताते बताते लग जाएगा, इसलिए उतना हम लोग गहराई में जाएंगे नहीं, ठीक है। ये आपस में क्या है, ये थोड़ा बड़ा टॉपिक है, ठीक है ना। चलो इतना समझ में आ गया। चलो अब नेक्स्ट पॉइंट को हम लोग यहाँ पे बात करते हैं। अब इसमें क्या है कि इन लोग जो ट्रांजिशन एलिमेंट होता है उन लोग क्या करता है, एलॉय वहाँ पे फॉर्म करता है, ठीक है, एलॉय का वहाँ पे फॉर्मेशन करता है। अब इसके पीछे आखिर क्या कारण है, तो देखो three D series element form alloy because they have similar atomic radii.
उन लोग एलॉय इसीलिए बना पाता है क्योंकि उन लोग को जो एटॉमिक रेडियाई होता है वो हम लोग को क्या होता है, सिमिलर होता है, ठीक है। तो सिमिलर एटॉमिक रेडियाई होने की वजह से उन लोग आपस में क्या करते हैं, एलॉय का फॉर्मेशन करते हैं। बात खत्म। चलो अब हम लोग देखो इसमें मैग्नेटिक वाला हम लोग को बहुत बार पूछा जाया गया है, ठीक है। देखो explain the magnetic property of transition element, कि ट्रांजिशन एलिमेंट का क्या है मैग्नेटिक प्रॉपर्टी, उसको एक्सप्लेन करने के लिए बोल रहा है, ठीक है। देखो तो transition metal shows magnetic behaviour and behaves either a paramagnetic और डायमैग्नेटिक सब्सटेंस। तो ये जितने भी ट्रांजिशन एलिमेंट होते हैं या फिर ट्रांजिशन मेटल होते हैं वो क्या करते हैं, हम लोग को मैग्नेटिक बिहेवियर शो करते हैं। और उन लोग किसके जैसा बिहेव करता है, तो उन लोग बिहेव करता है पारामैग्नेटिक और डायमैग्नेटिक सब्सटेंस के जैसा, ठीक है। तो जैसे कि समझते हैं कि पारामैग्नेटिक सब्सटेंस क्या होता है, डायमैग्नेटिक सब्सटेंस क्या होता है। तो अब देखो, अब paramagnetic substance are the one that that contain unpaired electron and are weakly attracted weakly attracted in external magnetic field. देखो पैरामैग्नेटिक क्या होता है, सो देखो तो पैरामैग्नेटिक वो हम लोग को रहता है सब्सटेंस जिसके पास हम लोग को क्या होता है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहता है। क्या कहता है, उसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है और उन लोग क्या करता है, तो वीकली अट्रैक्टेड होता है कोई भी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड की तरफ। मतलब कि यहाँ पे समझो कि जितने भी ट्रांजिशन एलिमेंट है, देखो इसे क्वेश्चन इस तरह से पूछेगा, दो को एग्जांपल दे देगा कोई भी मान के चलो, और उसमें बोलेगा कि इनमें से बताओ कि कौन हम लोग को पैरामैग्नेटिक है, कौन हम लोग को डायमैग्नेटिक है। तो पैरामैग्नेटिक के बारे में अगर कभी भी पूछेगा तो समझ जाना कि उस मतलब उसमें देखने जाएगा कि उस एलिमेंट में कम से कम हम लोग को अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होना चाहिए। अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन उसमें मौजूद है, इसका मतलब वो हम लोग को पैरामैग्नेटिक हम लोग को शो करेगा। और पैरामैग्नेटिक का नेचर होता है कि अगर उसको एक्सटर्नल कोई भी हम लोग मैग्नेटिक के साथ हम लोग रख लेते हैं तो उसके साथ वो लोग क्या करता है, वीकली उसको साथ अट्रैक्ट होता है। क्या होता है, वीकली अट्रैक्ट होता है, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे हम लोग बोल दिया है कि paramagnetic substances are that one, मतलब कि क्या चाहिए, paramagnetic substance are the one that contain unpaired electron and are weakly attracted in external magnetic field. समझ गया। और ये जो डायमैग्नेटिक होता है इसमें हम लोग को क्या होना चाहिए, पेयर्ड। दोनों में अंतर समझो, एक होता है पैरामैग्नेटिक, एक तो है होता है डायमैग्नेटिक। तो पैरामैग्नेटिक में हम लोग को अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की रिक्वायर्ड होता है और उन लोग क्या होता है, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के साथ वीकली अट्रैक्ट होता है। लेकिन जबकि हम लोग देखते हैं डायमैग्नेटिक में, तो वहां पर हम लोग को पेयर्ड इलेक्ट्रॉन की जरूरत होता है। किसका होता है, पेयर्ड इलेक्ट्रॉन का। तो जहां अगर हम लोग को पेयर्ड इलेक्ट्रॉन वाला दिखा तो वैसे ट्रांजिशन एलिमेंट को हम लोग क्या बोलेंगे, तो वहां पे हम लोग को डायमैग्नेटिक हम लोग को शो करेगा। डायमैग्नेटिक का नेचर क्या होता है कि उन लोग एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड को रिपेल करता है। क्या करता है, उन लोग रिपेल करता है। पैरामैग्नेटिक अट्रैक्ट करता है और डायमैग्नेटिक रिपेल करता है। पैरामैग्नेटिक में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है, डायमैग्नेटिक में हम लोग को पेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है। समझ में आ गया। तो वही चीज यहाँ पे लिखा है कि a diamagnetic substance are the one That contain paired electron and are repelled in external field. बात समझ में आ गया? तो यही हम लोग को मेनली यहाँ पे कारण था जो कि हम लोग को क्या करता है, ट्रांजिशन एलिमेंट वहाँ पे मैग्नेटिक प्रॉपर्टी शो करता है। और किस तरह से अगर देगा तो यहाँ पे एक्सप्लेन कर देना। बाकी यहाँ पे हम लोग को दो तीन को अगर एग्जांपल लेकर के पूछेगा कि क्या ये हम लोग को पैरामैग्नेटिक शो करेगा कि डायमैग्नेटिक शो करेगा, क्या तुम बता देगा? उसका कॉन्फ़िगरेशन करना, कॉन्फ़िगरेशन करने के बाद अगर उसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मिला मतलब वो पैरामैग्नेटिक शो करेगा, और अगर उसके पास हम लोग का क्या रहे, पूरा पेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहे, तो उसके बाद हम लोग उसको बोलेंगे कि उसके पास मतलब कि जो बिहेवियर होगा वो कैसा रहेगा, हम लोग को डायमैग्नेटिक के जैसा होगा। पैरामैग्नेटिक अट्रैक्ट करता है एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड की तरफ, और ये जो तुम्हारा डायमैग्नेटिक होता है वो रिपेल करता है। बात खत्म, चलो इतना लिख लो, फिर आगे बात करते हैं। अब देखो जो ऑब्जेक्टिव में हम लोग को पूछ देता है कि मैग्नेटिक मोमेंट कितना होगा, ठीक है, कोई भी हम लोग को वहाँ पे ट्रांजिशन एलिमेंट चाहे कोई भी हम लोग को डी ब्लॉक एलिमेंट दिया रहेगा और उसमें बोल देगा कि बताओ कि इसका मैग्नेटिक मोमेंट कितना होगा, तो मैग्नेटिक मोमेंट निकालने के लिए एक फॉर्मूला होता है जिसे तुम्हें याद होना चाहिए। तो देखो the total magnetic moment is calculated by formula. तो फॉर्मूला क्या होता है, म्यू इज इक्वल टू, यही म्यू जो होता है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मैग्नेटिक मोमेंट। क्या बोलते हैं, मैग्नेटिक मोमेंट। और मैग्नेटिक मोमेंट जो निकालते हैं वो क्या होता है, under root N into bracket में क्या है, एन प्लस टू, और लास्ट में उसका यूनिट होता है क्या चाहिए, बी एम, जो कि साइंटिस्ट का नाम ही है, ठीक है, तो उसको यूनिट के जैसा वहाँ पे बिहेव करता है। अब देखो ये आखिर एन क्या है, अगर एन की बात करेंगे तो ये क्या बताता है, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। क्या चीज कहेंगे, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो ये चीज हम लोग को शो करता है। जैसे कि मान के चलो यहाँ पे स्कैंडियम ले लिए, क्या चीज ले लिए, स्कैंडियम, और इसका हम लोग को निकालना है तो इसका जैसे कॉन्फ़िगरेशन करेगा तुम्हारा इस चीज होता है फोर एस टू और थ्री डी वन होता है। तो यहाँ पे देखोगे तो अरे भैया ये तो भी पेयर्ड है, और इसमें देखोगे तो इसमें क्या है, एक दो तीन चार पाँच, तो इसमें एक इलेक्ट्रॉन रहता है। अब बताओ इसमें एन इज इक्वल टू कितना हो गया, एन इज इक्वल टू मतलब क्या चाहिए, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन निकालने समझ गया कि यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन करना है और वहाँ पे देखना है कि कौन हम लोग को बिजोड़ा है, ठीक है। तो बिजोड़ा वाला को हम लोग वहाँ पे गिनेंगे। तो यहाँ पे कितना अनपेयर्ड, एक है, तो एक है मतलब कि एन इज इक्वल टू कितना बिठाएंगे, वन। तो यहाँ पे अगर म्यू बिठाएंगे तो म्यू इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, अंडर रूट एन के जगह क्या हो जाएगा वन, और यहाँ पे वन प्लस टू हो जाएगा, और यहाँ पे यूनिट क्या होता है उसका बी एम। तो टोटल कैलकुलेट करो क्या हो जाएगा, टू प्लस वन तो कितना हो जाएगा थ्री, और वन से गुना हो गया तो थ्री हो जाएगा, तो under root three B M. तो ये हो जाता है उसका क्या चाहिए, मैग्नेटिक मोमेंट निकालने का। समझ में आ गया? ऐसे करके मान कर चलो तुम्हें ये चीज़ निकालने बोल दिया, किसको बोल रहा, आ, किसको बोल दे, किसी का भी ले लो, मान कर चलो तुम्हारा वैनेडियम दे दिया, क्या चीज़ दे दिया, वैनेडियम, इसका कितना जानता है ट्वेंटी थ्री, इसका कर लो तो इसमें चलेगा तुम्हारा हो जाएगा फोर एस टू और थ्री डी क्या हो जाता है, थ्री हो जाता है। तो यहाँ पे देखेगा ये तो पी रहता है, इधर देखेगा तुम्हारा क्या हो जाएगा वन टू थ्री फोर फाइव, तो इसमें देखेगा तुम्हारा ए, तीन गो इलेक्ट्रॉन रहेगा, तीन को यहाँ पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहता है, मतलब एन बराबर कितना हो जाएगा थ्री। तो यहाँ पे बिठा दो उसका, अगर वहाँ पे मान कर चलो म्यू भी इक्वल टू निकालने जाता तो एन, एन के जगह हम कितना बिठाता थ्री, तो थ्री और यहाँ पे थ्री प्लस टू इतना हो जाता, और यहाँ पे क्या हो जाएगा बी एम। तो कैलकुलेट कर दो, यहाँ से तीन दो कितना हो जाएगा पाँच, और पाँच तीन कितना हो जाएगा पंद्रह, इतना हो जाएगा तुम्हारा बी एम। निकाल दो।
क्या समझ में आ गया? ये हम लोग को डायरेक्टली ऑब्जेक्टिव में पूछता है कि मैग्नेटिक मोमेंट वहाँ पे बोल देगा कि इसका मैग्नेटिक मोमेंट कितना होगा और ऑप्शन दे देगा। अब ऑप्शन वहाँ पे छाटते रहना, कैसे निकालेगा समझ में आ गया? फॉर्मूला याद रखना उसका कि मैग्नेटिक मोमेंट निकालने का फॉर्मूला होता है एन इंटू में होता है एन प्लस टू और अंडर रूट में रहता है, ठीक है, इसका यूनिट होता है बी एम। तो इस तरह से यार एन जो दिखाता है वो नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन को दिखाता है। हाँ, तो अभी देखो यहाँ पे ग्राउंड स्टेट में बोल रहे थे, मान के चलो यहाँ पे इस तरह से बोल देता प्लस करके, तब कि स्कैंडियम के ऊपर एक प्लस या फिर दो को प्लस, तब तुम निकालते जाओ, तो फिर वहाँ पे देखो कि कितना अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन वहाँ पे मौजूद है। अगर नहीं है तो अगर जीरो लिख दो, अगर है तो वहाँ पे लिखो, समझ में आ गया। तो इस तरह से हम लोग मैग्नेटिक मोमेंट को यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं। तो ऑलमोस्ट हमारे इस चैप्टर को पूरा कंप्लीट कर लिए, देखते हैं कुछ और अगर बचा होगा तो उसको थोड़ा सा रिकॉल कर देते हैं। देखो लास्ट जो क्वेश्चन हमारा बचा हुआ है कि why do transition metals form complex compound. आखिर क्या वजह है कि ट्रांजिशन मेटल्स क्या करते हैं, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड यहाँ पे फॉर्मेशन करते हैं, इसके पीछे क्या वजह है सो देखो। तो these metals and their ions easily coordinate to coordinate to a number of negative ions और neutral molecules having lone pairs of electrons to form complex. यहाँ पे सबसे पहले देखो कि जो इस ट्रांजिशन मेटल होते हैं या फिर इसके जो आयंस होते हैं उन लोग क्या करता है, इजीली जा करके कोऑर्डिनेट हो पाते हैं, मतलब एक दूसरे से जुड़ पाते हैं। किससे किससे, तो उस नेगेटिव से या तो फिर न्यूट्रल वहाँ पे जो मॉलिक्यूल्स आते हैं उससे क्या करता है, डायरेक्टली उन लोग वहाँ पे जा करके कोऑर्डिनेट बना पाते हैं। इसी चलते तुम लोग देखा होगा कि तुम लोग का एक चैप्टर ही है तुम्हारा क्या चीज़, लास्ट जो हमारा नौवां चैप्टर है उसमें क्या है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड, मतलब कि कोऑर्डिनेशन नंबर, क्या चीज़ देखा है तुम लोग, कोऑर्डिनेशन नंबर, ठीक है। अब यहाँ पे देखा होगा कि कोऑर्डिनेशन नंबर में जितने भी वहाँ पे सेंट्रल मेटल एटम तुम्हें देखने को मिला होगा वो सारे के सारे तुम्हें कहाँ से हैं, तो डी ब्लॉक से हैं। कहाँ से है तुम्हारा, डी ब्लॉक से। और वो सारे के सारे देखोगे तो तुम्हारा ट्रांजिशन मेटल ही मिलेंगे। इसका कहने का मतलब क्या है, वहाँ पे क्यों देखने को मिला कोऑर्डिनेट बॉन्ड में, तो वहाँ पे हम लोग यही से चलते हैं कि इसका एक नेचर है क्या चीज़ कि जो ये जो तुम्हारा मेटल है ट्रांजिशन मेटल या फिर इसके आयंस, वो क्या करते हैं कि कोई भी मतलब अनायन से, मतलब नेगेटिव से या तो फिर कोई न्यूट्रल जो लिगेंड से सब होता है उन लोग से आकर के डायरेक्टली क्या होता है, कोऑर्डिनेट हो पाता है, एक दूसरे से बंधन में बंध पाता है। तो इसी वजह से उन लोग क्या करता है वहाँ पे कॉम्प्लेक्स वहाँ पे मॉलिक्यूल्स का वहाँ पे या फिर कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का वहाँ पे फॉर्मेशन कर पाता है। और इसके पीछे रीजंस क्या होता है सो देखो, तो this is due to a small size and high nuclear charge of this metals. तो इसके जो सेंट्रल मेटल जो एटम होते हैं उन लोग को क्या कहता है, मतलब जो ट्रांजिशन मेटल होता है उनके पास अ स्मॉल साइज होते हैं और उनका जो हाई न्यूक्लियर चार्ज होता है, उसके पास जो न्यूक्लियर चार्ज होता है वो क्या होता है, बहुत ही हाई होता है। इसके वजह से उन लोग क्या करता है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड अच्छा तरीका से बना पाता है। और फिर यहाँ पे देखो availability of vacant d orbitals of suitable energy to accommodate lone pairs of electron donated by the ligands. तो यहाँ पर वही चीज़ है कि इसके पास जो वैकेंट डी ऑर्बिटल भी प्रेजेंट होते हैं, इसके वजह से क्या होता है कि जो तुम्हारा डोनेट करने के लिए आता है लोन पेयर्स, तो उससे साथ क्या करता है, एकोमोडेट होकर के, क्योंकि उसके पास क्या होता है, सुटेबल एनर्जी होता है, तो इसी वजह से उन लोग क्या करता है, एक दूसरे से कोऑर्डिनेट बॉन्ड का फॉर्मेशन वगैरह ये सब करता है, तो वहाँ से हम लोग को क्या होता है, तो वहाँ से हम लोग को देखने को मिलता है कि वहाँ हम लोग को जनरली क्या देखने को मिलता है कि उन लोग आपस में मिल करके एक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का फॉर्मेशन कर पाता है। इसके पीछे क्या वजह है सारा कुछ समझ में आ गया कि उसका साइज हम लोग को छोटा होता है, उसके बीच में जो देखेगा न्यूक्लियर, जो यहाँ पे देखता है ना न्यूक्लियर चार्ज, तो न्यूक्लियर चार्ज भी उन लोग के पास क्या होता है, बहुत ही हाई होता है। इसके वजह से उन लोग अच्छा तरीका से एक दूसरे से कोऑर्डिनेट हो पाते हैं और कोऑर्डिनेट हो पाते हैं, इसी वजह से उन लोग क्या करता है, एक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का निर्माण कर पाते हैं। तो ये था, ठीक है, चलो इसको नोट कर लो। अब देखो ये जो लास्ट क्वेश्चन है, डी ब्लॉक का सबसे लास्ट क्वेश्चन है, ये हम लोग को कभी-कभी देखा मतलब देखने को मिलता है कि कभी पूछ लिया करता था पहले, अगर प्रीवियस ईयर्स में देखोगे तो इससे भी क्वेश्चन पूछा जाता था। हालांकि अब पूछता नहीं है, अब तो जनरली कब 3 से 4 नंबर पूछता है तो ऑब्जेक्टिव में घुस जाता है। तो जो पहले जो हम लोग टॉपिक पढ़े हैं ना, वो टॉपिक पहले से ही हम लोग को ज़्यादा वहाँ पे मैक्सिमम पूछ देता है। ऑक्सीडेशन ये सब जितना पूरा मतलब पढ़ा वो सारा कुछ उधर ही पूछता है। तो ये सब इनकेस अगर पूछ दिया तब कोई गारंटी नहीं रहता, इसी चलते ये सारा चीज़ चर्चा कर दे रहा है। अब इसके अगर पूरा डिटेल में जानना भैया तो उसके लिए थोड़ा लॉन्ग लेक्चर को हम लोग को जरूरत पड़ेगा। एक लेक्चर में कैसे कवर हो पाएगा सारा चैप्टर, समझ रहा है ना। इसके लिए कम से कम हम लोग को 7-8 लेक्चर्स की जरूरत पड़ता था, जिसको हम लोग देखो एक ही लेक्चर में पूरा कंबाइन कर रहा है। मैक्सिमम चीज़ तो हम लोग कवर कर ले रहे हैं, लेकिन बहुत कुछ ऐसा चीज़ है जिसको हम लोग डीपली जानना बहुत जरूरी था, तो वो सारा चीज़ यहाँ पे हम लोग ज़्यादा डिस्क्राइब नहीं कर पा रहे। जैसे ये टॉपिक है, इसके लिए भी हम लोग को ज़्यादा डिस्क्राइब करना पड़ता है, लेकिन उतना हम लोग जाएंगे नहीं। चलो यहाँ पे खाली क्वेश्चन और आंसर से मतलब रखेगा कि इसको क्या होता है, रीजन जानो, बस खत्म कहानी, ठीक है। देखो the enthalpies of atomization of transition metal is high, give reason कि ट्रांजिशन मेटल जो होता है उसका ऑटोमाइजेशन जो इंथैल्पी होता है वो हम लोग क्या होता है, हाई होता है। इसके पीछे कारण क्या है, तो the enthalpy of atomization of a transition metal are high because they have a large number of unpaired electrons and hence have a strong metallic bonding. तो सबसे पहले रीजन क्या है कि उसके पास ट्रांजिशन मेटल के पास ऑटोमाइजेशन क्या इंथैल्पी ऑफ ऑटोमाइजेशन क्या होता है, बहुत ही हाई होता है। इसके पीछे रीजन क्या होता है, क्योंकि ट्रांजिशन मेटल के पास क्या होता है, बहुत ही ज्यादा हम लोग को अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन देखने को मिलता है। तो इसी चलते यहाँ पे कारण क्या हो गया कि they have a large number of unpaired electrons, और वो उन लोग क्या करता है आपस में क्या, मतलब कि उसको देखेगा तो उन लोग मेटालिक बॉन्ड जो बनाता है वो कैसा बनाता है, हम लोग को स्ट्रॉन्ग मेटालिक बॉन्ड बनाता है। बस यही दो को वजह होता है। अब इसके पीछे जानने के लिए रीजन बहुत विस्तार से जानना पड़ता है, लेकिन उतना हम लोग एक्सप्लेन करके जा नहीं रहे। तो इसका रीजन समझ में आ गया, क्वेश्चन समझ में आ गया, इस तरह का क्वेश्चन रहेगा तो इसके पीछे रीजन क्या है बस उसको लिख करके कंप्लीट कर देना, ठीक है। जहां तक हमसे हो पाया कि हम लोग इसको कितना अंदर तक जा सकते हैं उतना हम जाने के प्रयास किए। बाकी वैसे वैसे टॉपिक्स को हम लोग थोड़ा गहराई तक नहीं गए, जिसके लिए हम लोग को थोड़ा 2-3 लेक्चर्स की जरूरत पड़ता था, ठीक है। तो इसी चलते थोड़ा सा हम लोग उतना विस्तार से नहीं गए। तो ये तो तुम्हें भी पता है कि क्यों नहीं जा पाए, क्योंकि हम लोग को एक ही लेक्चर में सारा कंसेप्ट को क्लियर करना था, क्योंकि हमारा एग्जाम भी बहुत करीब है और हम लोग को डीपली अभी जानने की जरूरत नहीं, उतना जानना बहुत जरूरी हो जाता है जो हम लोग के एग्जाम में आएगा, ठीक है।
तो उसके लिए अगर हम लोग को पूरा फिल करना है तो फिल करने के लिए थोड़ा सा हम लोग अंदर तक जाते हैं, लेकिन पूरा नहीं जा पा रहे हैं अभी, ठीक है। चलो, तो ये था हम लोग को डी ब्लॉक एलिमेंट्स। इससे हम लोग वहाँ पे जो क्वेश्चन सेट किए थे जो टेलीग्राम ग्रुप में वहाँ पे डाला गया है, अगर अभी तक उससे ज्वाइन नहीं हुए हो तो जाओ वहाँ पे पीडीएफ डाला हुआ है डी ब्लॉक का, मतलब डी ब्लॉक का क्या पूरा चैप्टर वाइज वहाँ पे हम लोग को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डाला गया है, तो वो सारे चीज़ कर लेना। हाँ, बशर्ते तुम्हें इसका रिवाइज पूरा कर लेना है नोट से, क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन तो कुछ सिलेक्टेड सिलेक्टेड वहाँ पे क्वेश्चन सेट किया गया, लेकिन जनरली अगर कहीं घुमाएगा तो इससे भी आएगा, इस चलते चैप्टर्स का रिविजन बार बार करते रहिएगा आप, ठीक है। चलो, तो ये था तुम्हारा डी ब्लॉक एलिमेंट। अब थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं एफ ब्लॉक एलिमेंट का। जनरली हम लोग को जो क्वेश्चन पूछता है वो डी से पूछता है, एफ से जल्दी क्वेश्चन नहीं पूछता। फिर भी कुछ कुछ क्वेश्चंस का यहाँ पे एक्सप्लेन कर लेते हैं एफ का। अगर क्वेश्चन पूछेगा तो हम लोग क्या उसमें जवाब दे सकते हैं, तो कुछ कुछ देखेंगे, बाकी हम लोग क्वेश्चन ज़्यादा बड़ा बड़ा उससे नहीं पूछता है, जो भी पूछता है वो डी ब्लॉक से, वही ट्रांजिशन एलिमेंट से, ठीक है। चलो, अब हम लोग बात कर रहे हैं एफ ब्लॉक एलिमेंट का। तो एफ ब्लॉक एलिमेंट का यहाँ पे कुछ कुछ पॉइंट लिख रहे हैं, इन लोग इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। अगर ऑब्जेक्टिव में घुसना होगा तो इधर से घुसेगा। पहले ही बता दिए, अगर आप यहाँ पे एफ ब्लॉक को नहीं भी पढ़ते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। अगर आप डी ब्लॉक को सिर्फ पढ़ के जाइए आपका फुल में फुल मार्क्स आएगा, क्योंकि एफ में जनरली अगर बाय चांस यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकता है, लेकिन यहाँ पे जनरली नहीं ही पूछा जाता था, पहले पूछता था लेकिन अब उसमें नहीं पूछेगा, ठीक है। जो भी पूछेगा वो डी ब्लॉक से ही पूछेगा, इसी चलते इसका प्रायोरिटी उतना नहीं रह गया है। फिर भी हम यहाँ पे कुछ कुछ पॉइंट को यहाँ पे डिस्कस कर दे रहे हैं, हालांकि इसको छोड़ भी देंगे तो आपका कोई भी नुकसान नहीं होने वाला है। चलो, क्योंकि एफ ब्लॉक से क्वेश्चन नहीं ही पूछेगा, मेरा गारंटी है कि इससे क्वेश्चन नहीं पूछेगा, मतलब नहीं पूछेगा, जो भी पूछेगा वो डी ब्लॉक एलिमेंट से ही पूछेगा, ठीक है। चलो, अब यहाँ पे देखो एफ ब्लॉक एलिमेंट का जो पोजीशन होता है वो पोजीशन कहाँ होता है, तो bottom portion of periodic table. अभी क-, उसी समय बताएं कि पीरियोडिक टेबल के जो सबसे नीचे वाला भाग होता है, जो दो इस तरह से बटा हुआ है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एफ ब्लॉक एलिमेंट। तो वो कहाँ रहता है, सबसे नीचे रहता है। वही चीज़ लिख दिया, bottom portion of periodic table. अगर ऑब्जेक्टिव में घुस गया बाय चांस तो इसको थोड़ा सा सुन लो। ग्रुप उसका कहाँ से रहता है, तो वो जितना भी ग्रुप होता है वो थर्ड ग्रुप का यहाँ पे एलिमेंट होता है। जैसे यहाँ पे देखा था ना, थर्ड वाला, फिर यहाँ से फोर्थ वाला, फिफ्थ वाला, जो डी वाला में, तो वहीं से हम लोग को क्या होता है, इन लोग जो सिक्स और सेवन वाला जो पीरियड रहता है यहीं से वो उठ करके आया है। वो ये जो बना है ना, ये सिक्स वाला है और ये सेवन्थ वाला है, तो ये उठ पट के यहीं से आया है, ठीक है। तो यहीं से, तो उन लोग आया कौन सा ग्रुप से, तो उन लोग आया है यहाँ से थर्ड ग्रुप से। इसी चलते जितने भी एफ ब्लॉक के एलिमेंट है उसका जो ग्रुप होता है वो कौन होता है, थर्ड होता है, ठीक है। तो ये समझ में आ गया। और इसका जो पीरियड होता है वो पीरियड कौन सा होता है, सिक्स्थ एंड सेवन्थ। तो यहाँ पे देखो दो को जो इस तरह से डब्बा बटा हुआ रहता है, तो जो ऊपर वाला रहता है वो सिक्स्थ पीरियड का रहता है और नीचे वाला किस पीरियड का रहता है, सेवन्थ पीरियड का रहता है, ठीक है। और ये लोग कहाँ रहता है, थर्ड पीरियड में ही रहता है। समझ में आ गया ना। चलो, अब इसका देखो जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो ये थोड़ा सा याद रख लेना, बाय चांस अगर पूछेगा तो यही पूछेगा, ठीक है, कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है जनरल इलेक्ट्रॉनिक। तो जैसे डी का याद कर लिया, उसी तरह से एफ का भी याद कर लो। इसका क्या होता है, एन माइनस टू, एफ के ऊपर क्या होता है 1 से लेकर के 14 तक, और एन माइनस वन हो गया, डी के ऊपर क्या होता है 0 से 1। यहाँ पे जनरली लोग कर देता है 1 से 10, वैसा नहीं होता है। एफ में कॉन्फ़िगरेशन जब भी करोगे तो इसमें क्या होता है 0 से 1 ही सिर्फ भराता है, ठीक है। बाकी देखो यहाँ पे एन एस में क्या होगा, दो इलेक्ट्रॉन तुम्हारा फिक्स रहेगा पहले से, तो ये होता है उसका जनरल कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। अब यहाँ पे देखो टोटल एलिमेंट कितना रहता है, तो 28 होता है, 14 ऊपर होता है, 14 नीचे होता है। तो जो ऊपर वाला जो रहता है, ये वाला जो ऊपर वाला भाग, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, लेंथेनाइड्स बोले हैं, उसको क्या बोलते हैं, लेंथेनाइड्स। और जो नीचे वाला रहता है, नीचे वाला को क्या बोलते हैं, एक्टिनाइड्स बोलते हैं। एक्टिनाइड में भी 14 एलिमेंट है और लेंथेनाइड में भी कितना है, 14 एलिमेंट है। अगर उसका एटॉमिक नंबर बोलेगा तो 58 से लेकर के 71 तक है तुम्हारा लेंथेनाइड में, मतलब ऊपर वाला में, और नीचे देखेगा तो 90 से लेकर के 103 तक तुम्हारा नीचे, जिसको हम लोग बोलते हैं एक्टिनाइड। समझ में आ गया। चलो अदर नेम, तो इसमें देखो जैसे हम लोग, अ, डी ब्लॉक एलिमेंट को अदर नाम से क्या जानते थे, ट्रांजिशन एटम, मतलब ट्रांजिशन एलिमेंट या फिर ट्रांजिशन मेटल, ये बस इतना जानते थे। उसी तरह से यहाँ पे एफ ब्लॉक एलिमेंट को हम लोग बोलते हैं इनर ट्रांजिशन एलिमेंट या फिर इनर ट्रांजिशन मेटल जानते हैं, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा खाली लिख जाता है क्या चीज, इनर, तो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना, इनर ट्रांजिशन मेटल बोलते हैं एफ ब्लॉक को और ट्रांजिशन मेटल बोलते हैं हम लोग डी ब्लॉक को। अंतर समझ में आ गया। और इसी का दूसरा नाम होता है क्या चीज, रेयर अर्थ मेटल। क्या बोलते हैं, रेयर अर्थ मेटल। जनरली इधर जो होता है रेडियो एक्टिव एलिमेंट ये सब रहता है, इसी चलते इसको क्या बोलता है, रेयर अर्थ मेटल बोलते हैं, ठीक है। चलो एफ ब्लॉक एलिमेंट आखिर बोलते किसको है, तो हम लोग जब भी कॉन्फ़िगरेशन करते हैं तो लास्ट इलेक्ट्रॉन अगर एफ ऑर्बिटल में अगर हम लोग को जाता है तो वैसे कंडीशन में हम लोग बोलेंगे कि वह एलिमेंट क्या होता है, डी ब्लॉक एलिमेंट होगा, मतलब एफ ब्लॉक एलिमेंट होगा। उसी तरह से अभी डी बोले क्या, अच्छा चलो फिर से सुधार देंगे। डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक अगर इसी तरह से पूछेगा कि आखिर डी ब्लॉक किसको बोलते हैं, तो लास्ट इलेक्ट्रॉन अगर डी सबसेल में अगर जाता है तो उसको बोलते हैं डी ब्लॉक, और अगर लास्ट इलेक्ट्रॉन एफ सबसेल में जाता है तो उसको बोलते हैं एफ ब्लॉक एलिमेंट। यहाँ तक समझ में आ गया। तो वही चीज़ यहाँ पे बोल दिया है कि last electron enters in N minus two F orbital, ठीक है। जनरली खाली जानो कि एफ वाला ऑर्बिटल में अगर तुम्हारा जाएगा या फिर एफ सबसेल में लास्ट इलेक्ट्रॉन अगर जा रहा है तो इसका मतलब वो एफ ब्लॉक एलिमेंट होगा, ठीक है। चलो यहाँ तक क्लियर हो गया, चलो ठीक है, इतना नोट कर लो। तो देखो अगर पूछने का रहेगा ना तो वो सिर्फ यही हम लोग को पूछ सकता है कि व्हाट इज लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन, तो इसको अगर पूछेगा तो इसको सिर्फ आंसर लिख करके और छोड़ दीजिएगा, ठीक है। अगर इसका एग्जाम्पल आप याद करने में अगर सक्षम है तो इसका एग्जाम्पल आप याद कर लीजिएगा, अदरवाइज इसको छोड़ दीजिएगा, ठीक है। तो देखो what is lanthanide, lanthanide contraction, तो यहाँ पे तुम्हें पता चल गया कि एफ ब्लॉक में दो यहाँ पे था, ठीक है, डब्बा, तो ऊपर वाला को लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन कहते थे और नीचे वाला को एक्टिनाइड बोलते थे। तो आखिर लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन होता क्या है, तो द डिक्रीज इन एटॉमिक और ionic radii on moving from left to right in lanthanide series is known as lanthanide contraction. यहाँ पे होता क्या है कि जैसे लेफ्ट टू राइट जाएगा, जैसे यहाँ पे डब्बा था ना, डब्बा था, तो ऊपर वाला को ही हम लोग क्या बोल रहे हैं, लेंथेनाइड बोल रहे हैं, और नीचे वाला को हम लोग क्या बोलते थे, एक्टिनाइड बोल रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जब हम लोग लेफ्ट से राइट की ओर जाते हैं तो इन लोग का जो आयनिक रेडियाई बोलो चाहे एटॉमिक रेडियाई बोलो, तो इन लोग जैसे हम लोग लेफ्ट से राइट जाते हैं तो इन लोग का क्या होता है, लेंथेनाइड सीरीज ये है। तो यहाँ पे जैसे हम लोग लेफ्ट से राइट जाते हैं तो इसका क्या होता है, डायरेक्टली आयनिक रेडियाई बोलो चाहे एटॉमिक रेडियाई, तो इधर से इधर जाने पर क्या होता है, घटने लगता है। अब घटने लगता है तो इसी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, तो या इसी वजह को हम लोग क्या बोलते हैं, उसको लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन बोलते हैं। समझ में आ गया कि तो इसी चलते यहाँ पे लिखा है कि द डिक्रीज इन एटॉमिक और ionic radii on moving from left to right in lanthanide series is known as lanthanide contraction. तो पूछेगा तो सिर्फ यही सब पूछेगा, बाकी हम तो तुमको पहले ही बोल दिए कि जो क्वेश्चन पूछेगा वो डी ब्लॉक एलिमेंट से ही क्वेश्चन पूछेगा, एफ ब्लॉक से क्वेश्चन एकदम न की मात्रा में पूछता है, बोलो तो नहीं ही पूछेगा, ठीक है। तो ये था हम लोग को डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक एलिमेंट। उम्मीद है कि बहुत अच्छा तरीका से तुम्हें समझ में आया होगा। बार बार बोल रहे हैं कि कम से कम तुम लोग याद कर लेना 30 तक एटॉमिक नंबर, और साथ ही साथ उसमें कौन सा एलिमेंट है, उसका सिंबल क्या है, ये चीज़ तुम्हें याद होना चाहिए। साथ ही साथ जो हम लोग यहाँ पे बताएं कि ट्वेल्थ वाला ग्रुप में कि इधर जो था जिंक के नीचे कैडमियम ये सब, फिर तुम्हारा मरकरी था ये सब, तो उन लोग का भी एटॉमिक नंबर तुम्हें याद होना चाहिए। उसके बाद एगो सिल्वर हो गया, फिर गोल्ड हो गया, ये सब जो हो गया उन लोग को क्या है एटॉमिक नंबर याद रखना है। जो जब हम इंडिकेट किए उसे तुम्हें याद करना ही पड़ेगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने आ गया होगा, उसे एक दो बार प्रैक्टिस करना और अच्छा तरीका से उसे तुम फील कर पाओगे, क्योंकि जो यहाँ पे हम बताएं वो अपने अनुसार से किए, तुम एक भी वहाँ पे ट्राई नहीं किया, तो जितने भी वहाँ पे एलिमेंट है उसे बिना देखे तुम एक बार ट्राई करना। उम्मीद है कि आज बहुत अच्छा तरीके से तुम लोग सारा चीज़ को यहाँ पे इंजॉय किया होगा और एक एक चीज़ को यहाँ पे फील कर पाया होगा। उम्मीद है कि तुम इस चैप्टर से जितने भी मार्क्स का क्वेश्चन पूछता है, चाहे वो ऑब्जेक्टिव हो सब्जेक्टिव हो, पूरा एकदम तुम अच्छा तरीके से धमाल मचा दोगे, फोड़ डालोगे। इस लेक्चर्स को बनाने के लिए मुझे लगभग छः घंटा का समय लगा है। तुम्हें तो लग रहा होगा बहुत समय कम लगा है, लेकिन इसके पहले मुझे पूरा रिसर्च करना पड़ता है सारा कुछ, क्योंकि तुम लोग को क्या है टू द पॉइंट यहाँ पे बताना पड़ता है, इसी चलते। और अभी एडिटिंग में लगेगा समय सो लगबे करेगा, ठीक है। तो इस तरह से तो पूरा ऐसा नहीं कि सिर्फ लेक्चर बताने में ही छः घंटा लग रहा है, इसका सारा कुछ मटेरियल तैयार करने में उतना टाइम मुझे लगा है, ठीक है। तो इस वजह से इतना हम मेहनत कर रहे हैं, तुम लोग से ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, तो तुम्हारा एक तो फ़र्ज़ बनता है कि वीडियो को लाइक करो और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करो और एक अच्छा सा प्यारा सा एक कमेंट जरूर कर देना कि ये लेक्चर आखिर कैसा लगा, क्योंकि यही सब देखने से हम लोगों को क्या होता है, मोटिवेशन मिलता है, जोश मिलता है, ठीक है। तो इसी से हम लोग क्या करते हैं, एक नया एनर्जी के साथ पूरा एकदम हम लोग क्या करते हैं, नए लेक्चर्स को शूट कर पाते हैं, ठीक है। और अगर यदि आपके मन में कोई भी डाउट होती है तो आप टेलीग्राम में जाके मैसेज कर सकते हैं, या तो फिर आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं जो भी प्रॉब्लम है आप लोगों को, जो भी रिक्वायरमेंट है, क्योंकि हम लोग का सिर्फ एक ही लक्ष्य है कि हम लोग इस 2023 के एग्जाम्स में इतने बेहतर करेंगे अपने रिजल्ट्स का कि आने वाला जो भविष्य है वो हम लोग अपना मतलब कि क्या बोलो, पीछे अगर घूम के देखोगे तो उसमें तुम्हें प्राउड फील होगा कि हाँ चलो कम समय में ही हम लोग क्या किए, बहुत ज़्यादा यहाँ पे धमाल मचा दिए। तो तुम लोग सिर्फ अपने तरफ से इतना ही कोशिश करना कि अभी जितना भी समय बचा हुआ है इसमें अभी सोना, खाना पीना ये सब अगर थोड़ा सा त्यागोगे तब भी चलेगा, लेकिन अभी पढ़ाई को तुम लोग त्यागो नहीं। जो भी अभी 15 से 20 दिन है इसी में तुम लोग क्या कर सकता है, कुछ अच्छा कर सकता है। इसी चलते इसमें जितना ज़्यादा हो सके तुम लोग मेहनत करते रहो, ठीक है। एक ना एक दिन तुम लोग सफलता जरूर पाओगे। बाकी अभी तुम लोग को जो भी प्रॉब्लम है हमसे शेयर करो, हम तुम्हारे साथ हैं, ठीक है। तो यही हम उम्मीद करते हैं कि तुम लोग बहुत ही मन लगा करके पढ़ रहे होगे और एक ही तुम लोगों के मन में मोटिवेशन होगा कि हमें अपना रिजल्ट को यहाँ पे बेस्ट से बेस्ट देना है, ठीक है। चलो तो फिर मिलते हैं हम लोग एक नए एनर्जी के साथ और एक बहुत ही धमाकेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।